हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I am back with an amazing video. और आज का जो टॉपिक है हमारा वो है triangle. ये geometry टॉपिक में काफ़ी लोगों को दिक्कत रहती है, ठीक है। geometry कहीं से पढ़ लिया, नोट्स नहीं बना पाए, सारे फॉर्मूला याद नहीं है, ये आपकी कवर हो जाएंगी इस video में। पूरा triangle टॉपिक मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। इसमें कंप्लीट रिवीजन कराऊंगा सारे फॉर्मूलाज की, theorems की, कैसे उन्हें याद रखना है वो भी मैं आपको साथ के साथ बताता हुआ चलूँगा। तो आपने किसी से भी geometry पढ़ा हो, मुझसे पढ़ा है या किसी और टीचर से पढ़ा है, सारा आपका रिवाइज हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ जो भी चीज़ें प्रॉपर्टीज मैं बता रहा हूँ, ठीक है, ये सारी आपने पहले से पढ़ रखी होंगी, तो बहुत आसानी से आप सारी चीज़ों को रिकैप्चुलेट कर पाएंगे। साथ ही साथ अगर आपने नोट्स नहीं बनाए तो आप इससे नोट्स बना पाएंगे और एक कंप्लीट रिवीजन आपका हो जाएगा। तो एग्जाम में क्वेश्चन इससे बनेंगे तो आप कर पाएंगे, ठीक है। geometry में triangle सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, क्योंकि triangle अगर मेरे पास है, triangle मैंने सीख लिया, दो triangle को मिला दूँ तो मेरे पास क्या बन जाता है, क्वाड्रिलेटरल बन जाता है। तो क्वाड्रिलेटरल इससे जुड़ा हुआ है। क्वाड्रिलेटरल में ही हमारे स्क्वायर, रोम्बस, ट्रेपीजियम, ये सारी फिगर्स आती हैं। तो वो मेंसुरेशन टू डी वाला काम भी यहीं से हम सीखते हैं, ठीक है। सर्कल अगर हम करते हैं, सर्कल में भी क्या होता है, ट्रायंगल्स की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। सर्कल बनाया कोई भी, मैंने कोड बनाई, सेंटर से ज्वाइन कर दिया तो क्या बन गया, triangle. तो ये फाउंडेशन है एक तरीके से triangle पूरी geometry का। तो हम ट्रायंगल्स के बारे में इस पूरी video में जानेंगे, सारी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी सीख लेंगे और इसके बाद फिर हम आगे मूव करेंगे क्वाड्रिलेटरल पे, सर्कल पे और मेंसुरेशन टू डी, थ्री डी, वो सारे फॉर्मूलाज भी हम आने वाले टाइम में रिवाइज कर रहे होंगे एक अच्छे तरीके से, जिससे कि आपको एग्जाम में याद भी रहे, ठीक है। इसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी, ठीक है। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे मैं बताऊंगा, या तो टेलीग्राम चैनल पे ही इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा या फिर आपको एप्लीकेशन पे मिलेगी, ठीक। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, और कोशिश करेंगे कम से कम टाइम में सारी चीज़ें हम रिवाइज कर पाएँ। एक अमेजिंग सीरीज, एक प्लेलिस्ट बना रखी है यूट्यूब पे, SSC CGL 2022 crash course. इसके अंदर काफ़ी चैप्टर्स के क्रैश कोर्स आपको मिल जाएंगे जो आपके आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये video भी इसके अंदर ऐड कर दी जाएगी। साथ ही साथ CGL 2021 Tier-1 की चैप्टर वाइज सॉल्यूशन है। अगर geometry ही आप कर रहे हैं तो मैंने सारे जो चार पिछले तीन चार सालों में एग्जाम हुए हैं SSC CGL के Tier-1 Tier-2 के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवा रखी है यूट्यूब वीडियोज में ही, वो देख सकते हैं। और ये सारी प्रॉपर्टीज अगर आप देख के जाएंगे तो ट्रायंगल्स के आप सारे ही क्वेश्चंस कर पाएंगे, ऐसा नहीं होगा कि triangle के क्वेश्चन आप ना कर पाएँ, ठीक। और कुछ क्रैश कोर्सेज अवेलेबल हैं साइंस के यूट्यूब चैनल पर, वो आप देख सकते हैं। इंग्लिश का ग्रामर का क्रैश कोर्स अवेलेबल है, वो आप देख सकते हैं। RBE चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए RBE एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले हमारे पास कुछ लाइंस होती हैं, ठीक है। अगर दो लाइन आपस में टकरा जाएं तो उन्हें इंटरसेक्टिंग लाइंस बोलेंगे। दो लाइन आपस में पैरेलल हों, पैरेलल मतलब इनके बीच की क्या हो, दूरी बराबर हो, तो ये हमारी लाइंस क्या कहलाती हैं, पैरेलल लाइंस कहलाती है, समानांतर रेखाएं कहलाती हैं। एक लाइन के ऊपर दूसरी लाइन को ओवरलैप कर दूं तो ये कंकरेंट लाइंस कहलाएंगी। और अगर मेरे पास दो लाइन जा रही हो ऐसी और एक लाइन इन दोनों को काटती हुई चली जाए तो ये ट्रांसवर्सल कहलाती है, ये वाली लाइन, ठीक है। ये बेसिक टर्म्स हैं जो आपको याद रखनी है।
इसके बाद हमारे पास होता है एक complementary angle और एक supplementary angle, ठीक है, पूरक कोण और संपूरक कोण। दो, अगर मैं कहूँ दो कोण कॉम्प्लीमेंट्री हैं, इसका मतलब उन दोनों एंगल्स का सम क्या होगा, 90 डिग्री होगा। अगर मैंने कहा दो एंगल्स सप्लीमेंट्री हैं, इसका मतलब उन दोनों एंगल्स का सम क्या होगा, 180 डिग्री होगा। क्लियर है? इसका मतलब सिर्फ इतना सा है। कुछ बेसिक एंगल्स होते हैं, जो प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमें याद रखनी है। मान लो मेरे पास क्या दे रखा है, ये दो पैरेलल लाइंस दे रखी है, ठीक है। इसमें मैंने कहा ये वाला एंगल है ए, तो इसके कोरस्पॉन्डिंग ये पैरेलल लाइन जा रही है, इसके ऊपर ये ट्रांसवर्सल जा रही है मेरी, ये ट्रांसवर्सल है, तो ये ए है, इसके सीधा सिर्फ यहाँ पे ये ऊपर वाला एंगल, ये वाला एंगल भी क्या होगा, ए। इन दोनों एंगल्स को बोलते हैं corresponding एंगल्स। अगर ये दोनों लाइन पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल लिया, तो ये वाला एंगल ए है, तो ये वाला एंगल भी ए होगा। सिमिलरली अगर मैं देखूं इसके नीचे वाला एंगल, अगर इस एंगल को मैं कहूं बी, तो ये मेरे पास पैरेलल लाइन है, ये ऊपर पैरेलल लाइन जा रही है, इसके नीचे वाला एंगल जस्ट ये, ये वाला एंगल भी बी होगा। इन एंगल्स को बोलते हैं हम corresponding एंगल्स, ये इक्वल होते हैं। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे देखूँ, मेरे पास ये वाला एंगल है ए, ठीक है, ये पैरेलल लाइन जा रही है, ये पैरेलल लाइन जा रही है, ये एंगल ए है, तो ये वाला एंगल भी क्या होगा मेरे पास, ए होगा। दो पैरेलल लाइन के बीच में इंटीरियर एंगल्स ये बन रहे हैं छोटे वाले, ये इक्वल होते हैं, इसे हम बोलते हैं ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। ऑल्टरनेट क्यों? पहला एंगल एक छोड़ा, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल पकड़ा, तो ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। सिमिलरली अगर ये ए है, ये ए है, इसी तरह से ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल मेरे पास क्या हो जाएगा, ये बी है, ये एंगल छोड़ा, ये वाला एंगल क्या हो जाएगा मेरे पास बी, तो ये भी ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होंगे, ठीक। उसके बाद अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं। अपोजिट एंगल्स कौन से होते हैं, जैसे कि आपने देखा ये मेरे पास लाइन जा रही है, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स कहलाते हैं, ये बराबर होते हैं। जैसे ये बी है, ये इसके बराबर हो गया बी, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल। सिमिलरली ये भी है तो ये वाला एंगल बी हो जाएगा और ये वाला एंगल भी बी हो जाएगा। क्या ये प्रॉपर्टीज आपको क्लियर हो गई? तो ये बेसिक प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमें याद रखना है, ठीक है। तो अगर दो लाइंस पैरेलल हो और एक ट्रांसवर्सल हो तो ये सारी प्रॉपर्टीज लगती हैं। अगर मेरे पास उल्टा भी हो जाए, मैंने कहा मेरे पास दो लाइन ऐसे जा रही है और मुझे ये वाला एंगल ए दे दे और ये वाला एंगल भी ए दे दे, तो मैं कहूँगा ये दोनों लाइंस क्या हो जाएंगी, आपस में पैरेलल हो जाएंगी। तो vice versa is also true. क्या इतना पार्ट क्लियर हो गया? ठीक। इसके अंदर एक प्रॉपर्टी और होती है हमारे पास, जैसे मैंने कहा ये वाला एंगल ए है, ये एक लाइन जा रही है, तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, ये 180 माइनस ए हो जाएगा। एक लाइन पे पूरा जो कोण होता है वो 180 डिग्री का होता है, तो ये 180 माइनस ए होगा। तो हम कहते हैं एक प्रॉपर्टी होगी, दो पैरेलल लाइन से और बीच में एक लाइन जा रही है, तो एक साइड पे जो दो एंगल्स बनेंगे इनका सम क्या होगा, ए है ये 180 माइनस ए, इनका सम हो गया 180, तो इन दोनों एंगल्स का सम होता है 180 डिग्री। बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं, सबको पता है। आप 2x की स्पीड पे वीडियो को देखते रहे, जहाँ लगे आपके काम का है रुक जाना, ठीक है। मैं एक एक चीज़ बिल्कुल आराम से बताता हुआ चल रहा हूँ। अब मेरे पास क्या हो, अगर दो लाइन दे रखी है आपस में पैरेलल, मेरे पास ये दो लाइन आपस में पैरेलल बना दी मैंने, और फिर मैंने ऐसे कुछ नहीं करा, मैंने जिग जैग ऐसे अपनी मर्जी से कुछ भी ड्रॉ कर दिया, ठीक। उसके पास अगर मेरे पास कुछ ऐसे एंगल्स दे दें, कहे ये वाला एंगल क्या है, ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये ई है और ये एफ है, तो प्रॉपर्टी क्या होती है, इसके इस साइड वाले जितने भी एंगल्स हैं, जहाँ मुंह मेरा क्या है, खुला हुआ है, ए सी और ई, तो इनका सम किसके बराबर होता है, जो इस साइड किस जा रहे हैं, इस साइड मुंह खुला हुआ है जिनका, बी डी और एफ, तो ये बराबर होता है B plus D plus F के। एक ये प्रॉपर्टी आप याद रखेंगे। चलूँ आगे, एग्जाम में क्वेश्चन आया डायरेक्टली कर पाओगे। अब हम आते हैं ट्राइंगल्स पे, बहुत बेसिक सी चीज़ें बताई। triangle क्या होता है, त्रिभुज क्या होता है मेरे पास, एक ऐसी क्लोज्ड फिगर जो तीन लाइनों से मिलके बनी हो। तीन लाइनों से मतलब एक लाइन, दो लाइन और तीसरी लाइन मैंने बना दी, और ये फिगर क्या है, क्लोज, तो ये मेरा कहलाता है triangle, त्रिभुज। इसकी सबसे पहली प्रॉपर्टी मेरे पास आती है कि इसके जो तीन कोण होते हैं, पहला कोण, दूसरा कोण, तीसरा कोण, इन तीनों का सम 180 डिग्री होता है। तो मैंने कहा angle A plus angle B plus angle C क्या होगा, 180 degree. Sum of all the angles of a triangle is of 180 degree. ऐसे ही इसमें कहते हैं एक्सटीरियर एंगल। एक्सटीरियर एंगल क्या होगा, अगर मैंने कोई भी लाइन खींच दी, जैसे बी सी है, बी सी को आगे बढ़ा दिया, तो जो ये वाला कोण है मेरा, ये मेरा एक्सटीरियर एंगल होगा। एक्सटीरियर एंगल किसके बराबर होता है, sum of two opposite interior angles. तो इस एंगल को छोड़ा, triangle का एक एंगल ये है, एक एंगल ये है, ठीक है, तो ये एक्सटीरियर एंगल बराबर होगा angle A plus angle B के। इसे एक्सटीरियर एंगल वन मान लेता हूँ। ऐसे मैंने ये वाली लाइन एक्सटेंड करी थी, मैं यहाँ से भी ये वाली लाइन को एक्सटेंड कर सकता था। तो अगर मैं इसे एक्सटीरियर एंगल टू मान लूँ तो ये किसके बराबर होगा, ये इस एंगल को छोड़ के इन दोनों एंगल्स के सम के, तो मैं कहूँगा ई टू बराबर होगा मेरे पास angle B plus angle C. अब ये जो मैं एंगल बी और एंगल सी ले रहा हूँ, ये इंटीरियर वाले एंगल्स हैं, ठीक है, एक्सटीरियर वाले नहीं ले रहे हैं। क्या इतना पार्ट क्लियर हो गया? तो एक triangle के तीनों कोणों का योग क्या होता है, 180 डिग्री होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं एक चीज़ और आगे बढ़ाऊँ, थोड़ा बेसिक से चल रहा हूँ जिससे कि आपको आगे समझने में कोई भी दिक्कत ना आए। मैंने कहा एक triangle के तीनों कोनों का योग क्या होता है, 180। अगर मैं चार साइड्स वाला एक फिगर बना लूँ, जैसे कि मैंने ये बना दिया, तो ये होता है मेरे पास क्वाड्रिलेटरल चतुर्भुज। क्वाड्रिलेटरल के सभी एंगल्स का सम क्या होगा? आप कहेंगे सर इसमें एक बीच में लाइन डाल दो, ये मेरे दो triangle बन गए, इसके इंटरनल एंगल्स का सम 180, इसके इंटरनल एंगल्स का सम 180, तो एक क्वाड्रिलेटरल के सभी एंगल्स का सम हो जाएगा 360 डिग्री। अगर मेरे पास कोई पॉलीगन हो, पॉलीगन क्या होगा? एक ऐसी क्लोज्ड फिगर जिसमें n number of straight lines से बना हो, मतलब कितनी भी स्ट्रेट लाइंस हो सकती हैं, क्लोज्ड फिगर होनी चाहिए। तो इसके अंदर सभी एंगल्स का सम कितना होता है, सभी इंटीरियर एंगल्स का सम क्या होता है? अगर मेरे पास n साइड्स हैं तो मेरे पास sum of all interior angles ये होता है n माइनस टू इंटू में वन एट्टी डिग्री। क्या ये चीज़ याद रह जाएगी? चलें आगे।
तो triangle मैंने कहा एक क्लोज्ड फिगर है जो तीन स्ट्रेट लाइन से मिलकर बनी है। पॉलीगन क्या है, एक क्लोज्ड फिगर है जो तीन या तीन से ज़्यादा स्ट्रेट लाइन से मिलकर बनी है, क्योंकि दो स्ट्रेट लाइन को मिला के कभी भी मैं क्लोज्ड फिगर नहीं बना सकता, तो ये पॉलीगन नहीं होगा। अच्छा, क्या ये पॉलीगन होगा? नो। ये क्या है, एक सर्कुलर पार्ट आ गया। क्या सर्कल एक पॉलीगन होगा? नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रेट लाइन्स नहीं है, क्लोज्ड फिगर तो है, ठीक। अब मेरे पास जैसे पॉलीगन्स ही देखूं मैं, ये सारे क्या है, एन नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइन से बनके बने हैं, तो ये सारे के सारे क्या होंगे, मेरे पॉलीगन्स होंगे। इंटीरियर एंगल्स का सम, एक्सटीरियर एंगल के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आपको। उसके बाद sum of angles of a polygon भी बता दिया मैंने। अगर टाइप्स ऑफ triangle की बात करूं, मैं इसे दो तरीके से स्प्लिट करता हूं। मेरे पास triangle क्या है, ये है, ठीक है। इसमें दो चीज़ें अगर हम जनरली देखें तो मेरे पास एक तो साइड्स हैं, ठीक है। ये अगर कैपिटल ए माना है, इसके सामने वाली साइड को जनरली मैं स्मॉल लिखता हूँ, ये बी माना है तो इसके सामने वाली साइड को स्मॉल बी, और ये सी माना है तो इसके सामने वाली साइड को स्मॉल सी। तो मेरे पास क्या है, तीन साइड्स हैं और तीन ही क्या है, इंटीरियर एंगल्स हैं। इंटीरियर एंगल्स को मैं क्या मानूंगा, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी। तो तीन साइड्स हैं और तीन एंगल्स हैं, तो ट्रायंगल्स को मैं दो तरीके से स्प्लिट करता हूँ, साइड बेस्ड या फिर एंगल बेस्ड, ठीक है। साइड मतलब भुजा के बेसिस पे, एंगल मतलब कोण के बेसिस पे, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ सबसे पहले इसे टाइप्स ऑफ ट्रायंगल्स को मैंने साइड के बेसिस पे क्या कर दिया, स्प्लिट कर दिया। तो साइड के बेसिस पे क्या होगा, एक होगा स्केलिन triangle. स्केलिन triangle क्या होता है, मेरे पास ये है ए, ये है बी और ये है सी, तीन साइड है। A not equals to B not equals to C, तीनों भुजाएं मेरी क्या हो जाए, अलग हो जाए। आइसोसेलेस triangle, आइसोसेलेस triangle क्या होता है मेरे पास, अगर मेरे पास एक triangle दे रखा है, मैं ऐसे ही ए बी सी मान लेता हूँ, ए बी सी, इसमें दो भुजाएं बराबर हो जाएं, मतलब ये वाली भुजा और ये वाली भुजा बराबर हो जाए, कोई भी दो भुजा बराबर हो सकती हैं, तो मैं कहूँगा ये आइसोसेलेस triangle समद्विबाहु त्रिभुज, मतलब दो भुजाएं बराबर। और इक्विलेटरल triangle की बात करेंगे तो तीनों भुजाएं मेरी क्या हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगी। अच्छा, इक्विलेटरल triangle में तीनों भुजा बराबर होती है और इसमें एक और चीज़ निकल के आती है मेरे पास, तीनों कोण भी बराबर होते हैं। तीनों कोण बराबर हुए तो तीनों कोण को अगर थीटा मान लूँ तो थ्री थीटा वन एट्टी के बराबर और एक कोण मेरा सिक्सटी डिग्री के बराबर आता है, तो हर एक कोण मेरा यहाँ पे सिक्सटी डिग्री का होता है। इसे हम बहुत डिटेल में आगे पढ़ेंगे भी। चलें आगे, इतना पार्ट क्लियर हो गया। अगर मैं एंगल के बेसिस पे बात करूं तो ट्रायंगल्स को तीन पार्ट में बांटते हैं, न्यून कोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज, right angle, acute angle triangle, right angle triangle, obtuse angle, ठीक है। जब भी हम triangle को बांटेंगे तो हम सबसे बड़े वाले एंगल की बात करेंगे। triangle में तीन कोण है, एक दो तीन। बिगेस्ट कोण, अगर मैं बिगेस्ट कोण की बात करूं, बिगेस्ट एंगल की, सॉरी इंग्लिश और हिंदी मिक्स हो गया, बिगेस्ट एंगल जो होगा, अगर मेरा छोटा हो जाए किससे, 90 से, तीन एंगल है, अगर बिगेस्ट एंगल भी 90 से डिग्री से छोटा है तो मेरा एक्यूट एंगल triangle बनेगा। अगर बिगेस्ट एंगल ही 90 से छोटा है तो ये भी 90 से छोटा होगा, ये भी 90 से छोटा होगा और 90 से छोटा होगा। right angle triangle की बात करूं तो बिगेस्ट एंगल, जो सबसे बड़ा एंगल होगा वो मेरा क्या होगा, वो होगा 90 डिग्री। तो बिगेस्ट एंगल ये 90 डिग्री हो गया। ऑब्वियस सी बात है ये सबसे बड़ा यही होगा, क्योंकि अगर एक 90 हो गया, इन दोनों का सम क्या होगा, तीनों एंगल्स का सम 180 है, तो इन दोनों का सम मिला के 90 बनेगा, तो ये अपने आप में 90 से छोटा और ये भी 90 से छोटा होगा। ऑब्ट्यूस एंगल triangle, अधिक कोण त्रिभुज, तो इसमें जो बिगेस्ट एंगल होगा, बिगेस्ट एंगल ये क्या होगा, बड़ा होगा मेरा 90 डिग्री से। तो ये वाला एंगल देखो 90 होता तो बिल्कुल ऐसी लाइन जा रही होती, ये 90 से थोड़ा एक्स्ट्रा ही है ना, तो 90 प्लस थीटा। तो बाकी ये दोनों एंगल्स क्या होंगे, ये 90 प्लस है तो ऑब्वियस सी बात है बाकी दोनों मेरे 90 से छोटे ही होंगे। क्या ये चीज़ क्लियर होगी किस तरीके से मैंने ट्रायंगल्स को बांटा? उसके बाद कुछ प्रॉपर्टी होती हैं ट्रायंगल्स की। triangle की सबसे पहली प्रॉपर्टी कहती है sum of two sides is always greater than the third side. दो साइड्स का योग हमेशा क्या होगा, बड़ा होगा तीसरे साइड से। और दूसरी प्रॉपर्टी कहती है difference of two sides is always smaller than the third side. दो साइड का डिफरेंस तीसरी साइड की से हमेशा छोटा होगा। तो अगर मैं इसे एक्सप्लेन करूं तो मेरे पास triangle की तीनों साइड मैंने ए, बी और सी मान ली, तो मैं कहूँगा जो ए साइड है, बची हुई दो साइड क्या है, बी और सी, तो ये वाली वैल्यू मेरी है इन दोनों के डिफरेंस से क्या होगी, बड़ी होगी, और इन दोनों के सम से क्या होगी, छोटी होगी। ऐसे ही बी साइड भी लूँ अगर मैं, तो ये इन दोनों के डिफरेंस से क्या होगी, बड़ी होगी, और इन दोनों के सम से क्या होगी, छोटी, और सी साइड क्या होगी, इन दोनों के डिफरेंस से बड़ी और इन दोनों के सम से छोटी। अब ऐसा क्यों होता है, लॉजिकली आप सोचो। देखो मेरे पास एक साइड मैंने बना दी बी, ए, और एक साइड मैंने बना दी बी, तो तीसरी साइड मेरी क्या होगी, तीसरी साइड अगर मैं सी बना रहा हूँ तो आपको ऑब्वियसली पता है कि जो सी होगा ये इन दोनों के सम से छोटा होगा, क्योंकि अगर ए और बी को मैं ऐसे बनाता, ये ए रखता ये बी रखता, एक स्ट्रेट लाइन में रखता, तब जाके सी मेरा किसके बराबर होता, ए प्लस बी। तो सी क्या है, ए और बी के बीच में मिनिमम डिस्टेंस है, तो डिस्प्लेसमेंट है, तो डिस्प्लेसमेंट कभी मेरा डिस्टेंस से बड़ा नहीं हो सकता, तो इसलिए मेरा सी हमेशा क्या होगा, छोटा होगा इन दोनों के सम से। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई आपको, क्या ये चीज़ क्लियर है? तो मैं ये कह सकता हूँ, अच्छा, और अगर ये एक स्ट्रेट लाइन पे बनाता तो ये तो 180 डिग्री हो जाता है, एक स्ट्रेट लाइन बनती तो triangle नहीं बनता, तो इक्वल भी नहीं हो सकता। जो मेरे पास सबसे बड़ी साइड है सी, क्या माना मैंने, बिगेस्ट साइड। अगर मैं बिगेस्ट साइड की बात करूँ, सीधा सीधा सिंपल सा आपको एक चीज़ याद रखनी है कि triangle तभी बनेगा जब मेरे पास जो बिगेस्ट साइड होगी, ये याद रख लेना बस, वो छोटी होगी sum of two smaller sides के।
मेरी जो बिगेस्ट साइड है वो हमेशा बाकी दोनों साइड्स के सम से अगर छोटी हो गई तो मेरा जो triangle होगा वो triangle बनेगा, अदरवाइज triangle नहीं बनेगा। ऐसे याद रख लो, ठीक है, वरना ये भी याद रख सकते हो, खाली एक बार की मैं चेक करना है। जैसे कि मैंने मान लो कहा मेरे पास है एक छः पाँच, एक है सात और एक है तेरह, क्या ये कभी triangle बना पाएंगे? आप कहेंगे नहीं। तेरह क्या है मेरा, ये बड़ा हो गया सात और पाँच बारह से, तो triangle नहीं बनेगा, नॉट आ triangle, ये कभी भी एक triangle नहीं बना सकते। बस यही चेक करना है, सबसे बड़े वाली साइड को पकड़ के चलो, सबसे बड़े वाली साइड अगर बाकी दोनों के सम से क्या हो गई, बड़ी हो गई तो triangle नहीं बनेगा, छोटी हुई तो triangle बनेगा, इक्वल हुई तब भी triangle नहीं बनेगा। ठीक, अब हमारे पास एक क्वेश्चन एग्जामिनर कई बार पूछ लेता है कि अगर मेरे पास क्या है, एक triangle है, क्या है, एक triangle है जिसकी तीन साइड्स हैं, एक साइड है मेरे पास ए, एक साइड है मेरे पास बी और एक साइड है सी। ये भी मुझे एक इंटीजर वैल्यू दे दी, एक पूर्णांक वैल्यू दे दी, कहा ये भी एक इंटीजर वैल्यू है और ये भी मेरे पास क्या है, एक इंटीजर वैल्यू है। इंटीजर में भी खाली इंटीजर नहीं, पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू है, ठीक है, नेगेटिव इंटीजर तो हो ही नहीं सकती, लेंथ मेरी नेगेटिव तो होगी नहीं, तो ये तीनों मेरी क्या है, पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू है। तो अगर मुझे कोई भी दो साइड दे दी, मान लो मुझे ए और बी का मान दे दिया, ए और बी की वैल्यू दे रखी है, तो सी की कितनी वैल्यूज पॉसिबल है, number of values of C, number of values of C हम क्या ले सकते हैं, अगर तीनों इंटीजर वैल्यू लेनी है, ए और बी की इंटीजर वैल्यू दे रखी है, तो number of values of C किसके बराबर होता है, number of values of C ये बराबर होता है ट्वाइस इंटू में ए और बी में छोटा कौन है, अगर मेरा क्या है ए बड़ा है, ए छोटा है बी से, तो ट्वाइस इंटू में बी माइनस वन, ये मुझे क्या दे देगा, ये मुझे दे देगा कि नंबर ऑफ कितने ट्राइंगल्स बन सकते हैं या सी की कितनी वैल्यूज पॉसिबल हैं जिसमें मैं एक triangle को बना सकता हूँ। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखनी है, एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है। अगर मेरा क्या होता, ए छोटा होता बी से, तो उस केस में क्या होता, ये टू ए माइनस वन हो जाता। क्लियर, चले आगे, ये चीज़ याद रखेंगे। तो इसी पे बेस्ड अगर मैं क्वेश्चन भी आपको कहता कि करो भाई बताओ, मैंने कहा मेरे पास एक triangle है, ये वाली साइड है पाँच, ये वाली साइड है मेरे पास आठ, ये मेरे पास क्या है, ये एक सी साइड है, ये भी एक इंटीजर वैल्यू ही है, तो कितनी वैल्यूज ऑफ सी पॉसिबल है, number of values of C that are possible. तो इसका आंसर होता मेरे पास ये फाइव है ना, तो पाँच और आठ में छोटा क्या है पाँच, तो टू इंटू में five minus one, this will give me nine. मेरे पास सी की नाइन वैल्यूज पॉसिबल है। या फिर मुझसे ये पूछ लेता कितने ट्राइंगल्स बन सकते हैं, कुछ इस तरीके से कि सी एक इंटीजर हो, तो मेरे पास यहाँ पे नाइन ट्राइंगल्स बन सकते थे। ठीक है, आगे बढ़ता हूँ मैं, अब इसमें रुकेंगे नहीं और ज़्यादा।
Area of triangle if two sides and angle between them is given. मेरे पास एक triangle दे रखा है, ये इसकी दो भुजा मुझे बी और सी दे रखी है और उसके बीच का एंगल दे रखा है इसे थीटा। तो इसका एरिया का फॉर्मूला होता है मेरे पास area equals to half into में ये दोनों साइड्स जो कॉन्जिक्यूटिव साइड्स हैं बी और सी और इनटू में जो एंगल है उसका साइन, साइन थीटा। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? ठीक है। अच्छा, मुझे अगर एक triangle बनाना है, कहा कि मेरे पास एक साइड है पाँच, उसके जुड़ी हुई साइड है मेरे पास सात, और आप बताओ कि इसका मैक्सिमम एरिया क्या हो सकता है। अगर मुझे कहे कि इस triangle का क्या बताना है, मैक्सिमम एरिया क्या हो सकता है, तो उस केस में आप क्या करेंगे? उस केस में आप कहेंगे सर मैक्सिमम एरिया के लिए मुझे क्या चाहिए, अगर दो साइड गिवन है तो उनके बीच के एंगल को हम क्या कर देंगे, ये ए बी सी तो दे रखा है साइन थीटा, साइन थीटा को मैक्सिमम करना पड़ेगा मुझे, इसे मैक्सिमम करना है तो थीटा को क्या करना पड़ेगा, साइन 90 मैक्सिमम होता है डेट इज वन, तो ये वाला एंगल मुझे उस पर्टिकुलर केस में अगर इनका एरिया मैक्सिमम करना है तो ये वाला एंगल मुझे नब्बे रखना पड़ता है। क्या करना पड़ेगा, ये वाला एंगल नब्बे रखना पड़ेगा और मैक्सिमम एरिया क्या आएगा, हाफ इंटू में फाइव इंटू में सेवन इंटू में। क्लियर हो गया है मेरे पास थर्टी फाइव बाई टू। ये छोटी सी चीज़ समझ आ गई सबको, तो इस पे भी सवाल बनाया जा सकता है इस छोटी सी चीज़ पे देखते हुए। अब मेरे पास एक होता है साइन रूल। साइन रूल क्या कहता है, साइन रूल कहता है ये अपॉन में टू आर है, ठीक है। साइन ए डिवाइडेड बाई, एक triangle है जिसके तीन कोण है ए बी और सी। ए के सामने वाली साइड को स्मॉल ए माना है, बी के सामने वाली साइड को स्मॉल बी और सी के सामने वाली साइड को स्मॉल सी माना है, ठीक है। तो कहता है sine rule, sine of A divided by A equals to sine of B, ये एंगल है या साइड है, sine of B divided by B, sine of C divided by C, ये बराबर होता है मेरा वन अपॉन में टू आर के। वन अपॉन टू आर अभी छोड़ दो, ये क्या है, ठीक है, ये आर होता है मेरे पास यहाँ पे सरकम रेडियस, जो हम अभी थोड़ी देर में पढ़ने वाले हैं, जिन लोगों ने पढ़ रखा है उन्हें तो पता ही है, ठीक है। तो ये मेरे पास एक रिलेशनशिप निकल के आती है। तो मुझे ये चीज़ समझ में आई, अगर मैं इसे देखता हूँ sine A ratio sine B ratio sine C, ये A ratio B ratio C, मतलब एंगल्स का जो रेशियो है उसके साइन में वो उनके साइड के रेशियो के बराबर होता है। क्या ये पार्ट क्लियर हो गया? अब ये रिलेशनशिप कई बार यूज होती है। मान लो मुझे क्या करा, क्वेश्चन में कहा ये वाला एंगल है सिक्सटी डिग्री, ये वाली साइड है पाँच, ठीक है, ये वाली साइड है मेरे पास सात, आप बताओ ये वाला एंगल क्या होगा। तो अब मुझे क्या पता है, मैं डायरेक्टली रिलेशनशिप यूज करूंगा, मैं कहूँगा साइन सिक्सटी डिवाइडेड बाय फाइव ये किसके बराबर हो जाएगा, साइन थीटा डिवाइडेड बाय सेवन के, और सोल्व करके मैं अपना आंसर निकाल लूँगा। तो ये साइड्स का रेशियो और एंगल्स के रेशियो, एंगल्स के बीच में एक रिलेशनशिप मुझे बताता है। और इसी को ही थोड़ा अगर मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूं तो मेरे पास एक प्रॉपर्टी निकल के आती है, जो अब मैं यहाँ पे उसका डेरिवेशन तो नहीं कराऊंगा, लेकिन इसी सी चीज़ से साइन रूल से ही मेरे पास एक चीज़ निकल के आती है। वो क्या होती है, वो होती है कि एक triangle के अंदर सबसे बड़ी साइड के सामने वाला एंगल सबसे बड़ा होता है और सबसे छोटी साइड के सामने वाला एंगल क्या होता है, सबसे छोटा होता है। कहने का मतलब क्या है, अगर मैंने एक यहाँ पे triangle ड्रॉ किया, मैंने क्या किया, एक triangle ड्रॉ करा से ऐसा, मैंने कहा ये वाली साइड है मेरे पास आठ, ये वाली साइड है मेरे पास छः और ये वाली साइड है मेरे पास तेरह। ठीक है, triangle बन जाएगा। आठ और छः चौदह है, दो साइड्स का सम तीसरी साइड से क्या है, बड़ा है, तो triangle बनेगा। तो मेरे पास सबसे बड़ी साइड कौन सी है, अगर मैं इसे नाम दे दूं, सबसे बड़ी साइड है मेरे पास ए सी, उससे छोटी साइड है मेरे पास ए बी और उससे छोटी साइड है मेरे पास बी सी। इसके ऊपर भी सवाल एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो एंगल्स होंगे ना, ये सबसे बड़ी साइड है तो इसके सामने वाला एंगल है एंगल बी। एंगल बी क्या होगा मेरा, मैंने उल्टा लिख दिया ना यहाँ पे, साइंस उल्टे लगा दिए। एंगल बी सबसे बड़ा होगा, तो ए सी था, ए सी को छोड़ दो, ठीक है। ए और सी तीन चीज़ें होती हैं triangle में, A B C. A C side है तो उसके सामने वाला एंगल होगा बी, ए बी साइड है तो उसके सामने वाला एंगल होगा एंगल सी, और बी सी साइड है तो उसके सामने वाला एंगल क्या होगा, एंगल ए। तो मेरे पास सबसे बड़ा एंगल एंगल बी होगा, फिर एंगल सी होगा और मेरे पास फिर एंगल ए होगा। क्या ये चीज़ समझ आ रही है आपको? दिख भी रही होगी इस फिगर में लॉजिकली। ये प्रॉपर्टी भी याद रखनी है, बहुत बेसिक प्रॉपर्टी है लेकिन सवाल आते हैं। ऐसे ही सबसे छोटी वाली साइड के सामने वाला एंगल सबसे छोटा होगा, तो वो चीज़ मैंने पिछले वाले में भी बता दिया, तो आप उसी से याद रख सकते हैं। अब देखो मेरे पास इक्विलेटरल triangle की अगर मैं बात करता, आइसोसेलेस triangle की बात करता हूँ, या फिर मैंने कहा दो साइड मेरे पास बराबर हो गई। अब दो साइड बराबर हो गई तो जैसे अगर छोटी साइड होती तो उसके सामने वाला एंगल छोटा, बड़ी साइड होती तो उसके सामने वाला एंगल बड़ा। अगर दो साइड मेरी बराबर हो गई तो इनके सामने वाले एंगल भी क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। वरना आप कहते सर ये ए बी सी है, साइन रूल लगा देता मैं, साइन रूल लगाती मेरे पास अपोजिट साइड्स के साइड्स का रेशियो अगर वन रेशियो वन आया तो sine A ratio sine B भी वन रेशियो वन होगा, तो एंगल भी इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, मतलब साइन बी और साइन सी। समझ आ रहा है ना, सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं अच्छे तरीके से। ठीक है, स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा है बट आपको सारी चीज़ें करानी है और मैं एक एक प्रॉपर्टी कराने वाला हूँ। मैं बेसिक से बेसिक प्रॉपर्टी से लेके अच्छे लेवल की प्रॉपर्टी तक लेके जाऊँगा आपको। ये सेशन थोड़ा लंबा हो सकता है बट इसके बाद आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस होगा triangle chapter को लेके वो बिल्कुल अलग होगा। ठीक है, अगर मैं आ रहा हूँ यहाँ पे तो कुछ अच्छा दे के जाऊँगा, यही विजन रहता है। एक पाइथागोरस theoram हम पढ़ते हैं। पाइथागोरस theoram क्या कहती है, अगर मेरे पास एक right angle triangle हो, ठीक है, समकोण त्रिभुज हो, राइट एंगल का मतलब एक एंगल मेरा नब्बे डिग्री का हो, तो उस केस में क्या होता है, उस केस में मेरे पास जो सामने वाली साइड है इसकी, इसे बोलते हैं हम हाइपोटेनियस या फिर कर्ण। हाइपोटेनियस का स्क्वायर बराबर होता है इस, ये 90 डिग्री है, अगर मैं इस एंगल को थीटा मान लूँ तो इसके सामने वाली साइड होती है परपेंडिकुलर, इसके साइड वाली साइड होती है बेस, तो perpendicular square plus base square. सबको पता है ये पाइथागोरस theoram है। पाइथागोरस theoram को सेटिस्फाई करते हैं कुछ रिजल्ट, जैसे कि अगर मैंने कहा कि अगर परपेंडिकुलर या बेस मैंने तीन माना तो बेस या परपेंडिकुलर, मतलब अगर परपेंडिकुलर तीन लिया तो बेस मेरा चार होगा, तो हाइपोटेनियस मेरी पाँच होगी, मतलब three square plus four square equals to five square होता है।
ये मेरी क्या है, प्रॉपर्टी है। अगर राइट एंगल triangle की बात मतलब ये होता है, ठीक है। तो ये पाइथागोरस ट्रिपलेट इस फॉर्मूले को सेटिस्फाई करते हैं, तो इन्हें हम बोलते हैं ट्रिपलेट। तो ऐसे तीन चार पाँच हो गया, पाँच बारह तेरह, सात चौबीस पच्चीस, आठ पंद्रह सत्रह, नौ चालीस इकतालीस, ग्यारह साठ इकसठ, बारह पैंतीस सैंतीस, तेरह चौरासी पचासी, सोलह तिरसठ पैंसठ। ये सारे के सारे आपको जो इंपॉर्टेंट ट्रिपलेट्स हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये आपको अच्छे तरीके से याद रखने हैं, क्योंकि इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जामिनेशन में बनता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें याद रख लेना। ये सारे ट्रिपलेट्स याद रखो, एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, कर पाओगे। अब इनके ड्राइव ट्रिपलेट्स भी होते हैं। मान लो ये सारे ट्रिपलेट्स दे रखे हैं, अभी इसी ट्रिपलेट में किसी से मल्टीप्लाई कर दूं, तीन चार पाँच, पाइथागोरस ट्रिपलेट बना रहे हैं, मतलब three square plus four square equals to five square है, ठीक है। अगर इसमें मैं क्या कर दूं, सब में टू स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दूं, टू स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूंगा तो अंदर जाएगा टू, टू थ्री का होल स्क्वायर, यही बनेगा। तो आप कहेंगे six square plus eight square equals to ten square. तो इसमें मैंने अगर टू स्क्वायर से मल्टीप्लाई करा तो सिक्स एट और टेन ये भी क्या बन गए, ट्रिपलेट बन गए। ऐसे अगर मैं इसमें टू से डिवाइड कर देता तो मेरे पास आता three by two, one point five, two और टू पॉइंट फाइव, ये भी क्या बनाते, ट्रिपलेट बनाते। तो इन ट्रिपलेट्स में किसी से भी मल्टीप्लाई करें या डिवाइड करें वो भी मेरे पाइथागोरस ट्रिपलेट्स ही होते हैं। तो at the end of the day आपको क्या करना है, अगर मुझे चेक करना है कि कोई ट्रिपलेट बना रहा नहीं बना रहा, मान लो मेरे पास एक वैल्यू दे दी सोलह, तीस और चौंतीस, क्या ये ट्रिपलेट बना रहा है, मुझे ये वेरीफाई करना है। अब देखो मैं एक एक बार पाइथागोरस theorem लगा के तो चेक नहीं करूंगा सेटिस्फाई कर रहा है नहीं कर रहा है, या राइट एंगल triangle बना रहा है नहीं बना रहा। आप क्या करो, इनका रेशियो निकाल लो। इनका जैसे ही मैं रेशियो निकालूंगा तो मेरे पास वैल्यू आएगी, ये दो रेशियो से कट जाएगा, आठ पंद्रह और सत्रह। आठ पंद्रह सत्रह क्या यहाँ पे है, आठ पंद्रह सत्रह ये रहा, ट्रिपलेट बना रहा है तो ये मेरा नाइन्टी डिग्री बनेगा। ऐसी कई बार एग्जामिनेशन में ऐसा दे देगा चार पंद्रह भाग दो सत्रह भाग दो, क्या ये ट्रिपलेट बना रहा है? आप इनका रेशियो निकाल लो, रेशियो निकालोगे तो टू से मल्टीप्लाई करोगे सिंप्लीफाई करने के लिए, आठ पंद्रह सत्रह बन गया ट्रिपलेट, क्वेश्चन हो गया मेरा खत्म, नाइन्टी डिग्री। ठीक है, तो ऐसे हम रेशियो मेथड को यूज करते हैं जनरली ट्रिपलेट्स को एक्चुअल में फाइंड आउट करने के लिए। ठीक है, अटेंडेंस मार्क कर देना अपने, जितने लोग भी वीडियो देख रहे हैं एक बार लाइक बटन दबा दें, जिससे मुझे पता चले एक्चुअली में कितने लोग देख रहे हैं। ठीक है, व्यू तो ऐसा होता है बच्चा क्लिक करके चला जाता है वीडियो पे, पता ही नहीं चलता, तो एक्चुअली में देख रहे हैं नहीं देख रहे उसका आइडिया नहीं लगेगा। ठीक है, actually I want to see इस वीडियो को कितने लोग देख रहे हैं सच में। ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ right angle isosceles triangle, isosceles मतलब समद्विबाहु त्रिभुज, राइट एंगल में अगर दो साइड्स मेरी इक्वल हो जाए तो ये क्या होगा, आई right angle isosceles triangle. देखो नाइन्टी डिग्री वाली साइड तो सबसे बड़ी होगी, ठीक है, ये सबसे बड़ी साइड होगी, सबसे बड़ा एंगल, बाकी दोनों एंगल नाइन्टी से छोटे हैं तो इनके सामने वाली साइड से इक्वल हो सकती थी, तो ये दोनों साइड इक्वल हो गई। राइट एंगल आइसोसेलेस triangle में क्या होगा, अगर ये दोनों साइड्स इक्वल तो इनके दोनों के एंगल्स भी बराबर होंगे, तो ये नाइन्टी है तो इन दोनों का सम भी क्या होगा, नाइन्टी होगा, तो ये दोनों एंगल्स कितने कितने होंगे, ninety by two that is forty five forty five, दोनों एंगल्स मेरे फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव डिग्री के होंगे। ये वाली साइड ए है, ये वाली साइड ए है, पाइथागोरस theoram लगाऊंगा तो ये वाली साइड ए रूट टू आएगी, ये चीज़ याद रखना। ठीक है, सोल्व नहीं करना चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन आए तो ए रूट टू निकाल रहे हैं, पता होना चाहिए कि ए रूट टू होती है।
एक होता है cosine rule. Cosine rule is very very important. इसकी इंपॉर्टेंस क्यों है, क्या कहता है ये, अगर मुझे एक triangle के अंदर तीनों साइड दे रखी हो ना, तो मैं कोई भी एंगल बता सकता हूँ। मुझे ये साइड दे दी, ये साइड दे दी, ये साइड दे दी, मैं इससे कोसाइन रूल को यूज करके ये वाला एंगल, ये वाला एंगल या ये वाला एंगल, तीनों एंगल्स निकाल सकता हूँ। या फिर मुझे कोई भी दो साइड दे दी तो मैं तीस और एक एंगल दे दिया तो तीसरी साइड। तो बेसिकली ये क्या रिलेशनशिप निकालता है, three sides and one angle, इनके बीच में एक रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करता है। तो तीन में से ये चार चीज़ें हो गई मेरे पास, तीन साइड है और एक एंगल है, ठीक है। चार चीज़ें हैं मेरे पास, कोई भी तीन चीज़ें दे रखी हूँ, थ्री चीज़ें मुझे क्या है, गिवन है, fourth can be find out. तो हम वहाँ पे क्या करते हैं, कोसाइन रूल यूज करते हैं, इंपॉर्टेंट। अभी कोसाइन रूल क्या कहता है, ठीक है, मेरे पास कोई भी एक triangle दे रखा है, जैसे कि यहाँ पे बना रखा है, चलो ये triangle है ए बी सी, मान लो मुझे ये वाली साइड निकालनी है, बी साइड, इसकी लेंथ निकालनी है, तो मुझे क्या दे रखा हो, मुझे ये वाला साइड, ये वाली साइड और ये वाला एंगल दे रखा हो, तो मैं ये वाली साइड निकाल सकता हूँ। ये क्या है, एंगल बी है, इसके सामने वाली साइड निकालनी है मुझे, डेट इज बी. तो ये कहता है बी स्क्वायर, जो सामने वाली साइड है इसका स्क्वायर किसके बराबर होगा, जो ये दो एडजेसेंट साइड है इस एंगल बी की, इनके स्क्वायर का sum C square plus B square minus two, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन टू ए सी, और साइन क्या हो जाएगा बी साइन। इस रिलेशनशिप को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, हम ये तीसरी साइड निकाल लेंगे। अगर यहाँ पे सॉरी साइन भी नहीं है, कोस भी है, ये तीसरी साइड निकल गई। अगर मुझे क्या दे रखा हो, मान लो ये तीसरी साइड दे रखी होती तो मुझे ये एंगल निकालना होता, तो ये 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 गिवन है, ये निकाल लेते हैं, तो ये रिलेशनशिप हम निकालते हैं। ऐसे ही मुझे मान लो क्या दे रखा हो, मुझे ये वाली साइड दे रखी हो, ये वाली साइड दे रखी हो, ये एंगल दे रखा हो, ये निकालना हो, तो क्या कहूँगा मैं, सी स्क्वायर इसके बराबर दो एडजेसेंट साइड कौन सी हैं इस एंगल के, ए और B, A square plus B square minus two A B, और मेरे पास यहाँ पे कोस सी। इसमें जनरली जो क्वेश्चन आते हैं, अगर एंगल मेरे पास क्या हो 60 डिग्री हो और एंगल क्या हो 120 डिग्री हो, दो केसेस पे पूछता है। कोस 60 डिग्री का मान याद रखना, कोस 60 डिग्री होता है वन बाई टू और कोस 120 डिग्री पे भी कई बार आता है, तो ये वाली वैल्यू होती है माइनस वन बाई टू, ठीक है। इस पर पुट कर देंगे तो हमारे पास एक रिलेशनशिप निकल के आती है, वो आप देख सकते हैं। इसी में अगर मैं ऐड कर दूं, अगर मेरे पास ये वाला एंगल हो जाए 60 डिग्री, मैं वही आइडेंटिटी यूज करूंगा। ये है मेरे पास सी, ये है ए और ये है, तो मैं कहूँगा बी स्क्वायर किसके बराबर, A square plus C square minus A C. ये मेरे पास आइडेंटिटी निकल के आएगी। टू यहाँ पे आता मेरे पास, फिर कोस 60 लिखता तो वो वन बाई टू बनता तो कट जाता, तो ये आता है। और यहाँ पे मेरे पास अगर ये क्या हो जाए आ, ये हो जाए 120 डिग्री, ये है मेरे पास सी, ये है मेरे पास ए और ये है मेरे पास बी। तो इस केस में होता है B square equals to A square plus C square plus. Clear है? चलते हैं आगे। क्वेश्चन है मेरे आ, मेरे पास यहाँ पे एक आइडेंटिटी होती है, अगर मुझे तीनों साइड दे रखी हो तो मैं कैसे आइडेंटिफाई करूँगा जो मेरा triangle है वो क्या है, वो एक्यूट एंगल triangle है, राइट एंगल triangle है या ऑब्ट्यूज एंगल triangle है, साइड की लेंथ देख के। तो प्रॉपर्टी क्या कहती है, अगर मुझे एक्यूट एंगल triangle देखना हो तो ये बी को मैंने क्या माना है, बी मैंने बिगेस्ट साइड मानी है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं करना, हमेशा हम बिगेस्ट साइड से कंपेयर करते हैं, तो बिगेस्ट साइड मानी है। अगर मेरे पास जो बिगेस्ट साइड का स्क्वायर है वो बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम से छोटा है तो मेरा एक्यूट एंगल triangle होगा। राइट एंगल triangle में तो आपको पता है जो सबसे बड़ी साइड होती है वो होती है हाइपोटेनियस, तो बिगेस्ट साइड का स्क्वायर किसके बराबर होगा, बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम के। और ऑब्ट्यूस एंगल triangle के लिए क्या होता है, जो बिगेस्ट साइड का स्क्वायर होता है वो मेरे पास बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम से ज़्यादा होता है। इसे मैं फटाफट से आपको याद करवा देता हूँ, बाकी कोसाइन रूल से प्रूव किया जा सकता है, तो अभी कोसाइन रूल प्राय प्रूफ वगैरह तो हम यहाँ पे नहीं देखने वाले। मान लो मैंने क्या करा, ये मेरे पास क्या है, ये मैंने कुछ क्या मान लिया, ये साइड मान ली मैंने ए और ये वाली साइड मान ली मैंने सी, ठीक है। बी बिगेस्ट साइड के लिए रखा है इसलिए बी रखा है नाम। सेम लेंथ है मेरे पास, एक ये है। अब ये लेंथ मेरे पास ए ही है, ये वाली लेंथ बिल्कुल सेम है, ये भी मैं बिल्कुल सी ही रख रहा हूँ, लेकिन अब एंगल 90 डिग्री कर दिया, ये 90 डिग्री से प्लस था, और ये मेरे पास लेंथ ए ही है, अभी मेरे पास लेंथ ये सी है, ठीक है। तीन केसेस मेरे पास बने। अब मैं क्या करता हूँ, ये मेरे पास जो बी है इसकी लेंथ मैंने रखी बी वन, इसकी लेंथ रखी बी टू और इसकी लेंथ रखी बी थ्री। सोच के बताओ, ए और सी दोनों जगह कांस्टेंट है, बस यहाँ पे ये एंगल चेंज हुआ, ये 90 में से छोटा एंगल है, ये 90 एंगल है और ये मेरा 90 से बड़ा एंगल है। तो किसमें बी की लेंथ सबसे ज़्यादा आ रही है थर्ड साइड की, क्या ये वाली लेंथ सबसे ज़्यादा है, ये कम है और ये मेरे पास और कम है। ये मेरे पास क्या है, राइट एंगल triangle है, ये एक्यूट एंगल triangle है और ये मेरे पास ऑब्ट्यूस एंगल triangle है, ठीक। तो राइट एंगल triangle में मुझे पता है बी टू का स्क्वायर किसके बराबर होता है, A square plus C square होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है बी टू से तो कम है बी वन, तो मेरे पास यहाँ पे बी वन का स्क्वायर क्या होगा, छोटा होगा किससे, A square plus C square से। और यहाँ पे मुझे पता है बी थ्री क्या है, बी थ्री बड़ा है बी टू से, तो मेरे पास यहाँ पे वैल्यू क्या हो जाएगी, बी थ्री का स्क्वायर क्या है ये, अगर बी टू से बड़ा है ये बी थ्री तो A square plus C square से बड़ा होगा। इस तरह से आप याद रख सकते हैं। इसके ऊपर भी एग्जाम में रिसेंटली क्वेश्चन पूछा गया था। एक छोटा सा क्वेश्चन देता हूँ। मैंने कहा मेरे पास साइड है बारह, मेरे पास साइड है आ, से पाँच ले लेते हैं और एक साइड मैंने ले ली यहाँ पे ये चौदह, ठीक है। आप मुझे बताओ ये कौन सा triangle बनेगा, right angle triangle, acute angle triangle, obtuse angle triangle. आप कहेंगे सर सीधा देखो ये बारह है, बारह का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या है पाँच का स्क्वायर, दो छोटी वाली साइड्स मैंने पकड़ी, टू स्मॉल साइड्स, और ये है मेरी बिग साइड, ठीक है। तो ये है मेरे पास फोर्टीन का स्क्वायर, ये होता है बारह और पाँच का स्क्वायर, तेरह स्क्वायर के बराबर होता है अगर ट्रिपलेट याद हो तो ये सम आ जाएगा वन सिक्सटी नाइन, ये आएगा मेरे पास वन नाइन्टी सिक्स। क्या हो गया, ये बड़ा हो गया, तो मेरे पास ये बिगेस्ट साइड का स्क्वायर बड़ा हो गया, बाकी दोनों छोटी साइड स्क्वायर के स्क्वायर के सम के, तो ये मेरे पास बनेगा ऑब्ट्यूस एंगल। आगे बढ़ते हैं, अब मेरे पास आता है कॉन्ग्रुएंसी एंड सिमिलैरिटी। ये क्या होता है, कॉन्ग्रुएंसी होता है सर्वांग क्षमता और सिमिलैरिटी होता है मेरे पास समरूपता। सर्वांग क्षमता का मतलब क्या है कि मैंने कहा एक triangle है ये ए बी सी, इसको मैंने क्या करा, कॉपी करा, कॉपी करा और पेस्ट कर दिया, तो बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट एक दूसरे का। तो मेरे पास जो triangle बनेगा ना वो क्या होगा, इसका कॉन्ग्रुएंट होगा, कॉन्ग्रुएंट फिगर, एक दूसरे इसकी बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट, वो होता है कॉन्ग्रुएंसी। अगर मैं बात करूं यहाँ पे सिमिलैरिटी की, सिमिलर क्या होता है, मान लो मेरे पास एक फिगर है ये, मैंने कहा ये वाली फिगर है पी क्यू आर। अब इसे मैं अगर देखो इस फिगर को मैं बहुत दूर से देखूंगा तो ये वाली फिगर मुझे कुछ छोटी सी ऐसी दिखाई देगी पी क्यू आर, ठीक है। और अगर मैं इसे बहुत ज़्यादा पास से देखूंगा तो हो सकता है ये वाली फिगर मुझे और बड़ी दिखाई दे, इतनी इससे भी बड़ी ऐसी कोई पी क्यू आर फिगर बन जाए। तो अगर मेरे पास साइज चेंज हो रहा है तो मेरे पास क्या होगा, देखने में बिल्कुल एक जैसी है लेकिन साइज छोटा या बड़ा हो रहा है, तो वो होंगी सिमिलर फिगर्स, सिमिलर। और अगर कॉपी पेस्ट कर दूं, बिल्कुल साइज भी देखने में भी सब कुछ एक जैसा है, तो वो होंगी कॉन्ग्रुएंट फिगर्स। तो कॉन्ग्रुएंसी और सिमिलैरिटी के बारे में हमने यहाँ पे समझ लिया, ठीक है। अगर कॉन्ग्रुएंसी की बात करें तो सारे एंगल सारी साइड्स बराबर होंगी। मान लो ये ए बी सी है, ये मैंने इसकी कॉन्ग्रुएंट फिगर बनाई डी ई एफ, मैंने क्या बनाई, इसकी कॉन्ग्रुएंट फिगर डी ई एफ बनाई। तो मेरे पास मैं लिखूंगा ए बी सी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किसके, डी ई एफ के। लिखते कैसे हैं, ये इक्वल्स टू और ऊपर कॉन्ग्रुएंसी का साइन। अब A B C D F के बराबर मतलब एंगल ए एंगल डी के बराबर है, एंगल बी एंगल ई के बराबर है और एंगल सी एंगल एफ के बराबर है। एंगल ए एंगल डी के बराबर, एंगल बी एंगल ई के बराबर और एंगल सी एंगल एफ के बराबर, ठीक है। तो ये ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है किस तरीके से आप लिख रहे हैं, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अगर एंगल बराबर है साइड्स भी बराबर होंगी। जैसे ये ए बी लिखा पहले ही दो तो डी, ठीक है, बी से लिखा तो ये मेरे पास ई एफ, और यहाँ पे ए से लिखा तो ये डी एफ। ये हमारे पास क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंसी में हो गया, सब कुछ बराबर। अगर मैं इसके अंदर एक सर्कल बनाऊं तो उसका रेडियस होगा आर, तो इसके अंदर एक सर्कल बनाऊंगा उसका रेडियस भी बिल्कुल आर ही होगा। एक सरकम सर्कल बनाऊंगा उसका रेडियस कुछ होगा तो इसका सरकम सर्कल का रेडियस भी वही होगा। इसमें median ड्रॉ करूंगा उसकी लेंथ जो होगी वो इसकी median की लेंथ के बराबर होगी, बिल्कुल एक दूसरे एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट, कुछ भी डिफरेंट नहीं होगा अगर दो triangle कॉन्ग्रुएंट है। सिमिलर की अगर मैं बात करता हूँ, सिमिलर में आप कहेंगे अगर मैं लिखता हूँ पी क्यू आर, ये पी क्यू आर था, इसका नाम चेंज करके एक्स वाई जेड कर देता हूँ अभी फिलहाल। अगर मुझे दे रखा है पी क्यू आर क्या है, सिमिलर है एक्स वाई जेड के, तो इसका मतलब क्या होगा, एंगल पी एंगल एक्स के बराबर, तो मैं कहूँगा ये थीटा तो ये वाला एंगल थीटा होगा, एंगल क्यू ये वाला एंगल अल्फा तो ये एंगल वाई के बराबर होगा, अल्फा के बराबर, और ये आर है ये डेल्टा है तो ये वाला एंगल भी डेल्टा हो जाएगा, एंगल आर एंगल जेड के बराबर। तो तीनों एंगल बराबर होंगे, तीनों एंगल बराबर है तभी एक जैसे दिख रहे हैं, अगर एंगल इक्वल नहीं होते तीनों तो एक जैसे नहीं दिखते, ठीक है। तो कोण तो तीनों बराबर होंगे लेकिन साइड्स बराबर नहीं होंगे, साइड्स का रेशियो बराबर होगा। साइड्स का रेशियो बराबर होगा, इसका मतलब क्या है कि अगर ये वाली लेंथ मेरी ए है तो ये वाली साइड होगी ए इंटू के, कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये वाली साइड अगर बी है तो ये वाली साइड होगी बी के, और ये वाली साइड अगर मेरे पास सी है तो ये वाली साइड होगी सी के। ये होता है हमारा किसके अंदर, सिमिलैरिटी के अंदर। कॉन्ग्रुएंसी में अगर ये वाली साइड ए रखा तो वो भी ए होगा, ये बी रखा तो वो भी बी, और ये रखा सी तो वो भी सी। यहाँ पे एक कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो जाएगा के। के से ही फिगर डिसाइड होती है कि छोटी बन रही है या बड़ी। के का मान वन से छोटा हो गया तो छोटी फिगर बनेगी, के का मान वन से बड़ा हो गया तो बड़ी होगी। ये होती है समरूपता। तो यहाँ पे हमारे पास साइड्स का रेशियो इक्वल होता है, यहाँ पे साइड्स ही इक्वल हो जाती हैं, यहाँ पे एंगल्स इक्वल होते हैं, एंगल्स यहाँ पे भी इक्वल होते हैं। This the basic difference between congruency and similarity. I hope आप सभी लोगों को क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखो कॉन्ग्रुएंसी एंड सिमिलैरिटी का इस्तेमाल क्या होता है। हमारे पास क्या होता है कि हम किसी तरीके से ये प्रूफ कर पाएँ कि दो फिगर कॉन्ग्रुएंट हैं तो उसके बारे में बाकी सारी चीज़ें भी हमारी अपने आप ही इक्वल हो जाती हैं। तो कहते हैं अगर मेरे पास कोई दो triangle हैं, उनकी तीनों साइड क्या हो गई, बराबर हो गई, तो वो दोनों फिगर्स अपने आप में एक दूसरे की एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट होंगी। दोनों ट्राइंगल्स की एक साइड, उसके बीच का एंगल और साइड, साइड एंगल साइड, दोनों ट्राइंगल्स का अगर ये बराबर हो गया तो दोनों एक दूसरे की एग्जैक्ट कॉपी होंगी, ये कहा जाता है। ए एस से एंगल साइड एंगल, मतलब मेरे पास दो triangle हैं, ये इसका एंगल है, ये साइड साइड है और ये एंगल है, ठीक है। ये दोनों triangle का इसका ये वाला एंगल, ये साइड और ये एंगल, अगर ये बराबर हो गया तो दोनों triangle आपस में एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट होंगे। एक होती है ए ए एस।
ठीक है, एंगल एंगल साइड, इसका मतलब क्या है कि मेरे पास मतलब दो triangle हैं, ये वाला एंगल ए वन मान लिया तो इसका ये वाला एंगल ए वन हो गया, ये एंगल ए टू है, ये वाला इसका एंगल ए टू हो गया, और मान लो ये वाली साइड दे दी, ये वाली साइड मुझे एस दे दी, ये वाली साइड एस दे दी। अगर ऐसा भी हुआ तो दोनों triangle क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट। ये ऑर्डर मेंटेन होना चाहिए। क्यों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे? आप कहेंगे सर ये ए ए टू है, ये वाला एंगल क्या होगा one eighty minus A one plus A two, इधर भी यही होगा one eighty minus A one plus A two. तो मेरे पास उस पर्टिकुलर केस में क्या आ जाएगा, आप देखेंगे ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल बराबर, इनके बीच की साइड बराबर ए एस से। तो ये अगर ऐसा कुछ हो तब भी मेरे पास दोनों एंगल एक दूसरे के एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट ही होते हैं। और एक होता है right angle hypotenuse side. Right angle hypotenuse side क्या है, मेरे पास दो triangle हैं ए बी सी और मेरे पास एक triangle है डी ई एफ। एक तो इसकी हमारे पास दोनों की हाइपोटेनियस वाली साइड क्या हो जाए, बराबर हो जाए, मतलब मैंने कहा ये वाली साइड मेरे पास क्या हो, सात हो, और ये वाली साइड भी मेरे पास सात हो जाए, हाइपोटेनियस दोनों का बराबर हो गया, एक एक एंगल 90 डिग्री का हो गया। ये वाली साइड मैंने कहा पाँच है और ये वाली साइड मैंने यहाँ पे कह दिया पाँच है, तो ये दोनों triangle भी हमारे क्या होंगे, आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे। क्यों कॉन्ग्रुएंट होंगे? आप कहेंगे sir right angle hypotenuse side, ये सात है, ये पाँच है, ये सात है, ये पाँच है, एक एंगल बीच में दे रखा है। तीसरी साइड निकाल सकता हूँ मैं, ये हो जाएगा under root seven square minus five square, ये वाली लेंथ भी हो जाएगी under root seven square minus five square, तो तीनों साइड बराबर आ गई, ये पाँच इसके बराबर, ये वाली वैल्यू इसके बराबर, ये इसके बराबर, तो दोनों triangle हो गए कॉन्ग्रुएंट। कॉन्ग्रुएंसी लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, ऑर्डर मेंटेन होना चाहिए। यहाँ पे अगर मैं हाइपोटेनियस साइड की बात करूँ, देखो ये root seven square minus five square है और ये सेवन है, seven square minus five square और सेवन के बीच में एंगल यहाँ पे है एफ और यहाँ पे है ए, तो मैंने लिखा ए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास सात और पाँच के बीच का है मेरे पास डी, सात और पाँच के बीच का है यहाँ पे सी, तो एफ डी और यहाँ पे सी, और बचा हुआ क्या है, ये यहाँ पे ई होगा और यहाँ पे मेरे पास बी होगा। ये दोनों triangle आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे, तो इनके कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स फिर इक्वल बनेंगे, ऐसे हम कॉन्ग्रुएंसी लिखते हैं। चलें आगे, तो ये मैंने कुछ प्रॉपर्टीज बताई आपको कॉन्ग्रुएंसी की, ये आपको याद रखनी है। एरिया ऑफ अ triangle आपको पता है, ये होता है half into base into height. ये पहले पढ़ रखा होगा आपने, सबको पता है, कोई भी एक triangle दे रखा हो, ठीक है, ये अगर बेस है, ये हाइट है, तो एरिया कहलाता है half into base into height. आगे बढ़ता हूँ, अगर मेरे पास आइसोसेलेस triangle है, आइसोसेलेस triangle में क्या होता है, दो भुजाएं मेरी बराबर होती हैं, ये वाली साइड ए और ये वाली साइड ए, ये दोनों साइड बराबर होगी। तो इसमें एक प्रॉपर्टी निकल के आती है, अगर मैं यहाँ से क्या करूँ, समझते हुए चलना, अगर मैंने यहाँ पे क्या करा, इसका परपेंडिकुलर डाला, परपेंडिकुलर डाला तो इधर भी परपेंडिकुलर होगा, ए बी सी, इसे मान लिया मैंने डी। तो आप देखेंगे ये वाला triangle और ये वाला triangle, मेरे पास क्या सिमिलरिटी है, right angle right angle, ठीक है, ये हाइपोटेनियस हाइपोटेनियस बराबर और ये वाली साइड कॉमन दोनों में, तो दोनों triangle क्या हो जाएंगे, ये मेरे कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। कॉन्ग्रुएंट हो गए तो मेरे पास क्या चीज़ें निकल के आएंगी, मेरे पास ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर हो जाएगा, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर हो जाएगा। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? तो दोनों एंगल्स, ये वाला एंगल और triangle और ये वाला triangle, दोनों एक दूसरे के क्या हो गए, एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट हो गए। ठीक, उसके बाद यहाँ पे आप कुछ और चीज़ें ऑब्जर्व करना चाहें तो कर सकते हैं। आप देखेंगे फिर ये वाली साइड बी डी और ये वाली साइड भी मेरी क्या हो जाएगी, डी सी। बी डी भी मेरा डी सी के बराबर आ जाएगा, तो डी क्या हो जाएगा, डी मिड पॉइंट हो जाएगा बी सी का, डी मेरा मिड पॉइंट बन जाएगा बी सी का। तो मैं कहूँगा कि डी क्या है, ये जो ए डी है ये क्या कर रही है, बी सी को बाइसेक्ट कर रही है दो इक्वल भागों में। जो लाइन सामने वाली साइड को दो इक्वल भागों में बांटे और अपोजिट वर्टेक्स से बने, इसे हम बोलते हैं median. तो ए डी मेरा median भी होगा, ए डी मेरा परपेंडिकुलर भी है बी सी के ऊपर, और साथ ही साथ आप देखेंगे ये एंगल थीटा है, ठीक है, ये यहाँ से ये वाली लाइन इस एंगल को दो इक्वल पार्ट में बांट रही है, तो ये एंगल बाइसेक्टर भी है। तो ए डी क्या होगा, एंगल बाइसेक्टर भी होगा। क्या ये चीज़ याद रह जाएगी आइसोसेलेस triangle के बारे में? अगर मैं दो इक्वल साइड्स हैं उनके बीच में से एक लाइन खींचूं जो सामने वाली साइड पर परपेंडिकुलर हो, तो वो क्या करेगी, वो median की तरह भी काम करेगी, वो एंगल बाइसेक्टर की तरह भी काम करेगी। या फिर मैं एंगल बाइसेक्टर बनाता तो वो median और मेरी क्या कहते हैं मिड पॉइंट की तरह, median की तरह भी काम कर, अगर मैं median बनाता तो परपेंडिकुलर और एंगल बाइसेक्टर की तरह भी काम करती है, एंड वाइसा वर्सा जो भी है। चीज़ें सारी की सारी समझ में आ गई। ऐसे ही अगर मैं इक्विलेटरल triangle की बात करूं तो इक्विलेटरल triangle में क्या होता है, इक्विलेटरल triangle में तो सारे कोण मेरे कितने डिग्री के होते हैं, साठ डिग्री के होते हैं। तीनों साइड्स भी मेरी क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो मेरे पास क्या होगा, आप कहेंगे सर इक्विलेटरल triangle के केस में सीधी सी बात है कि भैया ये आइसोसेलेस तो है ही, तो मैं यहाँ पे परपेंडिकुलर डालूंगा तो वो सारे काम करेगा, वो सामने वाली साइड को बाइसेक्ट भी करेगा, इस एंगल को भी बाइसेक्ट करेगा, ठीक है। तो ये वाली दूरी मेरे पास क्या हो जाएगी, ये पूरा ए था तो ये ए बाई टू हो जाएगा, ये भी ए बाई टू हो जाएगा। अगर ये पाइथागोरस theoram लगा दूं इस triangle में, ये ए है ये ए बाई टू है, तो ये हाइट की वैल्यू जो हाइट है ये भी निकल के आ जाएगी, ये होती है root three by two A, ये याद रखना है। एरिया निकालूं मैं, एरिया क्या होता है, half into base into height, तो एरिया होता है हाफ इंटू में बेस क्या है मेरे पास ए, और हाइट क्या है मेरे पास root three by two A, ये वाली वैल्यू हो जाएगी root three by four A square. क्या ये चीज़ क्लियर है? तो this is our equilateral triangle. Equilateral triangle में चीज़ें कुछ इस तरीके से चलती हैं। तो इसके एरिया पे फॉर्मूला पूछ लेते हैं, इसकी हाइट पे पूछ लेते हैं, तो आपको पता होना चाहिए साइड से क्या रिलेशनशिप बनती है। एज मेरी साइड है, और अगर मैं इसके तीनों खींच दूं, यहाँ से भी मैं परपेंडिकुलर डाल देता, जस्ट अ सेकेंड।
अगर मैं यहाँ से इस पर क्या यहाँ पे भी एक परपेंडिकुलर डाल देता और एक परपेंडिकुलर यहाँ पे डाल देता तो ये सामने वाली साइड पे भी यही काम करता, इस वाली साइड को दो हिस्सों में बांट देता, इस वाली साइड को दो हिस्सों में बांट देता, ठीक है, ये एक पॉइंट पे जाके मर्ज कर रहे होते, ठीक है। यही मेरा जाके आगे जाके हम पढ़ेंगे orthocenter, circumcenter, incenter और centroid का पॉइंट बनेगा, ठीक है। और ये मेरी इसकी सारी हाइट्स, यहाँ से इस पे परपेंडिकुलर डाल रहा हूँ, ये सारे के सारी हाइट्स क्या होंगी मेरी, बराबर होंगी, ठीक है। आगे चलता हूँ मैं, सारे परपेंडिकुलर्स की लेंथ बराबर ही आएगी यहाँ पे, क्योंकि सारी साइड्स बराबर है तो परपेंडिकुलर लेंथ के बराबर। अगर मैं सिमिलैरिटी की बात करूँ, सिमिलैरिटी में मैंने कहा दो फिगर होंगी, वो दूसरे की क्या होंगी, इन एक ये मेरे पास फिगर है ए बी सी, या फिर ये वाली फिगर है ए बी सी, ठीक है। अगर मैं इसे क्या करूँ, पास से देखूंगा तो ये ऐसी फिगर दिखेगी, और अगर दूर चला जाऊंगा तो मेरे पास ये ऐसी फिगर दिखेगी, दूर से देखूंगा तो है वही फिगर, बस इसका साइज क्या हो रहा है, छोटा या बड़ा हो रहा है, देखने में बिल्कुल एक जैसी, तो ये क्या होती है, सिमिलर, ठीक है। अगर सिमिलैरिटी की बात की जाए तो इसमें हमारे पास क्या रिलेशनशिप निकल के आती है, इसमें रिलेशनशिप हमारे पास होती है कि एंगल सारे बराबर होंगे, ये अल्फा अल्फा अल्फा, ये बीटा, ये बीटा और ये बीटा होगा, और ये मेरे पास गामा गामा और गामा होगा अगर ये सिमिलर फिगर्स हैं। साइड्स का रेशियो अगर मैं बात करूँ, ये ए बी सी है, तो ये मेरे पास क्या होगा, ए के, बी के, और ये मेरे पास होगा सी के, ये होगा ए एम, ठीक है। यहाँ पे रेशियो मैंने एम मान लिया, ये होगा बी एम और ये होगा मेरे पास सी एम। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? ऐसे ही अगर मैं इसके अंदर कुछ और चीज़ें भी ड्रॉ कर दूं, मान लो मैंने क्या करा, यहाँ से एक median खींच दी या परपेंडिकुलर डाल दिया, इस पर परपेंडिकुलर डाल दिया, परपेंडिकुलर की लेंथ हम मान लेते हैं इसे पी है, ठीक है। तो अगर सेम परपेंडिकुलर यहाँ पे डालूंगा मैं तो इसकी लेंथ क्या हो जाएगी, फटाफट से सोच के बताओ। आप कहेंगे सर ये क्या था, के से टाइम प्रोपोर्शनैलिटी कैसे चल रही थी, तो हर साइड की लेंथ क्या हो जाएगी, ये पी के हो जाएगा, और यहाँ पे परपेंडिकुलर डालूंगा तो इसकी लेंथ हो जाएगी पी एम। इतना पार्ट क्लियर है। ऐसे ही इसके अंदर और भी चीज़ें हम बना सकते हैं, तो वो रेशियो मेंटेन रहेगा जब भी साइड की बात करेंगे। एरिया की बात करेंगे तो वो साइड के रेशियो का स्क्वायर हो जाता है, क्योंकि एरिया में सेंटीमीटर स्क्वायर अगर यूनिट की बात करूं तो साइड इंटू साइड करके एरिया मुझे मिलता है। तो अगर एरिया की बात करेंगे तो ये के स्क्वायर हो जाएगा। मान लो इसका एरिया है मेरे पास, इसका एरिया है कैपिटल ए या कैपिटल ए आर माना इसका एरिया, तो इसका एरिया क्या होगा, के टाइम साइड हो रही है तो इसका एरिया हो जाएगा ए आर के स्क्वायर। इसका एरिया क्या हो जाएगा, ए आर, प्रोपोर्शनैलिटी है एम की तो एम स्क्वायर।
अब यहाँ पे हम इसे भी प्रूव कर सकते हैं कि दो triangle मेरे एक्चुअली में प्रोपोर्शनल है या नहीं। अगर उनकी तीनों साइड्स का रेशियो क्या हो जाए, बराबर हो जाए एस एस एस, मतलब अगर मुझे कहे कि ये ए बी सी है, ये पाँच है, ये छः है और ये सात है, और ये मेरे पास है दस, ये बारह और ये मेरे पास चौदह, तो इनकी साइड्स का रेशियो देखो दस भाग पाँच, बारह भाग छः और चौदह भाग सात। साइड्स का रेशियो क्या हो गया, तीनों साइड्स का रेशियो अगर इक्वल हो जाए तो मेरे पास क्या आता है कि ये क्या हो जाएंगे, दोनों सिमिलर हो जाएंगे। ठीक है, A B C P Q R, मैं लिखूंगा ए बी सी सिमिलर होगा पी क्यू आर के, और रिलेशनशिप लिखते हैं ऐसे। ठीक है, A B ratio B C ratio A C, P Q ratio Q R ratio P R, ये रिलेशनशिप मेंटेन्ड है। तो एंगल ए पी के बराबर होगा, एंगल बी मेरा क्यू के और एंगल सी आर के। ठीक, दूसरा कैसे प्रूव करते हैं, अगर साइड्स एंगल साइड, मेरे मतलब मेरे पास क्या हो, ए बी सी ये साइड है, ये है मेरे पास पी क्यू आर, मुझे ये वाली साइड दे दे पाँच, ये वाली साइड दे दे छः, मुझे कहे ये वाली साइड है पाँच, ये वाली साइड है, ये वाली साइड है दस, ये वाली साइड है बारह, तो इस साइड का दस भाग बारह दो, बारह भाग छः दो, साइड्स का रेशियो इक्वल हो गया, और ये वाला एंगल मुझे दे दे से थर्टी और ये वाला एंगल भी मुझे दे दे थर्टी, तो ये दोनों triangle फिर से मेरे पास क्या हो जाएंगे, ए बी सी सिमिलर हो जाएगा पी क्यू आर के। ठीक है, तो यहाँ से आ जाता है। तीसरी प्रॉपर्टी होती है एंगल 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 या फिर एंगल एंगल। मान लो ये वाला एंगल है मेरे पास सिक्सटी, ये वाला एंगल है मेरे पास सेवेंटी, यहाँ पे ये वाला एंगल है सिक्सटी, ये वाला एंगल है सेवेंटी, तो ये दोनों triangle सिमिलर हो जाएंगे। कौन सी प्रॉपर्टी से, ए बी सी सिमिलर हो जाएगा पी क्यू आर के। ठीक है, दो एंगल्स भी अगर इक्वल हो गए तो सिमिलर कहलाएंगे। दो एंगल्स हैं वो साथ में लिखेंगे, ए मेरा किसके बराबर था पी के, बी मेरा किसके बराबर था क्यू के, ये मैंने लिखा, और बचा हुआ एंगल तीसरा अपने आप इक्वल हो जाएगा। क्यों अपने आप इक्वल होगा, आप देखो सत्तर और साठ एक सौ तीस, ये होगा एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तीस, ये आ गया पचास। यहाँ पे भी देखो साठ और सत्तर एक सौ तीस, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तीस, ये वाले वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाता है अगर दो एंगल इक्वल हो गए। तीनों एंगल इक्वल हो गए तो सीधे एक सी जैसी फिगर दिखेगी और मेरे पास सिमिलैरिटी प्रूव हो जाएगी। सिमिलैरिटी प्रूव होती मैं कहूँगा बाकी सारे एंगल्स इक्वल, सारी साइड्स का ratio equal and all that. तो मैंने कहा अगर ये दो triangle है मेरे पास A B C P Q R, अगर ये मेरे पास क्या हो गए, सिमिलर हो गए। अगर मुझे कहा कि ए बी सी सिमिलर है पी क्यू आर के, तो corresponding angle ए पी के बराबर, बी क्यू के और सी आर के बराबर हो जाएगा। साइड्स का ratio A by P, B by Q, C by R बराबर होगा, इनकी कोरस्पॉन्डिंग हाइट्स का रेशियो बराबर हो जाएगा। ये आर क्या है, स्मॉल आर है, इन रेडियस। इन रेडियस क्या होता है, अगर मैं इस triangle के अंदर एक छोटा सा सर्कल डाल दूं, इसके अंदर भी एक सर्कल डाल दूं जो तीनों साइड्स को टच करे, तो मैंने कहा ये आर है, आर वन है और ये इसका इन रेडियस मैं मान लेता हूँ आर टू, तो आर वन और रेशियो आर टू ये भी बराबर होगा। और ये capital R capital R one capital R two क्या है, अगर मैं इस triangle के चारों तरफ एक सर्कल ड्रॉ कर दूं जिसका मेरा रेडियस क्या हो, आर वन हो। इस triangle के सर्कल चारों तरफ सर्कल ड्रॉ कर दूं जिसका रेडियस है वो आर टू, तो मेरे पास क्या होगा, R one by R two. ऐसे ही मैं मीडियंस ड्रॉ कर दूं, ठीक है, median अभी पढ़ेंगे माध्य का, ठीक है, तो उनका रेशियो भी, जितनी भी साइड्स हैं सबका रेशियो मेरा बराबर होगा। अगर एरिया की बात करेंगे तो एरिया क्या होता है, साइड्स के स्क्वायर का होल स्क्वायर होता है। कोई भी दो साइड ले लो, कोरस्पॉन्डिंग साइड मेरी नॉर्मल साइड हो सकती है या मीडियंस हो सकती है, रेडियस हो सकता है, सरकम रेडियस का रेशियो हो सकता है। एरिया का रेशियो कोई भी सिंगल साइड्स के रेशियो के स्क्वायर के बराबर होता है, ये याद रखेंगे। अब मेरे पास आती है thales theoram. अब ये thales theoram क्या कहती है? thales theoram कहती है कि अगर मेरे पास कोई भी एक triangle दे रखा हो, मेरे पास क्या दे रखा हो, कोई भी एक triangle दे रखा हो ए बी सी, मैंने क्या करा, बी सी के पैरेलल एक लाइन बना दी डी ई। क्या करा, बी सी के इस लाइन के पैरेलल एक लाइन बना दी डी ई। तो मेरे पास क्या होता है, मेरे पास ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर हो जाएगा, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स ये इसके बराबर हो जाएगा। तो मेरे पास ये ऊपर वाला triangle और ये पूरा बड़े वाला triangle, ये दोनों क्या आ जाते हैं, सिमिलर आ जाते हैं। ये दोनों triangle सिमिलर आ जाते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, हमारे पास एक रिलेशनशिप निकल के आती है, that is A D divided by D B, A D divided by D B, this divided by this, ये बराबर आएगा मेरा this divided by A E divided by this. इसे हम thales theoram बोलते हैं या फिर बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी theoram के नाम से जानते हैं। आप इसे याद रखेंगे। कोई भी triangle है मेरा, उसमें अगर एक लाइन इस वाली लाइन के पैरेलल खींच दी तो दिस डिवाइडेड बाय दिस बराबर होगा दिस डिवाइडेड बाय दिस के। क्या इतना पार्ट क्लियर हो गया? ठीक। अब इसी में एक स्पेशल केस बनता है, ठीक है। अगर मेरा क्या कर दे, क्वेश्चन में कह दे कि डी क्या हो, मिड पॉइंट हो जाए, नेक्स्ट पेज पे देखता हूँ। अगर मुझे कह दिया डी क्या है, मिड पॉइंट है ए बी का, मतलब ये वाली लाइन इसके बराबर, ऐसे ही ई मिड पॉइंट दे दे मुझे किसका, ई सी का, तो ये वाला पार्ट मेरा इसके बराबर हो जाएगा। तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होता है, उस पर्टिकुलर केस में मैं ये प्रूव कर पाता हूँ कि बी सी लाइन क्या है, डी ई के पैरेलल होगी। और दूसरी चीज़ मैं क्या प्रूव कर पाता हूँ, दूसरी चीज़ मैं ये प्रूव कर पाता हूँ कि जो डी ई की लेंथ है ना, बी सी क्या हो जाएगा, ट्वाइस इंटू डी ई हो जाएगा। तो ये दो रिजल्ट निकल के आते हैं मेरे पास, ठीक है, बड़े आसानी से इसे प्रूव किया जा सकता है। तो आपको बस ये याद रखना है, इफ क्या है, ए बी सी एक triangle है, ये मैंने डी इसका मिड पॉइंट मान लिया, ई इसका मिड पॉइंट मान लिया, इन मिड पॉइंट्स को अगर मैं मिला दूं तो मेरे पास क्या होगा, रिजल्ट क्या निकल के आएगा, रिजल्ट निकल के आता है डी ई पैरेलल होगा किसका, बी सी के, एंड डी ई हाफ होगा बी सी के। ये रिजल्ट याद रखना है, ठीक है, बहुत काम का रिजल्ट है। आगे बढ़ते हैं अब हम, तो ज़्यादा होल्ड नहीं करेंगे वरना प्रूफ करते टाइम जान निकल जाएगी। हमारे पास क्या है, एक triangle दे रखा है ए बी सी, ठीक है, मैंने ये पूरा बड़ा सा triangle दे रखा है, ये वाली लाइन कुछ है डी जी।
हाँ, ये है बी ई और ये है मेरे पास सी एफ। अगर ये तीनों लाइंस पैरेलल हैं, if this is given, then हमारे पास क्या आएगा, जो रेशियो होगा A B ratio A E this divided by this, ये बराबर होगा दिस डिवाइडेड बाय दिस, ये बराबर होगा दिस डिवाइडेड बाय दिस के। ए बी बाई ए ई बराबर होता है B C by E F के, ये बराबर होता है C D by F D के, या फिर मैं कह सकता हूँ A B divided by B C divided by C D, ये बराबर होगा A E divided by E F divided by F G के। ये रिजल्ट याद रखेंगे। इसी का एक्सटेंडेड प्रॉपर्टी होता है। अभी ये triangle था ना, अगर मैं इस triangle को हटा देता, ऊपर वाला ए मिटा दूं मैं इसमें से, तो भी मेरे पास प्रॉपर्टी है इसकी और इसकी तो होल्ड करेगी ही करेगी। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे, मैंने क्या करा, अगर इसे पूरा कर देता तो वही triangle मेरा ऐसा कुछ दिख जाता जो मैं अभी आपको दिखा रहा था। ठीक है, मैंने ऊपर से काट दिया और इस फिगर को ऐसे रखा। ये मेरे पास n number of parallel lines हैं, तो मेरे पास रिलेशनशिप बनी रहेगी। अगर मैं लिख दूँ यहाँ पे, ये है ए, ये है बी, ये है सी, ये लिखा मैंने, ये है डी, ये है ई और ये है एफ, तो आप कह सकते हैं ए बाई डी बराबर होगा बी बाई ई के और ये बराबर होगा सी बाई एफ के। ठीक है, ये रिलेशनशिप याद रखेंगे। ठीक है, छोटा सा सवाल है, मेरे पास ये पैरेलल लाइंस दे रखी हैं, ये मुझे वन रेशियो दे रखा है, इसके कोरस्पॉन्डिंग यहाँ पे ये फोर दे रखा है। मुझे ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू अगर बतानी है तो क्या आएगा, आप कहेंगे ये इसका चार गुना है चार, तो ये दो है, दो का चार गुना करूँगा तो ये आठ आएगा, और ये मेरे पास तीन है, तीन का चार गुना करूँगा तो ये बारह आएगा। चलें आगे, एरिया ऑफ अ triangle मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये होता है half into base into height. तो ये मेरा बेस कहलाता है और ये मेरी क्या होती है, परपेंडिकुलर डाल दूँ तो यहाँ से हाइट कहलाती है। ठीक है, अब यहाँ पे मेरे पास मल्टीपल केसेस बनते हैं, यहाँ पे मैं तीन परपेंडिकुलर डाल सकता हूँ। मैंने क्या करा यहाँ पे, पहला परपेंडिकुलर डाला, ये साइड ए है इसके कोरस्पॉन्डिंग पड़ा, ठीक है, ऐसी साइड बी है इसके कोरस्पॉन्डिंग एक परपेंडिकुलर पड़ा, एक साइड थ्री है इसके कोरस्पॉन्डिंग पड़ा। तो ये एच वन है पहला परपेंडिकुलर, दूसरा परपेंडिकुलर है एच टू बी के कोरस्पॉन्डिंग, और सी के कोरस्पॉन्डिंग तीसरा परपेंडिकुलर एच थ्री। एरिया निकालूंगा तो वो कहीं से भी निकाल सकते हैं। अगर मैं इसे बेस मान के चलूँ तो हाफ इंटू में ए इंटू एच वन एरिया है, इसे बेस मान के चलूँ तो हाफ इंटू में बी इंटू में एच टू एरिया है, और ऐसे ही इसे बेस मान के चलूँ तो हाफ इंटू में सी इंटू में एच थ्री एरिया होता है। ठीक है, तो ये मैंने सारा का सारा लिख दिया। अब इसमें से हाफ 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 काट देंगे तो आपके पास निकल के आएगा A H one equals to B H two equals to C H three. अगर इसे मैं के के बराबर मान लूँ तो मेरे पास रिलेशनशिप क्या निकल के आती है, A ratio B ratio, side का जो रेशियो होगा वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा किसके, हाइट के रेशियो के। A ratio B ratio C बराबर होगा one upon H one ratio one upon H two ratio one upon H three. ठीक है, तो बेस जितना बड़ा होगा उसके कोरस्पॉन्डिंग triangle की हाइट उतनी कम होगी, बेस जितना छोटा होगा उतनी उसके कोरस्पॉन्डिंग triangle की हाइट उतनी ज़्यादा होगी। ठीक, तो साइड और हाइट के बीच में रिलेशनशिप। triangle का एरिया मैं एक और तरीके से निकालता हूँ। अगर मेरे एक triangle दे रखा हो, जैसे कि यहाँ पे दे रखा है, और उसकी तीनों साइड गिवन हो, ये जैसे ये साइड है, ए है, एक बी है और एक सी है, तो हीरोन्स फॉर्मूले से मैं इसका एरिया निकाल सकता हूँ। हीरोन्स फॉर्मूला क्या कहता है, आप इसका सबसे पहले सेमी पेरीमीटर निकाल लो। सेमी पेरीमीटर, पेरीमीटर क्या होता है? परिमाप, सारी भुजाओं का योग। तो ये होगा A plus B plus C. Semi perimeter निकालूंगा तो टू से डिवाइड कर दो, ये होता है अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप निकाल लिया मैंने, तो सेमी एरिया होता है सेमी पेरीमीटर इंटू में तीनों, फिर सेमी पेरीमीटर माइनस है, पहली साइड को मल्टीप्लाई करा, मतलब सेमी पेरीमीटर पहली साइड घटाई मल्टीप्लाई, सेमी पेरीमीटर में दूसरी साइड घटाई मल्टीप्लाई, तीसरी साइड घटाई मल्टीप्लाई। तो ये मेरा एरिया होता है, वेयर एस क्या होता है, पेरी सेमी पेरीमीटर। इससे हम एरिया निकाल सकते हैं। अगर मुझे क्या दे रखा हो, बेस दे रखा हो और हाइट दे रखी हो, तो मैं एरिया निकाल सकता हूँ half into base into height. अगर मुझे तीनों साइड की लाइन दे रखी हो तो मैं एरिया निकाल सकता हूँ, मेरे पास ये आएगा हीरोन्स फॉर्मूले से। आगे बढ़ते हैं, एरिया ऑफ अ triangle मैं कैसे निकालूंगा अगर मुझे दो एंगल और एक साइड दे रखे हो, मतलब मुझे क्या करा, ये वाला एंगल दे दिया, ये वाला एंगल दे दिया, एंगल बी दे दिया, एंगल सी दे दिया और ये वाली हाइट दे दी। क्या मैं इससे भी एरिया निकाल सकता हूँ? बिल्कुल निकाल सकता हूँ। इसका भी फॉर्मूला होता है मेरे पास, ये होता है मेरे पास एरिया होता है हाफ इंटू में जो साइड दे रखी है साइड का स्क्वायर आएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं क्योंकि एक ही साइड है तो स्क्वायर आएगा एरिया में तो हमेशा, क्योंकि एरिया की यूनिट सेंटीमीटर स्क्वायर होती है, अगर साइड की यूनिट सेंटीमीटर है तो कहीं ना कहीं स्क्वायर तो साइड का होगा ही होगा, या दो साइड्स का मल्टीप्लिकेशन होगा ही होगा। ये दो एंगल दे रखे हैं ना बराबर वाले, उसके बीच वाली साइड दे रखी थी, तो ये sine B sine C divided by आप जो तीसरा एंगल बचा है साइन ए, ये लिख लो। This is the area of a triangle अगर दो एंगल्स दे रखे और उसके बीच की साइड दे रखी है। और मुझे पता है एरिया किसके बराबर और होता है, ये half into base into height भी होता है। तो अगर बेस की बात करूँ मैं यहाँ पे ए और इसकी हाइट मान लूँ एच, तो यहाँ से मैं डायरेक्टली हाइट की वैल्यू भी निकाल सकता हूँ। इसे और इसे कंपेयर करेंगे तो हाइट की वैल्यू आएगी मेरे पास A sine B sine C divided by sine A. Clear है? और ये साइन ए जो है ये थर्ड एंगल है मेरा। आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी, यहाँ पे एक और रिजल्ट लिख रहा हूँ, साइन ए किसके बराबर हो, एंगल ए किसके बराबर होता है, ये मैं लिख सकता हूँ one eighty minus B plus C. तो मैं इसे sine sine one eighty minus theta, अगर मैं इसे थीटा मान रहा था तो साइन थीटा होता है, तो ये साइन बी प्लस सी ये होता है। तो यहाँ पे कहीं कहीं आप बुक्स में देखेंगे तो साइन बी प्लस सी लिखा होता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। जो चीज़ें मैंने बताई यहाँ तक है, देखो इसे तीस सेकंड का मैं ब्रेक लेता हूँ, उसके बाद हम आगे।
चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं इसके अंदर cevian। अब cevian क्या होती है भाई? मेरे पास अगर कोई भी एक triangle दे रखा हो, उसके अंदर एक वर्टेक्स से दूसरी साइड पे जो भी लाइन खींची जाएगी वो cevian कहलाएगी। जैसे मैंने ये खींच दिया तो क्या है, cevian है। ये खींच दी ये भी cevian है, ये खींच दी ये भी cevian है, ठीक है। मैंने क्या करा, ये वाली वर्टेक्स पकड़ ली, इससे ये लाइन खींच दी तो ये भी cevian है, ये खींच दी तो ये भी cevian है। ऐसे ही मैं यहाँ से खींच सकता था कोई भी लाइन तीसरी वर्टेक्स से, मैंने खींचा, आ, आ, चलो यहाँ से ये लाइन खींच दी तो ये भी cevian है, ये भी cevian है, ठीक है। तो एक वर्टेक्स से सामने वाली साइड पे जो भी लाइन खींची जाएगी वो cevian कहलाएगी। क्या इतना पार्ट क्लियर हो गया? ठीक है। cevian को रिलेटेड एक रिलेशनशिप होती है मेरे पास, आ, चलो मैं खुद ही समझाता हूँ। यहाँ पे मेरे पास ये triangle है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है cevian वाला, इसलिए मैं यहाँ पे डिटेल में बता रहा हूँ। ए बी सी, ठीक है, मैंने एक लाइन खींच दी ऐसी डी, ठीक है। इसने क्या करा, इस सामने वाली साइड को, ठीक है, कुछ रेशियो में बांटा। मैंने कहा इसने इसे ए रेशियो में बांट दिया, ठीक है। तो एरिया की बात करेंगे अगर हम दोनों ट्राइंगल्स की, मेरे पास तीन triangle का एरिया निकाल लो। मैंने यहाँ पे परपेंडिकुलर डाला तो ये हाइट हो जाएगी, जो ये हाइट है इसे लेके मैंने डी तक डाली, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे। तो मेरे पास area of triangle A B D, छोटे वाला triangle सबसे पहले वाला, आगे वाला ये triangle, ratio area of triangle उसके पीछे वाला triangle A D C, ratio area of triangle की अगर मैं बात करूँ पूरा बड़े वाला ए बी सी, तो क्या हो जाएगा, half into base into height. Half इसका बेस क्या है, ए है, और हाइट है एच। सेकंड वाले triangle का हाफ बेस क्या है मेरे पास बी और हाइट क्या है एच। और जो तीसरा triangle है सबसे बड़े वाला, हाफ बेस क्या है ए प्लस बी और मैं कहूँगा हाइट क्या है एच। तो आप देखेंगे हाफ एच सब जगह कट जाएगा, तो मेरे पास जो एरिया का रेशियो होगा वो होगा A ratio B ratio A plus B.
तो मेरे पास cevian क्या करती है triangle को, जिस रेशियो में उसने क्या करा, जिस रेशियो में बेस को बांटा उसी रेशियो में क्या होगा, एरिया भी बढ़ जाएगा। आप देखेंगे एबीसी एबीडी triangle, जो ये वाला triangle है मेरा, जो मेरा ये वाला triangle है, इसके एरिया का रेशियो, रेशियो ये पीछे वाला triangle जो ये वाला triangle है इसके एरिया का रेशियो क्या है, ए रेशियो बी। जिस रेशियो में साइड बटी उसी रेशियो में मेरा क्या बढ़ जाएगा, एरिया भी बढ़ जाएगा। और अगर मैं पूरे triangle से कंपेयर कर लूं तो आप देखेंगे ये इसका एरिया ए रेशियो है, पूरे triangle के बेस क्या है मेरा ए प्लस बी, तो साइड एरिया का रेशियो क्या होगा, A ratio A plus B. अगर इन दोनों को कंपेयर करूं, इस triangle को और बड़े triangle को, या फिर इन तीनों को आपस में कंपेयर करें तो मेरे पास ये आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है cevian की। अब cevian मेरी कोई भी लाइन हो सकती है। cevian कौन कौन सी लाइन हो सकती है, मान लो मैंने क्या करा, एक triangle ड्रॉ करा, ठीक है, एक triangle में मल्टीपल लाइंस हम बना सकते हैं। मान लो मैंने ये वाली लाइन डाली इस पर जो है परपेंडिकुलर, क्या ये cevian है? बिल्कुल cevian है, cevian भी है परपेंडिकुलर भी है। इस पर मैंने क्या करा, एक लाइन डाली ये जो कि सामने वाली साइड को क्या करती है, दो इक्वल भागों में बांट रही है, इसे हम बोलते हैं median, माध्यिका। सामने वाली साइड को जो दो इक्वल भागों में बांटे वो बोलती है माध्य। ये भी माध्यिका क्या है आपस में, अपने आप में एक cevian भी है। और अगर मैं एक लाइन डालूं ऐसी एंगल बाइसेक्टर, एंगल बाइसेक्टर मतलब इस एंगल को दो इक्वल भागों में बांट दें, तो ये क्या है, एंगल बाइसेक्टर भी है और cevian भी है। तो cevian कुछ भी हो सकती है, ये सारे क्या है स्पेशल केसेस। और ऐसा भी हो सकता है एक लाइन ऐसी हो जो कुछ भी ना कर रही हो, ना एंगल बाइसेक्ट कर रही हो, ना median हो, ना फिर परपेंडिकुलर हो, तो भी वो cevian है। तो ये सारी लाइंस मेरी क्या होती हैं, cevians के स्पेसिफिक केसेस होते हैं, एंगल बाइसेक्टर, median और परपेंडिकुलर, ठीक है। तो सब जगह cevian वाली प्रॉपर्टी हमारी यूज होती है। चलते हैं अब हम आगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा क्वेश्चन करा रखा है कि अगर एक cevian दे रखा है, बी डी रेशियो डी सी मुझे दे रखा है दो रेशियो तीन, अगर बी डी रेशियो डी सी ये दो रेशियो तीन दे रखा है, ये मेरे पास triangle है, ये इसकी हाइट है, तो मेरे पास एरिया का रेशियो क्या होगा, अगर इस triangle का एरिया और इस triangle के एरिया का रेशियो निकालूं तो मेरे पास जो बेस का रेशियो है वही इन, इनके एरिया का रेशियो हो जाएगा, तो ये टू रेशियो और ये थ्री रेशियो हो जाएगा और कंप्लीट एरिया मेरा फाइव रेशियो हो जाएगा पूरे बड़े triangle का। median, माध्यिका, माध्यिका मैंने अभी बताया आपको क्या होती है, अगर सामने वाली साइड से एक लाइन डाली, एक वर्टेक्स से सामने वाली साइड पे एक लाइन डाली जाए जो उसे दो इक्वल भागों में बांट दे, जो उसे दो इक्वल भागों में बांट दे, तो ये माध्यिका कहलाएगी। तो अगर मैं कहूँ क्या होगा, एम मेरा क्या होगा, मिड पॉइंट ऑफ बी सी, तो ये क्या है, ए एम मेरी क्या हो जाएगी, median कहलाएगी, माध्यिका कहलाएगी। क्या ये पार्ट क्लियर है? ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। तो median कुछ नहीं है, मेरे पास अगर एक triangle दे रखा है, इसका मैंने क्या करा, ए बी सी, इसका मिड पॉइंट निकाला ये, और इसे यहाँ से जोड़ दिया, तो ये बन गई मेरी क्या, median, माध्यिका। अब इससे रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज निकल के आती हैं, जो सारी की सारी मैं आपको अभी बताऊंगा एक एक करके। सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर मैं तीन मीडियंस ड्रॉ कर दूं, मैं क्या करूं यहाँ पे तीन मीडियंस ड्रॉ कर दूं। ये पहला मैंने एक triangle बनाया, आ, मैंने पहली median ये डाली। जैसे ही मैंने पहली median डाली आपको समझ आ जाएगा भैया ये median सामने वाली साइड को दो इक्वल भागों में बांट रही है, तो ये वाला एरिया और ये वाला एरिया मेरा क्या होगा, बराबर हो जाएगा। तो median क्या करती है, एक triangle को दो इक्वल एरियाज में भी बांटती है। अगर मैंने पहली median डाली तो मैं नामकरण अगर करना चाहूँ तो मैंने कहा ये मेरे पास अगर ए है, कलर थोड़ा चेंज कर लेते हैं, ज़्यादा लाइट हो गया। मैंने कहा अगर ये ए है, ये बी है और ये सी है, और इस पॉइंट को डी मान लो, तो डी क्या करेगा, ये वाला एरिया और ये वाला एरिया मेरा बराबर हो जाएगा, दो इक्वल एरियाज में भी बांटेगी। फिर और median बना लेते हैं, यहाँ से मैंने एक median इधर बना दी इसके मिड पॉइंट को ज्वाइन करके, तो इस वाली साइड को दो इक्वल भागों में बांटा, ठीक है। फिर यहाँ पे ये वाला एरिया और ये वाला एरिया बराबर हो जाएगा। ऐसे ही अगर मैं तीसरी median बनाऊं तो तीसरी median करने के लिए मुझे कुछ नहीं करना, अगर मैं इस पॉइंट से इसके मिड पॉइंट को जहां से ये टकरा रही थी दोनों median, यहाँ से भी पास करता हुआ जाऊं तो ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली ये तीसरी साइड को भी दो इक्वल भागों में बांटेगी। कहने का मतलब यह है कि अगर तीनों मीडियंस मैंने बना दी एक triangle की, मैक्सिमम तीन ही median बन सकते हैं क्योंकि तीन वर्टेक्स हैं, तो वो एक पॉइंट से पास होंगी और इस पॉइंट को हम बोलते हैं केंद्रक, centroid. क्या बोलते हैं इस पॉइंट को, centroid, केंद्रक। अब ये केंद्रक कैसे निकाल सकते हैं, अगर दो median बना दी मैंने तब भी आ जाएगा, जैसे ही दो मीडियंस टकराई जहां पे वो भी केंद्रक है, तीन मीडियंस भी मेरी केंद्रक पे ही टकराती हैं। अब केंद्रक की प्रॉपर्टी क्या है, centroid क्या करता है, triangle को जो median है, median को टू रेशियो वन में स्प्लिट करता है। तो ये वाली साइड अगर टू रेशियो होगी तो ये वाली साइड मेरे पास वन रेशियो होगी। ये मेरी किसकी प्रॉपर्टी है, ये मेरी centroid की प्रॉपर्टी है। तो मैंने कहा ये वाली साइड अगर ये वाली ये median ये टू रेशियो है तो ये मेरे पास वन रेशियो होगा, और साथ ही साथ अगर मैं कहूँगा मेरे पास अगर ये टू रेशियो है तो ये मेरे पास क्या होगा, वन रेशियो होगा। ये मेरी किसकी प्रॉपर्टी हो गई, ये मेरी प्रॉपर्टी निकल के आई centroid की। साथ ही साथ एक और प्रॉपर्टी centroid की होती है कि ये क्या करता है, यहाँ पे हमारे पास कितने triangle बने, एक दो तीन चार पाँच छः। जो ये छः triangle यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, इन सब का एरिया भी क्या होता है, बराबर होता है। इन सब का एरिया भी क्या होता है, बराबर होता है। तो ये क्या करता है केंद्रक, ये एक triangle को छह इक्वल एरियाज में भी बांट देता है। अगर तीनों मीडियंस बना दी जाए तो ये छह के छह एरिया क्या होंगे, बराबर होंगे। कोई सा भी triangle हो, ये स्केलिन triangle हो, इक्विलेटरल triangle हो, right angle triangle हो, कोई सा भी triangle हो, हर triangle के लिए प्रॉपर्टी वैलिड रहती है। साइड्स को, median को टू रेशियो वन में बांटेगा केंद्रक और सारे एरियाज को इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगा। क्या ये पार्ट याद हो गया, ये चीज अच्छे तरीके से समझ में आ गई आपको? चलें आगे।
All three medians pass through center and medians divide the triangle into six parts of equal areas. ये मैंने बताया। ठीक है, median क्या करता है, जो मेरी आ, जो centroid है median को टू रेशियो वन में स्प्लिट करता है, ये मैंने बता दिया आपको। अब मैं आगे बढ़ता हूँ इसमें, ठीक है। एक प्रॉपर्टी मैंने बताई थी, देखो मेरे पास एक triangle एबीसी है, अगर मैंने कहा डी क्या है, मिड पॉइंट है ए बी का, और ई क्या है, मिड पॉइंट है किसका, ए सी का, तो उस केस में क्या होता है, जो डी होता है ये पैरेलल होता है बी सी के, और डी क्या होता है, ये क्या हो जाता है, हाफ हो जाता है बीसी के। ये मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है, ये वाली प्रॉपर्टी याद है आपको। अब इसी को मैं थोड़ा और बेटर तरीके से अगर आपको लिखना चाहूँ, मैंने क्या करा, मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दिया। मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करने का मतलब है कि डी मैंने मिड पॉइंट ले लिया इसका, ई मिड पॉइंट ले लिया इस वाली साइड का, और एफ मिड पॉइंट ले लिया मैंने इसका साइड का। जैसे कि हम median में मिड पॉइंट्स लेते हैं ना सामने वाली साइड, मैंने अभी मिड पॉइंट्स लिए और ज्वाइन कर दिया। तो आप एक चीज़ ऑब्जर्व करेंगे यहाँ पे मेरे पास क्या होगा, मान लो ये वाली साइड मैंने लिखी ए है, ये वाली साइड लिखी मैंने बी है, और ये वाली साइड मैंने लिखी सी है, तो मेरे पास क्या क्या चीज़ें निकल के आएंगी। आप कहेंगे सर ये वाली लाइन के पैरेलल ये वाली लाइन होगी, ये वाली लाइन के पैरेलल मेरी ये वाली लाइन होगी, और ये वाली लाइन के पैरेलल मेरी ये वाली लाइन होगी, ठीक है, इतना पार्ट क्लियर है। और क्या क्या चीज़ें निकल के आएंगी, आप कहेंगे सर ये ए है तो ये वाली वैल्यू ए बाई टू होगी, ये मेरे पास पूरा सी है तो ये वाली वैल्यू सी बाई टू होगी, और ये पूरा मेरे पास बी है तो ये वाली वैल्यू बी बाई टू होगी। और ऑब्वियसली मुझे ये तो दिख ही रहा है कि अगर ये है, ये इसका मिड पॉइंट है, तो ये वाली वैल्यू मेरे पास क्या होगी, ये ए बाई टू है, ये पूरा सी है तो ये वाली वैल्यू सी बाई टू है। ऐसे ही अगर मैं देखूँ ये सी बाई टू है, ये मेरे पास बी बाई टू है, और ये मेरे पास ए बाई टू दे ही रखा है, ये बी बाई टू है, और ये मेरे पास सी बाई टू है। तो आप ये चार ट्राइंगल्स को देख पा रहे हैं क्या अच्छे तरीके से? ये वाला triangle, ये वाला triangle, ये वाला triangle और ये वाला triangle, सबकी साइड्स क्या है, A by two, B by two, C by two. तो क्या ये चारों के चारों ट्राइंगल्स मेरे क्या बन गए आपस में, कॉन्ग्रुएंट बन गए एस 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 प्रॉपर्टी से। तो ये छोटे जितने भी चार triangle हैं ये चारों के चारों आपस में क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। अगर चारों के चारों triangle कॉन्ग्रुएंट हुए तो इनका एरिया क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा बिल्कुल, क्योंकि एक दूसरे के एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट हैं तो बराबर हो जाएगा। तो मेरे पास अगर एक triangle का एरिया ए है तो मेरे पास इस पूरे एबीसी triangle का एरिया क्या होगा, triangle एबीसी का एरिया क्या हो जाएगा, क्या ये फोर इंटू ए हो जाएगा? और इनमें से किसी भी एक triangle का एरिया पूछे तो one fourth of area of triangle ABC ये हो जाएगा। क्या ये प्रॉपर्टी अच्छे तरीके से समझ में आ गई? ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है हमारी, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे आपको लिख के दिखाई हैं। अब मेरे पास यही फिगर है, क्योंकि आपको पता है ये मिड पॉइंट वाला पार्ट है, ठीक है, ये मिड पॉइंट्स दे रखे हैं। इसके अंदर मैं कुछ और कंस्ट्रक्शन कर दूं, इसके अंदर मैं क्या लाइन खींच दूं, इसके अंदर हम कर देते हैं ये, मैंने यहाँ से ये median बना दी, ये median होगी, बताओ median होगी या नहीं होगी? बिल्कुल median होगी, ठीक है, क्योंकि मिड पॉइंट को ज्वाइन कर रही है। ये भी median होगी और ये भी मेरी median होगी। Median जिस पॉइंट पे टकराती है ये कहलाता है centroid. क्या ये पार्ट भी क्लियर है? जी इज द centroid. तो अब आप ध्यान से देखेंगे centroid क्या करता है, ये मेरे पास जो छह ट्राइंगल्स बनेंगे बड़े वाले, इन सबका तो एरिया बराबर होता ही है, लेकिन जो ये छोटे वाला triangle है ना, ये अगर आप इसे ध्यान से फिगर को ऑब्जर्व करें तो जी जो मेरा centroid बना है ये सिर्फ बड़े वाले triangle का centroid नहीं, ये छोटे वाले triangle का भी centroid होता है, ये प्रूव किया जा सकता है। तो मैंने कहा जी क्या है, जी मेरा centroid है, किसका? दो ट्राइंगल्स का centroid है। ये मेरा triangle ए बी सी जो बड़ा triangle है उसका भी centroid है और triangle डी ई एफ इसका भी centroid है। ये चीज़ आपको याद रखनी होगी, ठीक है। डी क्या हो गया, जी दोनों ट्राइंगल्स का मेरा centroid निकल के आता है। अगर centroid आ गया तो सबका एरिया अब आप निकालने की कोशिश करो। मैंने कहा यहाँ पे ये वाला, ये अगर जी इसका भी centroid है तो मेरे पास ये वाला एरिया, ये छह इक्वल पार्ट में इस triangle के एरिया को स्प्लिट करेगा, ये एरिया वन रेशियो, तो ये भी one ratio, one ratio, one ratio, one ratio, और ये वाला एरिया भी वन रेशियो। ये पूरा एरिया मेरे पास कितना हो गया, सिक्स रेशियो हो गया, ये पूरा अंदर वाला triangle. और ये चारों triangle का एरिया क्या है, बराबर है, इसका, इसका, इसका और इसका, है ना। तो इन सब का भी छः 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 रेशियो होगा बचे हुए तीन ट्राइंगल्स का। तो अगर छः है रेशियो, आप देखेंगे मेरे पास ये अगर centroid है तो ये मिड पॉइंट होगा इस वाली लाइन का, अगर मिड पॉइंट होगा तो ये वाला एरिया दो इक्वल भागों में बटेगा, तो ये तीन रेशियो, ये तीन रेशियो, टोटल कितना लाना था छः, तो बराबर बराबर कर दिया। ऐसे ही ये तीन रेशियो, ये तीन रेशियो, ये तीन रेशियो और ये तीन रेशियो होगा। तो मेरे पास जो triangle जो स्प्लिट हुआ, अगर मैं इस तरह से मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दूं और मीडियंस बना दूं तो triangle के एरिया मेरा कुछ इस तरीके से स्प्लिट हो जाएगा। तो कोई भी एक एरिया इस फिगर में आपको मिल जाए, आप बाकी सारे एरिया बता सकते हैं। अगर एरिया ऑफ triangle एबीसी की बात करूं, पूरा बड़े triangle का एरिया क्या होगा, तो ये बीच वाला छः था, चार ऐसे triangle बन रहे हैं, तो सिक्स इंटू फोर ये ट्वेंटी फोर होता है। क्या ये फिगर बहुत अच्छे तरीके से आपको क्लियर हो गई? ये रेशियो से आप कुछ भी निकाल सकते हैं, एक triangle का एरिया मिला सारे बता देंगे, और ये हर triangle में वैलिड है, equilateral triangle, isosceles triangle, scalene triangle, right angle triangle, सब में मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करेंगे तो यही फिगर मेरी बनेगी, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, बहुत अच्छे सवाल इस पर बना दें एग्जामिनर तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप कर पाएंगे। अब एक चीज़ और है, मेरे पास क्या है, एक triangle दे रखा है, ये ये मेरा क्या है, centroid है, ये मैंने median बना दी, ये ई क्या है, मिड पॉइंट है ए बी का, और ये मेरे पास एफ क्या है, मिड पॉइंट है किसका, ए सी का, ठीक है। तो मेरे पास एक रिलेशनशिप निकल के आती है। रिलेशनशिप क्या होती है, ये एपी रेशियो पी क्या है मेरे पास, अगर मैं ये median वाली लाइन खींच रहा हूँ तो जहां पे ये ई एफ को काट रहा है, ठीक है। तो पहली चीज तो मेरे पास जो फर्स्ट रिजल्ट निकल के आता है, गिवन क्या है मुझे, E and F mid point है ए बी और ए सी के। और यहाँ पे एक चीज और लिख लो, जी centroid है। अगर जी centroid है तो ऑब्वियस सी बात है कि ये क्या होगा, centroid तो median में पड़ता है। तो इस पॉइंट को मैं नाम लिख दूं अगर एम, तो मैं कहूंगा पहला रिजल्ट तो मेरा क्या आएगा, एम मिड पॉइंट होगा डी, अच्छा एम नहीं है यहाँ पे, डी माना हुआ है तो डी कर लेते हैं। ये मैंने कहा ये होगा डी, पहला रिजल्ट होगा मेरा डी मिड पॉइंट बन जाएगा किसका, क्योंकि ए डी median से पास हो रहा है, ये मिड पॉइंट होगा बी सी का, पहला result, first result, very first result. दूसरा रिजल्ट क्या होगा, दूसरा रिजल्ट मेरा ये होगा कि ये जो पी है ये भी ऑटोमेटिकली मिड पॉइंट बन जाएगा ई एफ का, ठीक है, ये हम प्रूव कर सकते हैं। सेकंड रिजल्ट निकल के आएगा पी जो होगा ये मिड पॉइंट बन जाएगा किसका, ई एफ का, ये सेकंड रिजल्ट निकल के आएगा। और थर्ड रिजल्ट निकल के आएगा मेरा, थर्ड रिजल्ट क्या होगा, ये वाली लेंथ अगर मेरी थ्री रेशियो है तो ये वाली लेंथ वन रेशियो होगी और ये वाली लेंथ मेरी टू रेशियो होगी, ठीक है। तो मैं क्या कहूँगा यहाँ पे, ये रिजल्ट, तीसरा रिजल्ट मेरा ये होगा, AP ratio PG ratio GD, ये थ्री रेशियो वन रेशियो टू होता है। क्या इतना पार्ट क्लियर? चलें आगे अब हम। और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज median से रिलेटेड क्या होंगी। अगर मेरे पास triangle ऐसे दे रखा है, ये मीडियंस ही है, ये मान के चलना। सम ऑफ मीडियंस क्या होगा, ये हमेशा क्या होगा, छोटा होगा सम ऑफ साइड से। सम ऑफ मीडियंस, जो तीनों ये मीडियंस जा रही है ना बीच में, इनका सम क्या होगा, हमेशा साइड्स के सम से छोटा होगा। ये बस याद रखनी है, इसका प्रूफ वगैरह मैंने तो डिटेल्ड कोर्स में तो करवाया है, बट इसका इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ एक और हमारे पास प्रॉपर्टी, ये सारी चीज़ें मैंने geometry का पूरा क्रैश कोर्स भी एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया जो अट्ठारह घंटे का है, जिसमें सारी प्रॉपर्टीज, उसका छोटा सा जो इंपॉर्टेंट प्रूफ है वो बताया एक एक डिटेल में, और उसके बाद कुछ क्वेश्चंस कराए हैं, ठीक है। और एक डिटेल्ड कोर्स होता है जिसमें हर एक वैल्यू, हर एक प्रॉपर्टी का प्रूफ, फिर उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन अच्छे से अच्छे लेवल तक के वो वो सारी चीज़ें हम पेड कोर्स में कर चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ मैं आपको आइडेंटिटीज के बारे में ही समझा रहा हूँ, ठीक है। दैट्स अ वेरी क्रक्स, सब कुछ का क्रक्स निकाल के जो मेन मेन आइडेंटिटी है जिससे कि आपको पता चल जाए वो मैं करवा रहा हूँ। तो मैंने कहा सम ऑफ मीडियंस क्या होगा, less than sum of sides होगा, और थ्री इंटू में sum of sides, sides sum of sides में अगर थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये four into sum of medians से क्या होता है, छोटा होता है। दो रिलेशनशिप हैं, ठीक है, ये बेसिक है, याद रख लिया, अच्छी बात है। एग्जाम में क्वेश्चन आया तो डायरेक्ट पूछेगा और आपको डायरेक्ट बताना होगा। एक होती है Apollonius theorem, this is very important. ये क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट है। क्यों वेरी इंपॉर्टेंट है, इससे क्या होता है, appolonius theoram का मकसद क्या है, अगर मुझे क्या दे दे, तीनों साइड्स दे दें, तीनों साइड्स दे दें तो मैं median की लेंथ को निकाल पाऊंगा कि मेरी median की लेंथ क्या आएगी, या फिर मुझे दो साइड और एक median की लेंथ दे दे तो मैं तीसरी साइड के बारे में बता पाऊंगा। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि दो साइड मतलब तीन साइड और एक median के बीच में ये रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करता है। क्या करता है? तीन साइड और एक median के बीच में रिलेशनशिप। अब इस रिलेशनशिप को कैसे हम ड्राइव करते हैं, क्या होती है, वो हम देखते हैं। ठीक है, appolonius theoram प्रूव की जा सकती है। जहां पे भी स्क्वायर आता है पाइथागोरस theoram से हम वो प्रूव करते हैं। प्रूफ पे तो हम नहीं जाएंगे, लेकिन रिलेशनशिप याद रखो हमारे पास क्या होगी। ये मेरे पास triangle है, ये तीन मीडियंस हैं। ठीक है, तो मेरे पास ये जी क्या है, centroid है। ठीक, तो appolonius theoram के अनुसार अगर मैं ए से देखूं, ए से मैंने median डाली ए डी, ठीक, तो ए से मेरी median डल रही है तो ए के बराबर वाली साइड और ये बराबर वाली साइड, दो साइड जा रही है के बराबर में, तो मैं कहूंगा ए बी स्क्वायर और दूसरी साइड क्या है ए से बराबर में जो जा रही है ए सी स्क्वायर। ये किसके बराबर होता है? ये बराबर होता है ट्वाइस इंटू में, अब ए से मैंने जो दो साइड जा रही थी वो निकाली, अब ए से क्या जा रही है, एक median जा रही है डेट इज ए डी, तो ट्वाइस इंटू में A D square plus median से, अब आप देखेंगे यहाँ पे जहाँ पे डी खत्म हुआ, या तो डी से लेके मैं बी तक की लेंथ ले लूँ या फिर डी से लेके सी तक की लेंथ। हमें पता है बी डी बराबर होगा किसके, डी सी के, और ये बराबर भी होता है हाफ बी सी के, कंप्लीट के आधा भी होगा। तो मैं ए डी प्लस बी डी लिख लूँ अगर मैं, तो ये बी डी स्क्वायर, ये मेरी रिलेशनशिप होती है। ये रिलेशनशिप आपको याद रखनी है। ठीक है, अब यहाँ पे आप बी डी किसके बराबर है, मैंने लिख दिया, ये डी सी के बराबर भी होगा और हाफ बी सी के बराबर भी होगा, कुछ भी आप रिप्लेस करके लिख सकते हैं। तो तीन साइड्स और एक median के बीच पर रिलेशनशिप देता है appolonius theoram, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर डायरेक्ट सवाल एग्जाम में बनता है। ऐसे ही इसी को यूज करके हमने थोड़ा और रिजल्ट बेटर करा। अगर मुझे तीन median दे दे, तीन median दे दे और मुझे क्या दे दे, एक साइड दे दे, तीन median और एक साइड के बीच में भी हम रिलेशनशिप निकाल सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर मुझे एक triangle की तीनों median दे दे तो मैं एक एक करके तीनों साइड भी निकाल लूंगा, तीनों साइड दे दे तो मैं एक एक करके तीनों मीडियंस निकाल सकता हूँ triangle की यूज करके। तो वो appolonius theoram थी, ये इसका सेकंड पार्ट है। अगर मुझे क्या बताना है, ये आप याद रखें तो ठीक है, नहीं याद रखा तो ये काम भी appolonius theoram से ही किया जा सकता है, उसे सही तरीके से अगर हम यूज कर लें। ठीक, तो याद रखनी है तो रखो, नहीं रखनी तो ये वाली इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें क्या होता है, मेरे पास मान लो मुझे बीसी साइड दे रखी है, ये वाली साइड मुझे निकालनी है और मुझे तीन मीडियंस दे रखी होंगी, एक ये वाली है, एक ये वाली है और एक ये वाली है। तो बीसी जो लेंथ मुझे निकालनी है ये किसके बराबर होगा, टू बाई थ्री। अब बीसी से मेरे पास क्या जा रही है, बी से स्टार्ट करते हैं, बी से एक median जा रही है, एक सी पॉइंट है, एक सी से median जा रही है, तो twice into B square twice into C square minus, और जो इन दोनों पे median पड़ रही है ये ए डी स्क्वायर।
ये मेरी प्रॉपर्टी निकल के आती है। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? और एक और प्रॉपर्टी आती है, एरिया ऑफ triangle ABC, ये क्या होगा, ये बराबर होता है फोर बाई थ्री इंटू में area using medians at sides. तो अगर मैं बात करूं, मेरे पास यहाँ पे क्या है, ये triangle ABC का अगर मुझे एरिया निकालना है तो ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा four by three into area using median at sides का मतलब अगर ये तीन median है ना, A D B E C F, तो इसे मैं median वन मान लेता हूँ, इसे मैं median टू मान लेता हूँ और इसे मैं median थ्री मान लेता हूँ। ये तीनों median है। तो median वन, median टू और median थ्री को यूज करके अगर मैं एक triangle बनाता तो उसका जो एरिया होता उसके बराबर four into three into area using medians. Clear? ऐसी एक और रिलेशनशिप होती है, एक्सटेंडेड प्रॉपर्टी हमारे पास निकल के आती है, appolonius therom को ही यूज करके ये बनती हैं प्रॉपर्टीज। ये वाला याद रख लो, बाकी तो अपने आप आप कर लोगे। मेरे पास क्या होगा, थ्री इंटू में साइड्स के स्क्वायर का सम, थ्री इंटू में साइड्स के स्क्वायर का सम ये बराबर होता है फोर इंटू में मीडियंस के स्क्वायर का सम। ठीक है, थ्री इंटू साइड्स के स्क्वायर का सम बराबर होगा मेरे पास फोर इंटू में मीडियंस के स्क्वायर के सम के। तो ये मैं बता चुका हूं आपको। पोजीशन ऑफ centroid, centroid मेरा कहाँ पे लाई करता है, ठीक है। तो एक्यूट एंगल triangle है, right angled triangle है और हमारे पास ऑब्ट्यूस एंगल triangle है। तीनों ही केसेस में हमारे पास जो median होगी, आप देखेंगे यहाँ पे median बनाऊंगा, मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए यहाँ पे बनाऊंगा और यहाँ पे बनाऊंगा। क्या ये triangle के इनसाइड है? अंदर पड़ेगा। ऐसे ही यहाँ पे बनाऊंगा, यहाँ पे बनाऊंगा और यहाँ पे बनाऊंगा, triangle के अंदर पड़ेगा। यहाँ पे बनाऊंगा, यहाँ पे बनाऊंगा और यहाँ पे बनाऊंगा, triangle के अंदर। तो centroid मेरा हमेशा क्या होता है, इनसाइड। Centroid कोई सा भी triangle हो मेरा, राइट एंगल, आइसो, एक्यूट एंगल या ऑब्ट्यूस एंगल, तीनों में ही triangle के अंदर पड़ता है। ठीक है, अगर मेरे एक triangle की मीडियंस 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करें तो क्या प्रॉपर्टी होती है वो भी देख लो, इसके ऊपर भी सवाल आ चुके हैं। मेरे पास ये triangle है ए बी सी, अगर इसमें मैं मीडियंस बना देता हूँ, दो median मैंने बनाई, एक ये बनाई और एक ये बनाई, ठीक है। ये median कर रही है 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट, इस पॉइंट को नाम दे देते हैं हम जी। तो मेरी प्रॉपर्टी क्या कहती है, अगर इस वाली साइड को ए के सामने वाली साइड को फाइव रख ए रखूं और एक median मेरी बी से जा रही है, एक सी से जा रही है, तो ये वाली साइड मैंने मान ली सी और ये वाली साइड मैंने मान ली बी। तो प्रॉपर्टी कहती है, प्रॉपर्टी कहती है कि फाइव इंटू में ये 90 डिग्री यहाँ से बी और सी से जा रही है ना, ये बी और सी से जो median जा रही है 90 डिग्री पे टकरा रही है, तो बी सी की लेंथ मतलब फाइव ए स्क्वायर ये बराबर होगा जो बाकी दोनों साइड्स हैं उनके स्क्वायर के सम के, ये बराबर होता है B square plus C square के।
ये एक प्रॉपर्टी होती है। चलें आगे, तो वही चीज़ मैंने बता रखी है। अच्छा एक चीज़ और बताओ मुझे, मैंने क्या करा, यहाँ पे एक triangle बनाया, इसकी क्या करी, तीनों की तीनों मैंने मीडियंस ड्रॉ कर ली, तीनों मैंने मीडियंस बना ली, ठीक है। ये चलो, ये मैंने इसकी तीनों मीडियंस ड्रॉ कर ली। तो मैंने कहा सारे एरिया क्या होंगे, बराबर होंगे। तो ये वन है, ये वन है, ये वन है, ये वन है, ये वन है और ये वन है। अगर मैं क्या करूं, इनमें से ये वाली लाइन हटा दूं, मैं क्या कर रहा हूं आप देखना ध्यान से, ये वाली, अगर मैं ये वाली लाइन हटा दूं यहाँ से, ये वाली लाइन हटा दूं और ये वाली लाइन हटा दूं, तो ये मेरा बीच में क्या पॉइंट है, बीच में तो मेरे पास centroid का पॉइंट है ना, ये centroid. तो ये आप देखोगे ये वाला एरिया दो रेशियो, ये वाला एरिया दो रेशियो और ये वाला एरिया दो रेशियो, ये तीनों एरियाज भी क्या होंगे, बराबर होंगे। कहने का मतलब ये है कि एक triangle में अगर मैंने कहीं centroid रखा तो वो क्या करेगा, इन तीनों एरियाज को बराबर कर देगा। Two ratio two ratio two ratio कर दो या one ratio one ratio one ratio कर दो। क्या ये चीज़ भी क्लियर है? तो centroid से अगर मैं सारी वर्टिसेस को ज्वाइन करता हूँ तो तीन इक्वल एरियाज में मेरा triangle बढ़ता है। अब आता है हमारे पास orthocenter, लंब केंद्र। लंब केंद्र के बारे में सीखेंगे। तीस सेकंड का हम ब्रेक लेते हैं, फिर orthocenter है, फिर incenter है, फिर circumcenter है, फिर बेसिक प्रॉपर्टीज हैं। अभी तो बहुत कुछ जर्नी बची हुई है हमारी जो हम साथ में मिलकर कवर करने वाले हैं। चलो, क्या है orthocenter, लंब केंद्र क्या होता है? अगर मेरे पास एक triangle दे रखा है, ठीक है, इस पे मैंने तीनों परपेंडिकुलर डाल दिए। परपेंडिकुलर डाल दिया मतलब यहाँ से क्या करा, एक परपेंडिकुलर बनाया और एक परपेंडिकुलर मैंने यहाँ से बनाया, तो दोनों परपेंडिकुलर जहाँ पे टकराएंगे इस पॉइंट को हम बोलते हैं orthocenter, दैट इज लंब केंद्र, ठीक है। और जो अगर मैं तीसरा परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा इसके ऊपर, तो ये इसी पॉइंट से तीसरी लाइन ड्रॉ करूंगा यहाँ से इसे मिलाते हुए, तो ऑटोमेटिकली सामने वाली साइड पे परपेंडिकुलर जाके पड़ेगा। तो ये मेरा जो जो पॉइंट होता है ये orthocenter कहलाता है। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? दूसरी चीज़ अगर मैं बात करूं, आप यहाँ पे ही देखते चलो साथ के साथ, अगर मैं इस वाली फिगर में ही, चलो इस फिगर को देखूं, इस क्वाड्रिलेटरल को देखूं, आप देखेंगे ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, तो ये वाला एंगल ए है, तो ये चारों एंगल का सम 360 होगा, 90 90 180 घट गया। तो अगर ये थीटा है या एंगल ए जो भी है, तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, ये वाला एंगल 180 माइनस थीटा निकल के आएगा मेरा, ठीक है। अगर ये 180 माइनस थीटा तो इसका वर्टिकली अपोजिट एंगल हो जाएगा ये, तो ये भी 180 माइनस थीटा या 180 माइनस ए लिख सकते हैं हम। तो मैं कह सकता हूँ एंगल बी ओ सी ये किसके बराबर आएगा, ये मेरे पास 180 माइनस एंगल ए के बराबर आएगा या थीटा के बराबर आएगा। क्या की चीज़ क्लियर हो गई? तो इसका और इसका सम 180 होता है या 180 माइनस ए मैं लिख सकता हूँ orthocenter के केस में। तो पहली प्रॉपर्टी तो यह हुई मेरे पास कि अगर orthocenter है ए बी सी, orthocenter का पॉइंट ये मैंने ओ मान लिया, तो मेरे पास क्या होगा, ये वाला एंगल जो होगा ये 180 माइनस ए होगा। क्लियर है, कंफ्यूज नहीं होना है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है orthocenter के केस में, ध्यान से देखते चलो मेरे साथ। आप अगर देखें ये वाला एंगल अगर थीटा है तो ये वाला एंगल थीटा होगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल। ये 90 है, ये 90 है मेरे पास, तो ये दो एंगल इक्वल हो गए, तो इस triangle को और इस triangle को हम क्या कर सकते हैं, सिमिलर प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। अगर ये दोनों triangle सिमिलर हो गए तो आप एक चीज़ ऑब्जर्व करेंगे, जो तीसरा एंगल बचा हुआ है, ये तीसरा एंगल ए, तो ये वाला एंगल भी मेरे पास क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ये वाला एंगल ए है तो ये वाला एंगल भी ए हो जाएगा। Similarly in the similar fashion अगर मैं ये वाले triangle को उठाऊं और ये वाले triangle को उठाऊं, आप कहेंगे सर ये वाला एंगल क्या है मेरे पास, अगर ये वाला एंगल अल्फा है तो ये वाला वर्टिकली अपोजिट एंगल अल्फा, ये 90 90, तो ये दोनों triangle सिमिलर हो जाएंगे ए प्रॉपर्टी से। तो ये वाला एंगल अगर बी है तो ये वाला एंगल भी बी हो जाएगा। ऐसे ही ये वाला triangle और ये वाला triangle, ये दोनों triangle भी क्या हो जाएंगे, सिमिलर प्रूव हो जाएंगे। अगर सिमिलर प्रूव हो गए तो मेरे पास ये वाला एंगल अगर सी है तो ये वाला एंगल भी सी हो जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पे तीनों कोनों का योग इस triangle के अंदर 180 डिग्री होगा, तो twice A plus B plus C, A B C दो दो बार आ रहे हैं, कोने वाले एंगल बड़े वाले triangle में देखूँ 180, तो मेरे पास A plus B plus C का मान कितना होगा, 90 होगा। अगर A plus B plus C का मान मेरे पास 90 है तो मतलब ये A लिया, एक छोड़ा B लिया और एक छोड़ा C लिया, एक छोड़ के एक ले रहा हूँ मैं, एक लिया, दूसरा छोड़ा C, ये छोड़ा ये लिया, ठीक है। या फिर मैं क्या कर लेता, यहाँ पे मैं ये वाला उठा लेता, ये लिया, ये वाला छोड़ा, ये लिया, ये वाला छोड़ा, ये लिया, इनका सम क्या आ रहा है मेरे पास, 90 डिग्री आ रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, याद रखेंगे। यही सेम प्रॉपर्टी अभी मैं orthocenter के केस में करा रहा हूँ आपको, यही सेम प्रॉपर्टी आपका आगे भी कंटिन्यू होगा। जब मैं incenter और circumcenter कराऊंगा उसमें भी ये प्रॉपर्टी कॉमन आती है। दूसरी चीज़ मेरे पास क्या निकल के आएगी, अगर मैं सिमिलैरिटी को यूज करूं, जैसे कि मैंने बताया ये वाला triangle और ये वाला triangle सिमिलर आया था मेरा, तो साइड्स का रेशियो बराबर हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे 90 के सामने देखूंगा, साइड है मेरे पास ए ओ, इस पॉइंट को ओ कर लो, ए ओ डिवाइडेड बाय, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे।
नाइन, इसमें 90 के सामने वाली साइड ये है, इसमें 90 के सामने वाली साइड ये है बी ओ। ये बराबर हो जाएगा मेरे पास यहाँ पे ए के सामने वाली क्या कहते हैं थीटा हो गया, ए के सामने वाली साइड क्या है मेरे पास ओ ई, और यहाँ पे मेरे पास ए के सामने वाली साइड क्या है ओ डी। तो मेरे पास रिलेशनशिप निकल के आएगी ए ओ इंटू में ओ डी, ये बराबर हो जाएगा बी ओ इंटू में ओ ई के। ए ओ इंटू में ओ डी, ए ओ इंटू में ओ डी ये बराबर होगा बी ओ इंटू में ओ ई के। ठीक है, समझ आ रहा है आपको? और साथ ही साथ अगर मैं यही रिलेशनशिप यहाँ पे और इस वाले और इस वाले triangle में फॉलो करवा दूँ, कौन से दो triangle में फॉलो करवा दूँ, इसमें और इसमें, तो मेरे पास क्या चीज़ निकल के आएगी, यहीं से निकल के आएगा मेरे पास यही चीज़ मेरी और बराबर हो जाएगी सी ओ इंटू में ओ एफ के। किसके बराबर हो जाएगी, सी ओ इंटू में ओ एफ के। तो ये एक प्रॉपर्टी होती है, इस पर डायरेक्ट सवाल पूछ लेता है एग्जामिनर, ठीक, orthocenter की। तो मैं इसे दोबारा एक बार रिपीट करता हूँ, मैंने क्या चीज़ बताई आपको। पहले तो मैंने ये कहा कि यहाँ पे ये वाला एंगल अगर ए है तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, ये वाला एंगल मेरा 180 माइनस ए हो जाएगा। फिर मैंने आपको क्या बताया इसके अंदर, मैंने इसके अंदर ये बताया अगर ये वाला एंगल ए है तो ये वाला एंगल ए होगा, ये वाला एंगल बी है तो ये वाला एंगल बी होगा, और मैंने कहा ये वाला एंगल सी है तो ये वाला एंगल मेरे पास सी होगा, और A plus B plus C मेरा क्या होगा, 90 डिग्री होगा। ठीक, उसके बाद मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको ये बताया, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया है, चलो दोबारा लिख देता हूँ, कहीं से भी लिख दो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता क्या मैं मान रहा हूँ। तीसरी चीज़ मैंने आपको बताई कि यहाँ पे मेरे पास क्या है ए ओ, मतलब ये जी पॉइंट लिखा हुआ है यहाँ पे, इसे जी को ओ लिख दो, यहाँ पे गलती है, टाइपिंग एरर है, ये ओ है। तो ए ओ यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी इंटू में ओ डी यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी, ये बराबर होगा किसके, ये बराबर होगा मेरे पास बी ओ और इंटू में ओ ई, और ये बराबर होगा मेरा सी ओ इंटू में ओ ई ओ एफ। ठीक है, क्लियर हो गई ये चीज़। चलें आगे, एक और प्रॉपर्टी होती है, अगर मेरे पास क्या है, ये एक triangle है, इस पे मैंने परपेंडिकुलर डाला, ठीक, ये मैंने क्या करा, एक triangle बनाया, triangle पे एक ऐसे परपेंडिकुलर डाल दिया। इस परपेंडिकुलर पे अगर मैं कोई भी एक रैंडम पॉइंट ले लेता हूँ, इस परपेंडिकुलर पे कोई भी पॉइंट अगर मैं के ले लेता हूँ, तो प्रॉपर्टी क्या कहती है मेरे पास, ये समझेंगे। ये अगर ए बी सी है तो ए बी और यहाँ से मैं के को ज्वाइन कर दूँ, A B square plus B K square, sorry यहाँ पे मैंने के को यहाँ से पॉइंट कर दिया, यहाँ से ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो मेरी प्रॉपर्टी इसमें रिलेशनशिप देती है, ये वाली साइड स्क्वायर प्लस ये वाली side square, A B square plus C K square, ये बराबर होता है मेरे पास ये वाली साइड स्क्वायर प्लस ये वाली साइड स्क्वायर, ये वाली साइड स्क्वायर प्लस ये वाली साइड स्क्वायर। क्लियर हो गया? तो ये याद रख लेंगे, क्वेश्चन आया तो हम कर पाएंगे। पोजीशन ऑफ orthocenter, अगर एक्यूट एंगल triangle की बात करूँ तो orthocenter मेरा कहाँ पड़ता है? आप परपेंडिकुलर डालेंगे, यहाँ पे परपेंडिकुलर डालेंगे तो orthocenter आपका triangle के अंदर ही पड़ता है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ राइट एंगल triangle की, तो यहाँ से अगर सी से परपेंडिकुलर डालूंगा इस वाली साइड पे तो वो बी पॉइंट पे ही आएगा। तो राइट एंगल triangle में orthocenter का पॉइंट यही होता है। ए से परपेंडिकुलर डालोगे बी सी पे तो यहीं पे टकराएगा, तो ये वर्टेक्स पे लाई करता है राइट एंगल triangle में। ऑब्ट्यूस एंगल triangle की बात करूं तो मेरा जो orthocenter का पॉइंट होता है ये आउटसाइड द triangle लाई करता है, और जो सबसे बड़ा एंगल होता है ये है, ये है मेरा 90 प्लस एंगल, ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक है, इसके पास लाई करेगा मेरा orthocenter का पॉइंट, ठीक है। तो मैंने centroid बताया triangle के इनसाइड होगा, orthocenter मेरा triangle के इनसाइड होगा एक्यूट के केस में, राइट एंगल triangle के केस में वर्टेक्स पे होगा जो जहाँ पे 90 डिग्री एंगल बन रहा है, और ऑब्ट्यूस एंगल triangle के केस में triangle से बाहर चला जाएगा और जो सबसे बड़ा एंगल है उसके पास लाई करेगा। सर्कल एंड टेंजेंट, ठीक है, अब सर्कल से रिलेटेड कुछ समझेंगे क्योंकि अब हम इन सर्कल और सर्कम सर्कल के बारे में जानना चाह रहे हैं। सर्कल क्या होता है? मेरा एक वर्थ होता है। सर्कल की एक प्रॉपर्टी होती है कि सर्कल पे अगर कोई भी टेंजेंट डाली जाए, सर्कल पे अगर कोई भी टेंजेंट डाली जाए तो आप देखेंगे वो सेंटर से 90 डिग्री का एंगल बनाती है। यहाँ सेंटर है, सेंटर से अगर इस पर डाला मैंने जहाँ पे टच कर रही है टेंजेंट, टेंजेंट क्या होती है? स्पर्श रेखा जो सर्कल को एक पॉइंट पे टच करे, तो ये एंगल जो मेरा होता है ये 90 डिग्री का होता है। क्या ये पार्ट क्लियर हो गया? ठीक है, तो सर्कल में मैंने कोई भी अगर एक टेंजेंट डाली तो वो 90 डिग्री का एंगल बनाएगी। अब देखो यहीं पे देखना ध्यान से, मैं इसी पॉइंट से एक और टेंजेंट डाल सकता हूँ सर्कल पे, डाल सकता हूँ, ठीक है, वो कुछ ऐसी जा रही होगी। तो एक एक्सटर्नल पॉइंट से एक सर्कल पे कितनी टेंजेंट डाल पाया? एक ये रही, एक ये रही, इसके अलावा दो टेंजेंट से ज़्यादा नहीं डाल सकते हम। तो ये मेरा पी पॉइंट है अगर, तो मैं कहूँगा ये पी पॉइंट है, ये इसे पॉइंट को ए मान लेता हूँ, इसे बी मान लेता हूँ। इस बी पॉइंट पे भी टच कर रही है तो मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे भी परपेंडिकुलर बना रही होगी। अगर यहाँ पे भी परपेंडिकुलर ही बना रही है तो ये वाली दूरी अगर मेरे पास रेडियस है तो ये वाली दूरी भी मेरे पास क्या होगी, रेडियस होगी। ये इस पेन से विजिबल नहीं है तो मैं सही कर लेता हूँ, मैं कहूँगा ठीक है। अगर मैं इस वाली लाइन को ज्वाइन कर दूँ, मैं क्या करूँ, इस वाली लाइन को ज्वाइन कर दूँ ऐसे, तो आप दो triangle को ऑब्जर्व करेंगे, ये मेरे पास पी बी ओ triangle है और ये पी ए बी triangle है, ये 90 डिग्री, ये रेडियस रेडियस, ये वाली साइड क्या हो गई, कॉमन हो गई। तो दोनों triangle ये वाला और ये वाला क्या आ जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट। मैंने कहा P B O triangle congruent हो जाता है पी ए ओ triangle के, और अगर दोनों triangle कॉन्ग्रुएंट हो गए तो इनके कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी। कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स इक्वल हो जाएंगी तो इसका मतलब क्या है, मैं नेक्स्ट पेज पे आपको बताता हूँ। मतलब कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स और एंगल्स इक्वल हो जाएंगे, इसका मतलब क्या है, अगर ये वाला एंगल अल्फा है तो ये अल्फा निकल के आएगा, ये वाला डेल बीटा है तो ये वाला एंगल बीटा निकल के आएगा, ये वाली लेंथ अगर एल है तो मेरे पास ये वाली लेंथ एल निकल के आएगी। तो हम कहते हैं एक एक्सटर्नल पॉइंट से, देखिए कुछ चीज़ें तो मुझे दिखी गई यहाँ पे, एक जो जानने वाली चीज़ है वो सबसे मेजर जो है वो ये है कि अगर एक्सटर्नल पॉइंट से एक सर्कल पे क्या करी जाए, दो टेंजेंट डाली जाए, तो मेरे पास दोनों की लेंथ क्या होती है, बराबर होती है। ये प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा याद रखेंगे। और ये बाकी सारी प्रॉपर्टी जो इस फिगर में बताई ये सारे की सारी ही हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंटर इंपॉर्टेंट रहती हैं, ठीक है। इस सर्कल में तो बहुत बार यूज होंगी। तो ये मैंने आपको बता दिया जो जो यहाँ पे है। और आप ये भी देख सकते हैं कि भैया ये वाला एंगल और ये वाला एंगल का सम क्या होगा इस क्वाड्रिलेटरल में, 180 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि इसका और इसका सम 90 है, वो सॉरी ये 90 90 है, तो इसका एंगल का और इस एंगल का सम क्या होगा, 180 डिग्री होगा। अब मेरे पास आता है सर्कल इनसाइड अ triangle, एक triangle के अंदर सर्कल। एक छोटी सी प्रॉपर्टी ये कहती है कि अगर कोई भी triangle हो मेरे अंदर, उसके अंदर मैं एक सर्कल डाल सकता हूँ, चाहे कैसा भी triangle हो उसके अंदर एक सर्कल ऐसा डाला जा सकता है जो तीनों वर्टिसेस को टच करे। अगर इसे आप दूसरे तरीके से देखना चाहें तो दूसरे तरीके से भी दिखा सकता हूँ मैं आपको। मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे पास अगर एक सर्कल है, ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, एक सर्कल लिया मैंने, एक triangle में ऐसा बना सकता हूँ जो तीनों साइड्स को टच, सर्कल को तीन, मतलब triangle की तीनों साइड सर्कल को टच करती हुई जाए। क्या ये मैं कह सकता हूँ, ऐसा कोई भी मैं फिगर बना सकता हूँ अगर मेरे पास कभी भी हो, ठीक है। एक सर्कल दे दिया, उसके चारों तरफ मैंने एक triangle बना दिया, मतलब सर्कल क्या हो गया, triangle के अंदर आ गया। ऐसे कोई भी triangle हो मेरे पास, उसके अंदर मैं क्या कर सकता हूँ, एक सर्कल डाल सकता हूँ। अब ये सर्कल कैसे डलेगा वो देख लो, ये हमारा कंसेप्ट आएगा incenter वाला। अगर मैं क्या करूँ, इस triangle का, मैं दोबारा triangle एक बनाता हूँ अच्छा सा, मैंने क्या करा, एक triangle बनाया, इसका मैं एंग, एंगल बाइसेक्टर बना दूँ। आ, चलो मैंने क्या करा, इसका एंगल बाइसेक्टर बनाया। एंगल बाइसेक्टर का काम क्या होता है, इस एंगल को दो भाग में बांटा। ऐसे ही मैंने इसका एंगल बाइसेक्टर बना दिया, इसका दो भाग में बांटना। तो ऐसे ही अगर मैं बात करूँ, इससे ज्वाइन करूंगा ना मैं इस पॉइंट को, अगर मैं इसको इससे ज्वाइन करके जाऊंगा तो ऑटोमेटिकली ये क्या होगा, ये इसका भी एंगल बाइसेक्टर ही होगा। और जहां पे ये एंगल बाइसेक्टर टकराते हैं इसे हम बोलते हैं incenter. और ये वो पॉइंट है जिसे सेंटर मान के मैं यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ कर सकता हूँ जो तीनों साइड्स को टच करता हुआ जाएगा, ठीक है। अब देखो ये सर्कल जो टच कर रहा है, ध्यान रखना जहां से ये लाइन जा रही है, जरूरी नहीं है वहां पे जाए, सर्कल मेरा कुछ ऐसा बन सकता है ये, ठीक है। तो यहाँ पे ये यहाँ से लेके यहाँ तक परपेंडिकुलर, यहाँ से लेके यहाँ तक परपेंडिकुलर, यहाँ से लेके यहाँ तक परपेंडिकुलर, ये रेडियस होगा, ठीक है। ये वाली लाइन और ये रेडियस वाला पॉइंट अलग चीज़ है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी होती है, इस पॉइंट को हम बोलते हैं अंतःकेंद्र या फिर incenter. तो ये चीज़ तो अभी हम आएंगे इस पर दोबारा से, बाकी हम इससे रिलेटेड थोड़ी सी चीज़ें और जानते हैं। जैसे कि मेरे पास ये triangle दे ही रखा है, एक triangle है ए बी सी, उसके अंदर मैंने कोई सर्कल डाल दिया। आप कहेंगे सर ए से ये एक्सटर्नल पॉइंट है, इस पर दो टेंजेंट जा रही है यहाँ तक, ये डी ई एफ अगर मैं मान लूँ तो ए से एक टेंजेंट जा रही है ए एफ और ए ई, तो इनकी लेंथ क्या होगी, बराबर होगी। ऐसे ही बी से जा रही हैं तो इसकी लेंथ और इसकी लेंथ बराबर होगी, और इसकी लेंथ और इसकी लेंथ बराबर होगी। ये प्रॉपर्टी याद रखना है, इस पर क्वेश्चन डायरेक्टली आ जाता है, ठीक है। इन तीनों का सम कर दूंगा तो पेरीमीटर आएगा मेरे पास twice A plus B plus C, और सेमी पेरीमीटर आएगा A plus B plus C by two, that is A plus B plus C, ठीक है। तो ये इस पर डायरेक्ट क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में, ये प्रॉपर्टी हम याद रखेंगे। एरिया ऑफ अ triangle, अगर मैं इसके एरिया की बात करूं तो एरिया क्या आ जाएगा मेरे पास? अगर एक triangle है उसके अंदर एक सर, ये किस तरीके से मैंने सर्कल डाल दिया और यहाँ पे मेरे पास क्या है, ये इसका रेडियस है, तो एरिया होता है मेरा, एरिया का फॉर्मूला होता है इन रेडियस इनटू में सेमी पेरीमीटर। इन रेडियस क्या होता है, इन रेडियस इनटू में सेमी पेरीमीटर। ये प्रूफ बड़े आसानी से किया जा सकता है। अगर मैं इसमें क्या करूं, कुछ लाइंस ड्रॉ कर लूं, मैं यहाँ पे ये लाइन बना दूं, ये लाइन बना दूं और यहाँ पे ये लाइन बना दूं, तो मेरे पास ये क्या होगा, तीन ट्राइंगल्स में स्प्लिट हो जाएगा, तीन ट्राइंगल्स में स्प्लिट हो जाएगा। इसका एरिया प्लस इसका एरिया और इसका एरिया सम करूंगा। ये मेरे पास मान लो ए है, ये बी है और ये सी है, ये मेरे पास आर है, ये आर है और ये भी आर है। इन तीनों triangle का एरिया का सम करूंगा तो मेरे पास ये वाला रिजल्ट निकल के आता है, ठीक है। सेमी पेरीमीटर क्या है, A plus B plus C by two, ठीक। तो यही चीज़ मैं आपको यहाँ पे भी दिखा रहा हूँ, एक एक चीज़ मैं लिखूंगा तो बहुत लंबा चला जाएगा। तो मैंने कहा ये आपको यहाँ पे दिखेगा, तो मेरे पास जो एरिया ऑफ अ triangle निकल के आया वो यहाँ पे निकल के आया R dot S, area of triangle ABC, बड़े वाले triangle का एरिया। और ये मेरे पास जो छोटे छोटे triangle बने तीन, एक triangle ये है, अगर मैं एक triangle ये वाला लूँ, ये triangle, और एक triangle मैंने लिया से ये वाला triangle, और एक मैंने triangle लिया से ये वाला triangle.
इन तीनों triangle का जो एरिया का रेशियो होता है वो इनके साइड के रेशियो के बराबर होता है, ठीक है। तो ये वाले triangle का एरिया मतलब area of triangle B I C, B I C मतलब ये अगर incenter का पॉइंट है तो बी आई सी का triangle का एरिया इस साइड के प्रोपोर्शनल होगा A ratio. Area of triangle A I C, A I C अगर मैं निकालूंगा तो ये बी रेशियो, और area of triangle B I A ये होगा सी रेशियो। ये चीज़ आपको याद रखनी है। चलेंगे आगे। अगर मेरे पास कोई एक right angle triangle दे रखा हो, ठीक है, तो मेरे पास right angle triangle के अंदर क्या होता है, एरिया ऑफ triangle तो मैंने आर डॉट एस बताया ही है। right angle triangle के अंदर जो मेरा इन रेडियस का मान निकल के आता है ये बराबर आता है मेरे पास, एक बेस, ये वाली साइड को बेस मानेंगे, ये वाली साइड को हम परपेंडिकुलर मानेंगे और ये वाली साइड को हाइपोटेनियस मानेंगे, तो ये होता है P plus B minus H divided by two, perpendicular plus base minus hypotenuse divided by two. Proof तो यहाँ पे लिखा हुआ ही है, आप यहाँ से देख ही सकते हैं। इस फिगर को ध्यान से विजुअलाइज करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो डायरेक्टली हम इन रेडियस निकाल सकते हैं। और right angle triangle में ही मेरे पास एक और प्रॉपर्टी निकल के आती है, एरिया मेरा बराबर होता है सेमी पेरीमीटर इंटू में सेमी पेरीमीटर माइनस हाइपोटेनियस, ठीक है। तो ये तो ज़्यादा काम नहीं पड़ता, इस पर तो क्वेश्चन मुझे नहीं लगता एग्जाम में कभी पूछा भी गया है, एक आधी बार आया तो बात अलग है, बाकी ये याद रख लेना। In radius of a right angle triangle is this. अब हम incenter की बात करते हैं। incenter को कैसे पता लगाएं, मैंने जैसे कि आपको अभी बताया कि अगर मैं एंगल बाइसेक्टर्स ड्रॉ कर दूं एक triangle के, क्या करूं, एंगल बाइसेक्टर्स ड्रॉ कर दूं, ठीक है। ये प्रूफ वगैरह डिटेल्ड कोर्स में सब कराया होता है कि क्यों एंगल बाइसेक्टर को ड्रॉ करके जो पॉइंट आता है वो incenter का पॉइंट होता है। अगर मैंने क्या करा, ये एंगल बाइसेक्टर्स ड्रॉ करे तो मैं कहूँगा ये वाला एंगल अगर ए है तो ये वाला एंगल भी ए होगा, ये एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करे ये बी है तो ये भी बी होगा, और ये एंगल बाइसेक्टर इसका बनाया तो सी है तो ये भी सी होगा। तो जहाँ पे टकराएंगे ये मेरा incenter कहलाएगा। आप अगेन देखें यहाँ पे two A two C two B, सभी कोनों का योग triangle ए बी सी का क्या हो जाएगा मेरे पास, twice A plus B plus C, ये तो 180 डिग्री हो गया। अगर ये मेरे पास 180 डिग्री आया तो A plus B plus C कितना हो गया, क्या ये 90 डिग्री हो गया, 90 डिग्री हो गया। अगर मैं A plus B plus C को यहाँ पे ढूंढता हूँ तो मेरे पास क्या आएगा, ये A है, एक छोड़ा ये C है, एक छोड़ा ये B है, एक छोड़ के एक एंगल पकड़ते चले जाओ, सब 90। यही मैंने orthocenter में भी बताया है। यहाँ पे फिर मेरे पास क्या है, A है, एक छोड़ा ये पकड़ा, एक छोड़ा, हम्म, ये कैसे हुआ, पहले मैंने गलत पकड़ लिया था क्या, अच्छा ये B वाला यहाँ पे आना था, एक छोड़ा ये पकड़ा, तो इनका सम क्या आएगा मेरे पास, एक छोड़ के एक छोड़ के एक एंगल को पकड़ते हैं तो 90 डिग्री मेरे पास निकल के आता है। क्या इतना पार्ट सबको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया, पहली प्रॉपर्टी हो गई मेरे पास, ठीक है। अब मैंने कहा A plus B plus C तो मेरे पास 90 डिग्री के है, ये B प्लस सी है तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा मेरे पास, क्या B प्लस सी मेरा 90 माइनस ए के बराबर है, तो एंगल बी प्लस सी, ये वाला एंगल मेरे पास 90 माइनस ए हो जाएगा, और 90 माइनस ए अगर ये हो गया तो बी प्लस सी यहाँ से मैंने निकाला B plus C equals to 90। मैंने क्या लिख दिया ये, सॉरी गलत लिख रहा हूँ यहाँ पे। ये वाला एंगल होगा मेरे पास इस triangle के अंदर 180 माइनस बी प्लस सी, और बी प्लस सी मेरे पास क्या है, 90 माइनस ए है, तो 180 माइनस 90 माइनस ए, तो ये हो जाएगा मेरे पास 90 plus A, 90 plus A, angle A क्या है, angle A by two, capital A by two. एक प्रॉपर्टी ये होती है। तो मैंने कहा अगर मेरे पास एक triangle दे रखा है, ये इसका incenter का पॉइंट है, ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो एंगल बी आई सी किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा 90 प्लस ए बाई टू के। बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, क्या ये प्रॉपर्टी याद रह जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास क्या है, ये दोनों प्रॉपर्टी मैं बता चुका हूँ आपको, ठीक है, ये वाली भी लिखवा दी। एंगल बाइसेक्टर theoram आ गई है। चलो एंगल बाइसेक्टर theoram से पहले एक और प्रॉपर्टी सीख लेते हैं। मेरे पास ये triangle है ए बी सी, क्या है, एक triangle है ए बी सी, ठीक है, इसका incenter का पॉइंट कुछ रहा होगा ये। ये मेरे पास क्या है, अगर ये मेरे पास एंगल ए है तो मुझे पता है ये वाला एंगल होगा 90 प्लस ए बाई टू, ये मैं पढ़ चुका हूँ। अगर मैं इसमें थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन कर लूँ, मैं इस ए बी लाइन को थोड़ा आगे बढ़ा दूँ, मैं इस ए सी लाइन को थोड़ा आगे बढ़ा दूँ, ठीक है, और मैं एक यहाँ पे कोई एक्सटर्नल पॉइंट होगा, एक ऐसा सर्कल बनाऊँ जो क्या करे, जो इसे इस साइड को और इस साइड को टच करता हुआ जाए, ठीक है। या तो मैं ऐसा सर्कल बना सकता हूँ, वरना मैं ये कह सकता हूँ चलो एक काम करते हैं, ये इंटरनल एंगल बाइसेक्टर्स है मेरे पास, ये वाले एंगल का एक्सटीरियर जो एंगल है इसका एंगल बाइसेक्टर बना लेता हूँ। मैंने क्या करा, इस एक्सटीरियर एंगल का एंगल बाइसेक्टर बनाया, ये कुछ ऐसे। तो मेरे पास क्या होगा, एक पॉइंट पे जाके मिलेंगे, दैट इज इस पॉइंट को मान लेता हूँ मैं ए। आप देखेंगे यहाँ पे ये एंगल बाइसेक्टर है, ये एंगल बाइसेक्टर है, ये दोनों बराबर थे, तो इसे मैं अगर फिलहाल ए रख लूँ, ये ए होगा, ये बी रख लूँ तो ये बी होगा। ऐसे ही मैं इस पॉइंट को अगर सी मान लूँ तो ये सी होगा, एंगल बाइसेक्टर बनाया, ये डी मान लूँ तो ये डी होगा। आप देखेंगे twice A plus twice D एक लाइन है, तो ट्वाइस ए प्लस डी मेरे पास कितना हो गया 180, और ए प्लस डी मेरे पास होता है 90, तो ये वाला एंगल मेरे पास 90 निकल के आता है। सिमिलरली यहाँ पे बी प्लस सी ये 90 निकल के आएगा। आप देखेंगे 90 प्लस ए बाई टू है, तो ये 90 है, ये 90 है। मैं कौन सी बड़ी फिगर की बात कर रहा हूँ, अगर मैं इस बड़ी फिगर को देखूँ तो ये क्वाड्रिलेटरल बन गया, तो इन चारों का सम 180 होगा। तो सोल्व करके अगर मैं निकालता हूँ तो ये वाला एंगल जो मेरे पास निकल के आएगा, ये वाला एंगल निकल के आएगा 90 माइनस ए बाई टू।
तो एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर्स जहाँ पे जाके टकराएं एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो इस जो ये एंगल होता है, जो एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर जहाँ पे टकरा रहे हैं, अगर उसका एंगल मैं निकालूं तो ये होता है 90 माइनस ए बाई टू। ये है, ये 90 प्लस ए बाई टू है इंटरनल एंगल बाइसेक्टर वाला एंगल, ये है मेरे पास एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर वाला एंगल। क्लियर हो गया ये वाला पार्ट। आगे बढ़ता हूँ, इसी के अंदर ही थोड़ा और देख लो जब इतना कर ही रहे हैं, ठीक। अगर मैं बात करूं, मैं इसके अंदर ये incenter है, incenter को सेंटर मान के मैं एक सर्कल ड्रॉ कर सकता हूं इसके अंदर ऐसा, तो इसे हम बोलते हैं इन सर्कल। क्या बोलते हैं इसे? हम बोलते हैं इन सर्कल अतः त्रिज्या अतःवर्त। और अगर मैं इसे सेंटर मान के एक सर्कल बनाऊं तो इसे सेंटर मान के भी एक सर्कल बनाया जा सकता है। इसे सेंटर मान के अगर मैं कोई सर्कल ड्रॉ करूंगा तो वो कुछ ऐसा बनेगा। इसे हम बोलते हैं एक्स सर्कल। क्या बोलते हैं इसे हम? एक्स सर्कल। और अगर ये एक्स सर्कल हो तो यहाँ से लेके अगर यहाँ तक मैं डालूं तो ये होगा एक्स रेडियस। इसे हम क्या बोलेंगे? इसकी त्रिज्या को एक्स रेडियस, इसकी त्रिज्या को हम बोलते हैं इन रेडियस। क्या ये पार्ट क्लियर हो गया? एक्स रेडियस का मान क्या होता है? एक्स रेडियस मेरा बराबर होता है एरिया ऑफ triangle, जो बड़े वाला triangle है ए बी सी, बड़े वाला जो triangle है A B C divided by semi perimeter of triangle A B C minus जिस साइड पे ये एक्स रेडियस टच कर रहा है triangle की, इस वाली साइड को टच कर रहा है ना, तो ए के सामने वाली साइड है बी सी, तो ये होगा मेरे पास माइनस बी सी। ये मेरे पास एक्स रेडियस का मान होता है। क्या याद रह जाएगा? बस इतनी प्रॉपर्टी याद रखने की जरूरत है, बाकी और भी एक दो चीज़ें आती हैं इसमें। अगर मैं दिखाऊं यहाँ पे आपको, एक सेकंड मैंने डाला हुआ है, उसके बाद वापस आएंगे, ये सारी चीज़ें दोबारा करा रहा हूँ मैं। तो मेरे पास ये मैंने चीज़ें आपको बताई कि ये होता है एक्स रेडियस और नॉर्मल triangle, ये ए एक्स रेडियस की वैल्यू होती है। और अगर x radius ratio in radius निकालूं मैं तो इसका फॉर्मूला डायरेक्टली अगर आप ड्राइव करते हैं तो मेरे पास अगर ये वाली साइड ए है, ठीक है, ए साइड पे टच कर रहा है मेरा एक्स रेडियस एक्स सर्कल, तो मेरे पास जो x radius ratio in radius होता है, एक्स रेडियस होता है A plus B plus C, मतलब पेरीमीटर ऑफ ये वाला triangle, ये रेशियो जो मेरे पास इन रेडियस होता है, ठीक है, वो होता है मेरे पास C plus B minus A, मतलब इन दोनों साइड्स का सम माइनस में ए वाला। याद रखना, याद रखो, वरना एग्जाम टाइम में बेसिक से भी आप ये प्रूव कर सकते हो, तो इसे छोड़ भी सकते हैं अभी के लिए। चलूँ आगे मैं। हाँ, angle bisector theorem. Angle bisector theorem क्या कहती है? अगर मेरे पास क्या हो, एक triangle दे रखा हो ए बी सी, इसमें मैंने क्या करा, एक एंगल बाइसेक्टर बना लिया। क्या करा मैंने, एक एंगल बाइसेक्टर बना दिया एंगल ए का, कोई से भी एंगल का बना सकते हो, आपकी मर्जी है। तो मैंने इसका क्या बनाया, एंगल बाइसेक्टर बनाया और मैंने कहा ये पॉइंट है डी। तो एंगल बाइसेक्टर theoram क्या कहती है, ये कहती है, यहाँ से मैंने एंगल बाइसेक्टर बनाया तो ए से, ए से कौन सी दो साइड जा रही है, ए डी और ए सी, ए बी और ए सी। ए से गई एक साइड ए बी और ए से ही एक साइड गई ए सी, ये किसके बराबर होगा। अब यहाँ से मैं ए से एंगल बाइसेक्टर बना रहा हूँ जो ए बी सी को कट रहा है एट पॉइंट डी, तो यहाँ पे डी से लेके ये डी पे कट कर रहा है ना, यहाँ से पहले मैं ए बी लिया था, ए सी लिया था, अब ए को रिप्लेस कर देंगे जो एंगल बाइसेक्टर बी सी को कट कर रहा है डी पे, तो डी और ये था बी, तो एज इट इज बी, यहाँ पे मेरे पास डी और यहाँ पे है सी। ये मेरी एंगल बाइसेक्टर theoram है। इस पे इतने भर भर के सवाल एग्जाम में पूछता है ना एसएससी में, भर भर के, तो इसे याद रखेंगे। अब ये तो हो गया मेरा internal angle bisector theorem. Internal, internal में क्या था, हम इंटरनल एंगल को बाइसेक्ट करवा रहे थे, ठीक है। मेरे पास एक एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर theoram भी होती है। एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर theoram क्या कहती है कि अगर मेरे पास triangle क्या दे रखा है, यहीं पे समझो, मेरे पास ये triangle दे रखा है ए बी और सी, ठीक है, ये triangle ए बी सी दे रखा है मुझे। इसमें मैंने क्या करा, ए का एक्सटर्नल एंगल, अभी पहले पिछले केस में क्या कर रहा था मैं, इंटरनल एंगल बाइसेक्टर बना के प्रॉपर्टी को प्रूव कर रहा था, ये डी मान के मैं कह रहा था A B by A C बराबर होगा B D by D C के, ठीक है। अगर मैं एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर की बात करता हूं तो उसमें क्या होता है, मैं ए का एक्सटर्नल एंगल बनाया, ये इसका एक्सटर्नल एंगल हुआ, इसका एंगल बाइसेक्टर बनाया, तो ये अगर मैं खींचूंगा तो यहाँ पे कुछ जाएगा, और ये क्या करेगा, बी सी लाइन को अगर मैं एक्सटेंड करूंगा तो डी पॉइंट पे यहाँ पे कट कर रहा है। तो इस पर्टिकुलर केस में भी मेरी theoreom बदलेगी नहीं। मैं किस एंगल का एंगल बाइसेक्टर बना रहा हूँ, एंगल ए का, तो ए, ए से दो साइड जा रही है triangle की, ए बी और ए सी, ठीक है। ये बी सी को कहाँ पे जाके टकराया, डी पॉइंट पे, तो डी, ठीक है। यहाँ पे क्या था बी और यहाँ पे क्या था सी। मेरी प्रॉपर्टी अभी भी मेंटेन रहती है, ठीक है। तो ए बी और नीचे अगर आप ए सी ले जाओ, ए बी बाई ए सी बराबर हो जाएगा D B by D C के। ये घुमा के लिख रखा है बस, और कुछ नहीं। एक और बहुत महत्वपूर्ण प्रॉपर्टी जिस पे सवाल बनाया जा सकता है, अगर मेरे पास क्या हो, एक triangle दे रखा है ए बी सी, इसमें मैं क्या करूं, अगर एक एंगल बाइसेक्टर लाइन खींच दूं, मैंने क्या करा, इसके अंदर एक लाइन खींची एंगल बाइसेक्टर। एंगल बाइसेक्टर क्या करेगी, ये एंगल और ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, ठीक है। मान लो ये डी पॉइंट पे यहाँ पे जाके कट कर रही है, तो यहाँ पे incenter क्या करेगा, एंगल बाइसेक्टर वाली लाइन पर कट करेगा। तो प्रॉपर्टी क्या कहती है मेरे पास, अगर मैं नामकरण कर दूं इसका, देखो सामने वाली साइड इसके क्या है, ये ए है, ये मेरे पास क्या है, इसे सी मान लेता हूँ, इसे बी मान लेता हूँ। तो प्रॉपर्टी क्या कहती है, A I ratio I D, A से मैंने एंगल बाइसेक्टर डाला था तो ए से incenter तक की दूरी डिवाइडेड बाय incenter से जहाँ पे एंगल बाइसेक्टर मेरा सामने वाली साइड को काट रहा है, ये इसके बराबर होगा। ए से एंगल बाइसेक्टर बनाया तो ए के बराबर में दो साइड जा रही है मेरे पास, एक सी और एक बी, तो सी प्लस बी और डिवाइडेड बाय बची हुई साइड क्या है, ए। ये मेरा रिजल्ट निकल के आता है। तो ये मैंने ए से बनाया। ऐसे ही अगर मैं यहाँ से बना देता कुछ तो मैं कहता B I ratio I D किसके बराबर होगा, A plus C divided by B के। और ऐसे इधर खींच देता मैं लाइन तो मैं कहता C I ratio I F किसके बराबर हो जाता मेरा, ये बराबर हो जाता A plus B divided by C के। क्या ये याद रह जाएगा? ये सारा लिखा हुआ है। एक प्रॉपर्टी अपनी ये होती है। अब यहाँ पे क्या है हमारे पास, ये सब मैंने बता दिया है आपको। अगर इक्विलेटरल triangle हो जाए हमारे पास तो इक्विलेटरल triangle के केस में क्या होगा, ये तीनों साइड मेरी बराबर हो जाती हैं, ये तीनों साइड क्या हो जाती है मेरी बराबर हो जाती है। और अगर मेरी तीनों साइड बराबर हो जाए तो मेरे पास आप रिलेशनशिप निकाल सकते हैं। आप कहेंगे कि यहाँ पे मेरे पास क्या होगा, इक्विलेटरल triangle अगर दे रखा है तो एक्स रेडियस, ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले कराया था, इसी में आगे एक्सटेंड कर लो आप ये वाला पार्ट। एक्स रेडियस हो जाएगा area of triangle divided by S minus S side यही होगी। अच्छा, किसी भी साइड पे निकालूं, अगर मैं एक्स रेडियस यहाँ पे खींच के यहाँ पे निकालता तो इस पर्टिकुलर केस में भी इक्विलेटरल triangle केस में साइड ये ए ही है, तो एक्स रेडियस मेरे सारे के सारे क्या होते हैं, बराबर होते हैं। नॉर्मल केस में three different kind of x radius निकल के आते, लेकिन यहाँ पे तीनों के तीनों एक्स रेडियस की वैल्यू क्या हो जाती है, इक्विलेटरल triangle केस में बराबर हो जाती है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे x radius ratio in radius निकालूं इक्विलेटरल triangle के केस में, तो ये रेशियो मेरे पास आता है, ये उल्टा लिख दिया यहाँ पे, ये वन रेशियो थ्री नहीं होगा, थ्री रेशियो वन होगा, इसे सही कर लेंगे। Area of triangle A B C divided by S, उल्टा लिखा है, x radius ratio in radius होगा मेरे पास three ratio one, R E X ratio, ठीक है। तो ये वन रेशियो थ्री नहीं है, बस यहाँ पे गलती है हल्की सी, ये आएगा थ्री रेशियो, क्योंकि ए बी और सी सारे आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। एक इंपॉर्टेंट और रिजल्ट है incenter से रिलेटेड, मैं रिजल्ट बताता हूँ, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में मिलेगा तो आप कर पाएंगे। मेरे पास एक triangle हो क्या, ये मेरे पास है triangle ए बी सी, ठीक है। मैंने क्या करा, इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर डाल दिया।
क्या डाल दिया, एक परपेंडिकुलर डाल दिया और इसका एक एंगल बाइसेक्टर बनाया। एंगल बाइसेक्टर मतलब, या फिर ये कहूँ कि यहाँ पे कहीं एक incenter है, एक लाइन बनाई जो incenter से पास होती हुई जा रही है, या तो एंगल बाइसेक्टर देगा या फिर लाइन देगा जो incenter से पास होती हुई जा रही है, कुछ भी दे दे। तो मेरे पास जो ये वाला एंगल होता है ना थीटा, ये किसके बराबर होता है, ये इन दोनों एंगल्स के थीटा बराबर होता है हाफ इंटू में जो ये दो एंगल्स है सामने वाली साइड, इनके डिफरेंस के, बड़े में से छोटे को घटाना है हमें बस, ठीक है। ये रिलेशनशिप आपको याद रखनी होगी, इस पर काफ़ी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं। incenter कहाँ लाई करेगा, आपको सीधी सी बात है भैया, triangle के अंदर ही तो आप सर्कल बना रहे हो। अगर triangle के अंदर सर्कल बना रहे हो तो सेंटर तो सर्कल का इस triangle के अंदर ही पड़ने वाला है, तो incenter क्या होगा, इनसाइड ही रहेगा, कोई भी triangle हो, चाहे मेरा right angled triangle हो चाहे मेरा ऑब्ट्यूस एंगल triangle हो, incenter मेरा यहीं पे रहेगा। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? चलें आगे। अब आता है circumcenter. पाँच मिनट का ब्रेक लेते हैं, उसके बाद हम आगे कंटिन्यू करेंगे।
अगर हम बात करते हैं circumcenter की, परिकेंद्र की, तो ये क्या होता है, अगर मेरे पास कोई भी triangle दे रखा है तो कहते हैं कि एक, अगर मैं क्या करूं, इसके एंगल बाइसेक्टर्स, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स बनाऊं। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स का मतलब साइड्स क्या है मेरे पास, ये ए है, ये बी है और ये सी। इसका मिड पॉइंट ले लिया मैंने, ठीक है, इसे मैंने मान लिया डी। ए सी का मिड पॉइंट ले लिया ई और इसका मिड पॉइंट ले लिया मैंने, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसके परपेंडिकुलर एक लाइन खींचूंगा। परपेंडिकुलर मतलब जो इसे यहाँ पे 90 डिग्री पे, अब ये लाइन कहीं भी जा सकती है, ये ऐसे पास करेगा तो ये ऐसे जाएगा, ये ज़रूरी नहीं है ऐसे पास हो, ठीक है। ऐसे मैंने क्या करा, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे 90 डिग्री होनी चाहिए, तो कुछ इस तरह से लाइन जाएगी। और इस पर मैंने क्या करा, इसका मिड पॉइंट था, यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन खींचूंगा मैं, तो ऑब्वियसली वो इसके मिड पॉइंट से पास होती हुई जाएगी। तो जहाँ पे ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स टकरा जाएं, जहाँ पे ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स टकराएंगे, ये पॉइंट कहलाता है मेरा circumcenter. circumcenter को आप सी की जगह किसी और पॉइंट से भी नाम दे सकते हैं। चलो मैंने के नाम से मैं circumcenter को पुकार रहा हूँ। ये एक ऐसा पॉइंट होगा जहाँ से अगर मैं एक सर्कल ड्रॉ करूँ तो वो तीनों वर्टिसेस को टच करता हुआ जाएगा। कहने का मतलब ये है कि अगर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स एक triangle के अगर हम बनाते हैं तो मेरे पास जो पॉइंट जहाँ पे वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर टकराएंगे वो एक ऐसा पॉइंट होगा जहाँ से अगर मैं एक ऐसा सर्कल ड्रॉ कर सकता हूँ जो तीनों वर्टिसेस को टच करता हुआ जाए। तो यहाँ से अगर मैं इसे मिला दूँ, यहाँ से ये मिला दूँ और यहाँ से अगर मैं ये मिला दूँ, तो ये तीनों चीज़ें क्या होंगी, मेरी रेडियस कहलाएंगी। क्या ये पार्ट क्लियर है? ये एक प्रॉपर्टी होती है। इसी तरीके से आप इसे ये भी देख सकते हैं कि कोई भी सर्कल है मेरे अंदर, इसके अंदर मैं triangle डाल दूं, इसका सर्कल का कुछ सेंटर होगा, वही जो triangle इस सर्कल के अंदर डाला जा सकता है उसका circumcenter का पॉइंट मेरा ये होगा। क्या ये पार्ट क्लियर है? तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स जहाँ टकराएं वो होता है मेरा circumcenter का पॉइंट, और circumcenter से सारी वर्टिसेस इक्वल दूरी पे होती हैं। आगे बढ़ते हैं अब हम फाइंडिंग पॉइंट ऑफ circumcenter, ये मैंने आपको अभी बताया ऑलरेडी, ठीक है। circumcenter अगर मैंने निकाल लिया, एक triangle का चारों तरफ सर्कल बना लिया, तो आप कहेंगे सर यहाँ से अगर मैं इस वर्टेक्स को जोड़ दूँ, यहाँ से इसे जोड़ दूँ और यहाँ से इसे जोड़ दूँ, तो ये मेरे सारे क्या होंगे, रेडियस होंगे। ये भी रेडियस होगा, ये भी रेडियस होगा और ये भी रेडियस होगा। तो मेरे पास ये इक्विलेटरल triangle बनेगा ना, ये वाला भी इक्विलेटरल triangle, ये भी इक्विलेटरल triangle और ये भी इक्विलेटरल triangle. अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल्स बनेंगे तो आप फटाफट से बताओ मेरे पास क्या होगा। अगर ये वाला एंगल ए मान लूँ तो ये वाला एंगल भी ए होगा इस triangle के अंदर। ये दोनों रेडियस रेडियस है तो ये बी होगा तो ये भी बी होगा, और ये सी होगा तो मेरे पास ये भी।
ठीक, तो अगर मैं पूरे triangle को देखूं, इसे नाम दे दूं मैं अगर ए बी सी, तो तीनों कोनों का योग A plus B plus C क्या होगा, twice of A plus B plus C. ये ए बी सी छोटे वाले एंगल तीन बार आ रहे हैं, ये 180 के बराबर, और A plus B plus C again मेरा 90 आ गया, जो कि चीज़ मैंने आपको incenter और orthocenter के केस में भी बताई। अब फिर से आप देखो, ए लिया एक छोड़ा, सी लिया एक छोड़ा, बी लिया, ठीक है, ए बी सी एक छोड़ के एक एंगल। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे ले लूँ तो मेरे पास ये सी लिया, एक छोड़ा, बी लिया और एक छोड़ा ए लिया, इन सब का सम क्या आया, 90 डिग्री आया। अगर ये मेरा बी है, ये बी है, ये वाला एंगल क्या होगा फटाफट से बताएंगे, ये होगा मेरे पास 180 माइनस टू बी, यही आएगा। अच्छा, 180 माइनस टू बी, B angle किसके बराबर है मेरे पास, ये तो बराबर है 90 माइनस ए प्लस सी के, तो यहाँ पे अगर रख दूँ तो 180 माइनस टू नाइन ninety minus A plus C, तो आप देखेंगे मेरे पास ये बचेगा, यहाँ पे 180 से 180 कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा मेरे पास ट्वाइस इंटू में A plus C. Twice into में A plus C is nothing but twice angle B A C, twice angle B A. तो ये प्रॉपर्टी होती है। प्रॉपर्टी क्या हुई मेरे पास, अगर मेरे पास एक triangle दे रखा है, ये उसका क्या है, circumcenter का पॉइंट है, इसे मैंने के मान लिया, तो ये वाला एंगल, ये अगर ए है, ये बी है और ये सी है, बी ए सी एंगल क्या है, थीटा है, तो ये वाला एंगल क्या होगा, टू थीटा होगा। क्या ये चीज़ समझ में आ गई? और ये सर्कल में भी आप इस प्रॉपर्टी को याद रखेंगे कि मेरे पास क्या है, के क्या है, सेंटर पॉइंट है सर्कल का, ठीक है। इस पॉइंट को जनरली हम के की जगह यार ओ मानते तो ज़्यादा बेटर रहता, कुछ भी मान सकते हैं, चलो फिलहाल मैंने के ही मान लिया। तो मैंने कहा देखो मैं सर्कल के अंदर एक triangle बना रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं ये वाली लाइन को हटा दूँ, नीचे वाली लाइन को, तो भी मेरे पास क्या होगा, चीज़ें वही रहेंगी। अगर ये थीटा है तो ये वाला एंगल क्या आएगा, टू थीटा आ जाएगा, इसका डबल आ जाएगा। ऐसे अगर मैं ये वाला ऐसे ज्वाइन करता तो ये थीटा होता, तो ये वाला एंगल टू थीटा होता। तो मेरे पास जो सेंटर पे एंगल बनता है ना, कोई एक आर्क दे रखी हो मुझे, एक आर्क से जो सेंटर पे एंगल बनता है वो डबल होता है जो मेजर सेगमेंट पे एंगल बनता है या मेजर आर्क पे जो एंगल बनता है। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? तो ये सर्कल की प्रॉपर्टी भी है, वही प्रॉपर्टी हम यहाँ पे भी देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने यहाँ पे लिखी हैं ये मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूँ। उसके बाद एक और प्रॉपर्टी निकल के आती है, सरकम रेडियस मेरा अगर ये है, ये सेंटर है मेरा और ये मेरा सरकम रेडियस है, इसमें डिटेल में नहीं जाऊंगा मैं, आप याद रखेंगे। तो मैंने आपको बताया था कि साइन रूल के time sine A divided equals by A equals to sine B by B equals to sine C by C, ये one by R two R के बराबर होता है। तो ये टू आर है, तो ये आर क्या है, ये सरकम रेडियस होता है, यही वाला, ठीक है। अगर मैं एरिया के triangle की बात करूँ, ये होता है हाफ इंटू दो कॉन्जिक्यूटिव साइड, जैसे ये वाली सी है, ये वाली साइड बी है, तो half into B C sine A होगा इस triangle का एरिया।
और बी सी साइन ए है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे साइन ए की वैल्यू मैं यहाँ से निकाल लूँ, साइन ए किस, साइन ए बाई ए मेरा किसके बराबर है, वन अपॉइंट टू आर के बराबर है, तो साइन ए का मान होगा ए अपॉन में टू आर, वो यहाँ पे मैंने पुट कर दिया ए अपॉन में टू आर, तो मेरे पास रिजल्ट आया ये। एरिया ऑफ अ triangle मेरे पास ये होता है ए बी सी अपॉन में four R, where R is the circum radius. तो यहाँ पे मेरे पास रिजल्ट क्या याद रखना है कि अगर मुझे एक triangle की तीनों साइड दे रखी हो तो मैं सरकम रेडियस कैसे निकालूंगा, इस तरीके से। तीनों साइड दे रखी है, एरिया कैसे निकालेंगे, एरिया आप हीरोन्स फॉर्मूले से निकाल लोगे। क्या करोगे, हीरोन्स फॉर्मूले से आप क्या निकाल लोगे, एरिया निकाल लोगे, और यहाँ पे पुट कर दोगे एरिया की वैल्यू, तीनों साइड की वैल्यू, तो आप सरकम रेडियस का मान निकाल पाएंगे। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? इन रेडियस वाले केस में क्या था, आपको अगर तीनों साइड पता थी ए बी और सी, तो हमने पढ़ा था एरिया होता है semi perimeter that is A plus B plus C divided by two into में इन रेडियस। तो यहाँ पे भी एरिया निकाल लोगे हीरोन्स फॉर्मूले से, और सेमी पेरीमीटर तीनों साइड्स आपको दिख ही रही हैं। तो इन रेडियस का रिलेशन भी मैंने सोच लिया है, यहाँ पे इन रेडियस का रिलेशन भी निकाल सकता हूँ, कोई भी triangle की तीनों साइड रखी हो इन रेडियस भी निकाला जा सकता है और उसका सरकम रेडियस भी निकाला जा सकता है। right angled triangle की बात करूँ मैं तो right angled triangle में अपने पास क्या होता है, एरिया की बात करूंगा, एरिया हो जाता है half into base into height, ये बेस है ये हाइट है, ठीक है। अगर मैं यहीं पे ये पुट कर दूं, एरिया को half into base into height put कर दूं और यहाँ पे ये फॉर्मूला लगा दूं, तो मेरे पास रिलेशनशिप निकल के आती है h equals to two R. जो हाइपोटेनियस है ना, ये ये परपेंडिकुलर है और यहाँ पे हम इसे बेस मानते हैं, तो हाइपोटेनियस क्या है, ये मेरा ट्वाइस इंटू में सरकम रेडियस के बराबर है। और हाई अगर ये ट्वाइस इंटू में सरकम रेडियस के बराबर और हाइपोटेनियस में मेरे पास दो वर्टिसेस हैं, ठीक है, circumcenter से दोनों वर्टिसेस इक्वल दूरी पे होंगी, तो मेरे पास ये तभी पॉसिबल है जब मेरे पास जो circumcenter का पॉइंट हो ये क्या हो, इनके मिड पॉइंट पे पड़े, इसके मिड पॉइंट पे पड़े, ये मेरा हाइपोटेनियस के मिड पॉइंट पे पड़े, तो ये मेरा circumcenter का पॉइंट होगा। और यहाँ से भी अगर इनसे ज्वाइन कर दूँ तो ये भी वैल्यू मेरे पास आर के बराबर आएगी। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? तो मैं ये भी कह सकता हूँ कि आप देखेंगे अगर ये इसका मिड पॉइंट है, क्या है मेरे पास right angled triangle है ए बी सी, और ये क्या मैंने मिड पॉइंट मान लिया इसका, तो एम मेरा जो मिड पॉइंट होगा ये मेरा circumcenter का भी पॉइंट होगा। और यही अगर मैं यहाँ से ज्वाइन करूँ तो ये मेरी क्या होगी, ये मेरी median होगी, क्योंकि मिड पॉइंट को ज्वाइन कर रहा हूँ। और ये जो median वाली लेंथ है मेरी, आप देखेंगे ये ये जो median हो जाएगी इस केस में, फिर मेरा ये सरकम रेडियस के बराबर हो जाएगी। 90 डिग्री वाली वर्टेक्स से जहाँ पे एंगल 90 डिग्री बन रहा है, उससे अगर मैं median ड्रॉ करता हूँ एक right angled triangle में, तो वो किसके बराबर होता है, वो सरकम रेडियस के बराबर होता है। ठीक है, आगे बात करते हैं। एक होती है मेरे पास यूलर लाइन। अब ये यूलर लाइन क्या कहती है, यूलर लाइन पे जाने से पहले एक और प्रॉपर्टी थी, वो रह गई क्या, चलो इस पे जाएंगे यूलर लाइन पे, पहले एक छोटी सी और प्रॉपर्टी हम समझते हैं। एक मिनट में मैं आया।
तो एक प्रॉपर्टी क्या होती है हमारे पास, अगर एक triangle दे रखा हो, मुझे कहे इसका circumcenter है, ये क्या है इसका circumcenter, ओके, और यहाँ से मैं क्या डाल दूँ, परपेंडिकुलर डाल दूँ इसके ऊपर, और यहाँ से circumcenter वाली लाइन से इसे ज्वाइन कर दूँ, ये कोई एंगल बनेगा थीटा। अगर ये triangle मेरे पास ए बी सी है तो ये जो थीटा का मान होता है ना, ये बराबर होता है angle B minus angle C के। ये circumcenter वाला पॉइंट हो। अगर यहीं पे इसी triangle के अंदर ये मेरा circumcenter की जगह कौन सा पॉइंट होता, incenter का पॉइंट होता, क्या होता ये वाला पॉइंट मेरा, ये आई होता, ये मेरा incenter का पॉइंट होता। तो उस पर्टिकुलर केस में जो ये थीटा होता, ये एंगल ए है, ये बी है और ये सी है, तो मेरे पास थीटा यहाँ पे था half angle B minus angle C, यहाँ पे हाफ नहीं आएगा, ठीक है। मॉड्यूलस में मतलब बड़े में से छोटे एंगल को आपको घटाना रहेगा, ठीक है। जो बड़ा एंगल होगा हमेशा वो 90 डिग्री जो एंगल है ना, इसके पास वाला एंगल बड़ा होता है, इससे दूर वाला एंगल छोटा, ठीक है। ये आप विजुअली देख सकते हैं। चलें आगे।
अब मेरे पास आती है एक यूलर लाइन। यूलर लाइन क्या करती है, ये रेशियो बताती है किस रेशियो में orthocenter, centroid और circumcenter रहेंगे। मतलब मेरे पास कोई भी एक triangle हो, एक ऐसी लाइन एग्जिस्ट करेगी जिस पे मेरा orthocenter भी होगा, circumcenter भी होगा और centroid भी होगा। अच्छा, अगर मैं बात करूं, यहाँ पे मैंने कहा कि मेरा orthocenter यहाँ पे पड़ रहा है, ठीक है, मेरे पास centroid यहाँ पे पड़ रहा है और centroid को जी से जनरली डिनोट करते हैं और circumcenter को मैंने के से माना है तो के यहाँ पे पड़ रहा है। तो मेरे पास क्या होगा, ortho centre to centroid two ratio होता है और centroid to circum centre one ratio है। तो मैंने कहा अगर ये मेरे पास orthocenter है, ये मेरे पास centroid है, ये हमेशा एक लाइन पे ही पड़ेंगे तीनों के। और अगर मैं बात करता हूँ ये मेरे पास circumcenter है, तो मेरे पास ये वाली दूरी अगर टू रेशियो है तो ये वाली दूरी मेरे पास वन आती है। इसे याद रखेंगे। अब याद कैसे रखना है भैया, कुछ नहीं करना, right angled triangle में हमने ये चीज़ देखी है तो वहाँ से याद रखेंगे। मैंने क्या करा, right angled triangle बनाया। Right angled triangle में आपको पता है जहाँ पे ये 90 डिग्री एंगल बनता है, ये पॉइंट है orthocenter का, ठीक है। आपको ये भी पता है कि ये मिड पॉइंट जो होता है, ये मेरा किसका पॉइंट होता है, मिड पॉइंट हाइपोटेनियस का, ये circumcenter होता है। और आपको ये भी पता है कि ये median की तरह भी काम कर रहा है क्योंकि ये सामने वाली साइड को दो इक्वल पार्ट में स्प्लिट कर रहा है। और median पे एक पॉइंट आता है centroid जो median को टू रेशियो वन में स्प्लिट करता है। तो ये orthocenter है, ये टू रेशियो डिस्टेंस पे centroid है और ये वन रेशियो डिस्टेंस पे मेरा circumcenter है। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? चलें आगे। अब मेरे पास एक और रिलेशनशिप आती है, distance between circumcentre and the incenter. Circumcentre और incenter के बीच की दूरी पूछी जाए तो ये होता है अंडर रूट में capital R square minus two R R, where capital R ये क्या है, सरकम रेडियस है, ये क्या है, सरकम रेडियस है, और ये मेरे पास स्मॉल आर क्या है, इन रेडियस है। इस पर अभी तक सवाल तो नहीं आया है, बट फिर भी आप इस रिलेशनशिप को याद रख लें तो बेटर होगा। ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया, क्वेश्चन तो हटाए थे मैंने। चलो, अगर मेरे पास एक right angled triangle है, उसकी शॉर्टेस्ट median पूछ ले तो शॉर्टेस्ट median भी यही होती है, डेट इज सरकम रेडियस। एक राइट एंगल की शॉर्टेस्ट median ये होती है। सबसे बड़े एंगल के सामने वाली जो से सबसे बड़े एंगल से जो median बनती है वो हमेशा शॉर्टेस्ट median होती है, ये चीज़ भी हम याद रखेंगे। सबसे बड़े एंगल से जो median बनेगी वो क्या होगी, शॉर्टेस्ट median होगी, ठीक है। और right angled triangle की शॉर्टेस्ट median क्या होती है, वो सरकम रेडियस के बराबर होती है।
ये कुछ चीज़ें जो मैंने अभी तक बताई वही है कि मैंने कहा एक्यूट एंगल triangle में orthocenter कहाँ होता है, triangle के अंदर। ऑब्ट्यूस एंगल triangle के अंदर orthocenter triangle की लार्जेस्ट एंगल के पीछे होता है। और अगर मैं बात करूँ एक्यूट और right angle triangle पे वो जो एंगल 90 डिग्री होता है उस पर पड़ता है। circumcenter की बात करेंगे एक्यूट एंगल triangle के अंदर तो circumcenter होता है triangle के अंदर, ठीक है। पोजीशन वाला देख लेते हैं। circumcenter, अगर मेरे पास एक्यूट एंगल triangle है तो circumcenter होगा अंदर। अगर मेरे पास ऑब्ट्यूस right angle triangle है तो कहाँ पे है circumcenter, यहाँ पे है। और अगर मेरे पास ऑब्ट्यूस एंगल triangle है, कुछ ऐसा triangle है ऑब्ट्यूस एंगल triangle, तो circumcenter मेरा यहाँ पे लाई करेगा। क्या ये पार्ट क्लियर होगी? तो यहाँ पे हो गया ये आउटसाइड। सर्कल में भी हम एक जाके प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। अगर ये मेरा सर्कल है, ये इसका क्या है, डायमीटर है। अगर मैं यहाँ पे एक कोड खींचूँ और ये लाइन खींचूँ तो ये वाला एंगल मेरा क्या होता है, ऑब्ट्यूस एंगल 90 डिग्री से बड़ा होता है ये वाला एंगल। तो ये सारी चीज़ें बहुत, मतलब अगर हम जब डिटेल में पढ़ते हैं तो पता नहीं कहाँ कहाँ एक एक चीज़ के पीछे लॉजिक ढूंढते हैं हम कि अगर एक लाइन खींच के triangle बन रहा है तो क्यों बन रहा है, ठीक है, कोड है तो कितनी मैक्सिमम लेंथ की कोड जा सकती है। डिटेल्ड कोर्स में वो सारी चीज़ें कवर की जाती हैं। अभी के लिए आप बस ये समझते रहें। ऑब्ट्यूस एंगल triangle में मैंने देखा जो ये circumcenter है ये लॉन्गेस्ट साइड के पास रहेगा, ठीक है। Distance between circumcentre and incenter ये हमारे पास आ गया। इक्विलेटरल triangle के बीच में circumcenter और incenter एक ही पॉइंट में मर्ज करते हैं तो जीरो होता है, तो वो भी अभी हम देख लेते हैं। Position of ex centre, circumcentre था ये, एक्स सेंटर नहीं था, वो मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे एक यहाँ पे है और एक मेरा यहाँ पे, ये सरकम है। ये वाला लाइन हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हमारे पास आता है आइसोसेलेस triangle. आइसोसेलेस triangle में एक खास चीज़ होती है, आपने हमने मैंने आपको ये बताया था आइसोसेलेस triangle के केस में अगर एंगल बाइसेक्टर हो तो वो क्या करता है, परपेंडिकुलर भी होता है सामने वाली साइड पे और इसे दो इक्वल भागों में बांटता भी है। या फिर मैं परपेंडिकुलर डालूं तो वो ऑटोमेटिकली एंगल बाइसेक्टर बन जाएगा, या फिर मैंने अगर median डाली तो ऑटोमेटिकली वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर और एंगल बाइसेक्टर बन जाएगा। ये चीज़ हमें पता है आइसोसेलेस triangle में, क्योंकि हमारे पास ये दोनों triangle क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं आइसोसेलेस के केस में, ठीक है। तो मेरे पास देखो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर वाली लाइन ये है, इस लाइन पे मेरा क्या पड़ेगा, आप कहेंगे सर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर वाली लाइन पे मेरा क्या पड़ता है, circumcenter पड़ता है। इसी लाइन पे अगर मैं बात करता हूं, इसी लाइन पे मेरा क्या पड़ता है, centroid भी पड़ता है। अगर मैं इसी लाइन पे बात करूं, इसी लाइन पे मेरा orthocenter भी पड़ता है।
और अगर इसी लाइन पे मैं बात करूं, इसी लाइन पे मेरा क्या पड़ता है, मेरा incenter भी पड़ता है, ठीक है, एंगल बाइसेक्टर वाली लाइन भी। तो सारे के सारे सेंटर्स, ये ऑर्डर मैंने अभी सोचा नहीं है कि किस ऑर्डर पे आएंगे, मैंने फिलहाल लिख दिया है। ये orthocenter है, ये मेरा centroid है और ये मेरा क्या है, circumcenter है। आई कहीं भी हो सकता है, ये तीनों का ऑर्डर तो यही रहेगा फिलहाल के लिए, आप ये मान के चलें। तो ये चारों के चारों जो सेंटर्स हैं मेरे इसी लाइन पे पड़ेंगे। ये हमने बात करी आइसोसेलेस triangle की। अगर मैं इक्विलेटरल triangle की बात करूं तो आप देखेंगे मैंने इस triangle में ये वाली लाइन खींची। अच्छा, आइसोसेलेस में ही एक चीज़ और ध्यान रखो, देखो आइसोसेलेस में ना ये दोनों साइड्स मेरी बराबर ली है मैंने, ये वाली साइड ए ली है तो ये वाली साइड भी ए ली है, ये वाली साइड्स बराबर हैं। तो अगर मैं एंगल बाइसेक्टर बनाऊंगा इसका, तो हो सकता है अगर ये मैंने क्या करा, ये incenter वाला पॉइंट लिया तो एंगल बाइसेक्टर मेरा ये यहाँ से जाए, ठीक है। इसका अगर मैं median ड्रॉ करूंगा तो median मेरी हो सकती है यहाँ से जाए, ठीक है, जो इक्वल पार्ट में स्प्लिट करें। परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँ 90 डिग्री वाली लाइन इस तरीके से जाए, तो अलग अलग लाइंस जाएंगी मेरे यहाँ पे। इस केस में ये मैंने आइसोसेलेस triangle वाला केस तुम्हें बताया, ठीक है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाऊं तो हो सकता है वो यहाँ से मेरा कुछ इस तरीके से जाए, ये 90 डिग्री हो और यहाँ पे टच करे, ठीक है। तो आइसोसेलेस triangle में चीज़ें मेरी अलग अलग पॉइंट पे लाई करेंगी। अगर लेकिन यहीं पे मैं क्या क्या बात करूँ, यहाँ पे मैं ले आऊँ इसे, ये आई को मैंने उधर ज़्यादा भेज दिया, इतनी ऊपर नहीं जाएगा आई, मोस्टली नीचे ही आना चाहिए। अभी पोजीशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आई की कहाँ पड़ेगा। इक्विलेटरल triangle की मैं बात करता हूँ, अगर मेरे पास इक्विलेटरल triangle आ गया ए बी सी, ठीक है, तो आप देखेंगे इसकी तो सारी साइड्स बराबर होती हैं। तो इस पर मैंने यहाँ पे परपेंडिकुलर डाला तो ये बाइसेक्ट भी करेगा और इस एंगल को भी एंगल को भी बाइसेक्ट करेगा। सिमिलरली ये क्योंकि तीनों साइड्स बराबर हैं तो ये साइड ये वाली साइड के इक्वल है, तो मैं अगर यहाँ से ये खींच दूँ तो भी ये एक ही पॉइंट्स पे जाएगा। यहाँ से मेरे पास फिर ये इसे बाइसेक्ट भी करेगा, इस पर परपेंडिकुलर भी होगा और ये एंगल बाइसेक्टर भी होगा, और यहाँ पे खींचूंगा तो यहाँ पे भी मेरे पास सेम चीज़ होगी। तो मेरे पास तीनों के चारों के चारों centre, incenter, centroid, circumcenter, orthocenter, ये सारे के सारे एक ही पॉइंट पे लाई करेंगे in case of equilateral triangle. एक ही पॉइंट पे लाई करेंगे तो आप कहोगे सर ये ए बाई टू है, ये मेरे पास ए है पूरा का पूरा। अगर मैं इसकी हाइट की बात करूं, हाइट मैंने निकाली थी, ये हाइट होगी जो कि median के बराबर होगी। हाइट होता है root three by two A, area होता है root three by four A square. अगर मैं देखूं यहाँ पे ये centroid भी है तो ये टू रेशियो वन में स्प्लिट करेगा। अगर ये टू रेशियो वन में स्प्लिट करा, देखो ये यहाँ से परपेंडिकुलर डल रहा है तो एक सेंटर में बना सकता हूँ इसे, तो ये वन रेशियो मेरा किसे रिप्रेजेंट करेगा, ये सरकम इन रेडियस को रिप्रेजेंट करेगा। और यहाँ से लेके जो यहाँ तक की दूरी है, जो यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी है, ये मेरा क्या है?
ये मेरा है सरकम रेडियस, तो ये वाली दूरी हो जाएगी, तो ये भी सरकम रेडियस है, तो टू रेशियो सरकम रेडियस को रिप्रेजेंट करेगा। तो थ्री रेशियो है मेरे पास हाइट के बराबर root three by two A. यहाँ से अगर मैं वन रेडियस रेशियो की वैल्यू निकालूं तो वन अपॉन में root two root three A आएगा, जो कि मेरा बराबर हो जाएगा इन रेडियस के। और अगर टू रेशियो निकालूंगा तो ये वन अपॉन ए अपॉन में रूट थ्री बचेगा, जो कि मेरा बराबर हो जाएगा सरकम रेडियस के। और मैं ये कह सकता हूँ circum radius ratio in radius क्या आ गया, ये टू रेशियो है, ये one ratio two ratio one. और इसमें हाइट का अगर मैं रेशियो ले लूँ तो हाइट कितना हो जाएगा मेरे पास, ये पूरा का पूरा थ्री रेशियो। और इक्विलेटरल triangle में मैंने ये भी बताया था आपको, जो एक्स रेडियस होता है in radius ratio x radius, वो क्या होता है वन रेशियो थ्री। तो ये वन रेशियो है तो इन एक्स रेड एक्स रेडियस क्या होगा थ्री रेशियो। तो हाइट और एक्स रेडियस क्या हो गए, बराबर हो गए। ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज हमारे पास आएंगी इक्विलेटरल triangle की। तो डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में ये इक्विलेटरल triangle पे, ये सारे के सारे याद रखने हैं। बाकी एंगल्स वगैरह आप निकालना चाहो तो निकाल ही लोगे, कि आप कहोगे सर सारे एंगल सिक्सटी डिग्री के होते हैं, ये सिक्सटी, ये सिक्सटी, ये सिक्सटी। ऐसे ही अगर मैं नेक्स्ट फिगर ले लूँ तो ये सिक्सटी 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 है, तो ये एंगल बाइसेक्टर है तो ये थर्टी हो जाएगा, ये नाइन्टी है ही। ऐसे ही यहाँ पे बनाता तो थर्टी थर्टी, ये कुछ एंगल्स बनेंगे और कुछ नहीं। इक्विलेटरल triangle में एक प्रॉपर्टी होती है, अगर मेरे पास कोई इक्विलेटरल triangle दे रखा हो ए बी सी, उसके अंदर कोई भी रैंडम पॉइंट ले लूँ ओ, ओ क्या है, एनी रैंडम पॉइंट। या मैं बनाता हूँ, मैंने इक्विलेटरल triangle बनाया ए बी सी, इतना गंदा triangle कैसे बना सकता हूँ <laughs> चलो मैंने कहा मैंने एक triangle बनाया equilateral triangle A B C, इसके अंदर मैंने क्या करा, एक कोई भी रैंडम पॉइंट ले लिया ओ, इससे मैंने एक परपेंडिकुलर इधर डाला जिसकी लेंथ है पी वन, एक परपेंडिकुलर डाला जिसकी लेंथ है पी टू, और एक परपेंडिकुलर इधर डाला जिसकी लेंथ है पी थ्री। तो जो इसकी हाइट होगी ना, अगर मैं एक्चुअल हाइट इसकी ड्रॉ करता, इसकी जो मैं अगर एक्चुअल हाइट ड्रॉ करता यहाँ यहाँ से लेके यहाँ तक, तो जो हाइट होती मेरी वो बराबर होगी P one plus P two plus P three के। ये प्रॉपर्टी होती है, ये बड़े आसानी से प्रूव की जा सकती है अगर मैं इसे यहाँ से मिला दूँ, इसे यहाँ से मिला दूँ और यहाँ से मिला दूँ, ठीक। तो ये रिजल्ट याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, ये सब हो गया है, ये रिपीट हो गई है कुछ स्लाइड्स। चलो, एक right angle triangle की बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, अब हम वो देखेंगे। बड़े ध्यान से ये प्रॉपर्टी रट लेना, याद रख लेना, क्या मैं याद करवा दूंगा साथ के साथ क्या क्या प्रॉपर्टी होती है। मेरे पास अगर एक right angle triangle दे रखा हो, ए बी सी, इसका एंगल ये 90 डिग्री। इसमें मैं क्या करूँ, एक परपेंडिकुलर खींच दूँ, दैट इज दिस। ये क्या हो, यहाँ पे परपेंडिकुलर, बड़े ध्यान से समझना यहाँ पे, ठीक। तो मेरे पास इस पॉइंट को नाम ले लेता हूँ मैं। आप कहेंगे सर अगर मैं इस एंगल को थीटा मान लूँ, ये 90 डिग्री है तो ये 90 माइनस थीटा हो जाता है, ठीक है। ये थीटा, ये पूरा 90, तो ये 90 माइनस थीटा होगा, और मेरे पास ये 90 है तो ये थीटा होगा। तो आप देखेंगे यहाँ पे ये वाला triangle, ये वाला triangle और पूरे बड़े वाले triangle में सिर्फ तीन ही कोण है, that is theta, 90 minus theta and 90। तो तीनों triangle ये मेरे पास क्या आते हैं, सिमिलर आते हैं। इनकी सिमिलैरिटी को यूज करते ही मैं कुछ Results निकालता हूँ जो आपको याद रखने होंगे। अगर ये थीटा है तो मैं यहाँ पे इसे बेस मान लूँगा, इसे मैं क्या मान लूँगा, परपेंडिकुलर मान लूँगा, और इसे मैं हाइपोटेनियस मान लूँगा, ठीक है। यहाँ से ए से लेके डी तक की दूरी को मैं एक्स मान लूँगा, डी से लेके सी तक की दूरी को अगर मैं वाई मान लूँ, और यहाँ पे बी से लेके डी तक की दूरी को अगर मैं जेड मान लूँ, तो मेरे पास रिलेशनशिप क्या क्या आएंगी, वहाँ से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहली रिलेशनशिप अगर मैं बात करूँ, मैं ए वर्टेक्स को पकड़ता हूँ। अगर मैं ए वर्टेक्स से स्टार्ट करता हूँ तो मेरे पास ए से एक लेंथ जा रही है पी, ये वाली परपेंडिकुलर। मेरा क्या होता है, पी स्क्वायर ये बराबर होता है पी, ए से ही मेरे पास एक लेंथ जा रही है मेरे पास ए डी, और एक लेंथ जा रही है मेरे पास ए सी, ठीक है। तो ए डी क्या है मेरे पास एक्स, और ए सी मेरे पास है क्या, एच, हाइपोटेनियस। पहला रिलेशन तो मेरा ये हो गया कि ये होता है मेरे पास पी स्क्वायर बराबर होगा एक्स इंटू में वाई के। सिमिलरली अगर आप यहाँ से सी वर्टेक्स को पकड़ लें, सी से एक लेंथ जा रही है बी, तो मैं कहूँगा बी स्क्वायर, और सी से एक लेंथ जा रही है बी डी और एक जा रही है बी ए, तो मैं कहूँगा बी डी क्या है वाई और बी ए है एच, तो एक रिलेशनशिप ये आती है। इन दोनों को ही अगर मैं ऐड कर दूं तो आप देखेंगे मेरे पास P square plus B square, यहाँ पे मेरे पास एच कॉमन आ जाता है, यहाँ पे बचेगा x plus y. X plus y क्या होगा, ये तो एच के बराबर है, तो एच इंटू एच ये होता है एच स्क्वायर। ये हमारी होती है पाइथागोरस theoram, जो आप बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो, उसका प्रूफ यहाँ से सिमिलैरिटी से निकलता है, ठीक है। सिमिलैरिटी से हम ये रिजल्ट निकालते हैं, उससे ये रिजल्ट निकलता है। और क्या रिजल्ट आता है मेरे पास, एक रिजल्ट मेरे पास निकल के आता है, जो ये जेड दिख रहा है ना बीच में, यहाँ से जो परपेंडिकुलर जा रहा है जेड, ये बराबर होता है एक्स इन जेड स्क्वायर बराबर होता है एक्स इंटू वाई के। क्या रिजल्ट आता है निकल के, जेड स्क्वायर बराबर होता है एक्स इंटू में वाई के। एक रिजल्ट मेरे पास आता है वन अपॉन में जेड स्क्वायर, ये वाला वन अपॉन जेड स्क्वायर ये बराबर होगा one upon B square plus one upon P square के। एक रिजल्ट मेरे पास और निकल के आता है, अगर मैं इस triangle की बात करूं, इसका एरिया क्या होगा, half into base into height, तो आप कहेंगे हाफ इंटू बी इंटू में पी।
अगर इस पूरे triangle को मैं बेस को ये मान लूँ तो ये half into H into Z होगा, तो एरिया होगा हाफ इंटू एच इंटू में जेड। अगर यहाँ से यूज करें हम तो हाफ से हाफ कट जाएगा, पी इंटू में बी ये बराबर होगा एच इंटू में जेड के। एक रिलेशनशिप ये होती है। ये सारी रिलेशनशिप आपको टिप्स पे पता होनी चाहिए, इस पर किसी पे भी क्वेश्चन बन जाता है एग्जामिनेशन। चलें क्या आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन भी है। हाँ, ये सारी प्रॉपर्टीज मैंने लिखी हुई है, कौन से triangle सिमिलर होंगे सब कुछ यहाँ पे मेंशन है, आप देख सकते हैं। अब मेरे पास क्या है, इसी फिगर के अंदर बड़े ध्यान से समझेंगे, तीनों अगर triangle सिमिलर आ रहे हैं तो उनकी साइड्स का रेशियो भी क्या होगा, प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। और साइड्स के बीच में रिलेशनशिप क्या है तीनों triangle में, आप ध्यान से समझेंगे। ये मेरे पास ये triangle है, ये ये वाला triangle है, ये मेरे पास है बे, बेस, ये अगर थीटा मान लूँ, ये है परपेंडिकुलर और ये है मेरे पास हाइपोटेनियस। आपको ये चीज़ पता है कि मेरे पास ये वाला triangle, ये वाला triangle और ये पूरा बड़ा triangle सिमिलर आएंगे। अगर ये तीनों triangle सिमिलर आए तो आप कहेंगे सर इस वाले triangle में 90 डिग्री के सामने वाली साइड है बी, इस वाले triangle में 90 डिग्री के सामने वाली साइड है पी और इस वाले triangle में 90 डिग्री के सामने वाली साइड है एच। क्या ये है? ठीक है। और बी, पी और एच के बीच में एक रिलेशनशिप मेंटेन्ड है, that is B square plus P square equals to H square, that is Pythagoras theorem. ये हम सबको पता है। तो यही रिलेशनशिप इनकी सारी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच में भी चलेगी, यही रिलेशनशिप इनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच में भी चलेगी। जब मैं ये कह रहा हूँ तो इसका मतलब क्या है, अगर मैं इसके अंदर एक सर्कल डाल दूं, मैंने कहा इसका रेडियस है आर वन, एक सर्कल इसके अंदर डाल दिया, इसका रेडियस है मेरे पास आर टू, या फिर इसका आर वन रखते हैं, इसका आर टू रखते हैं, और एक मैंने क्या करा, देखो अभी पहले इतना ही देखो, ये मैंने क्या करा, बी वाली साइड, इस 90 के सामने ये वाली साइड थी बी, अब इसका ही मैंने क्या करा, इन रेडियस इन सर्कल बनाया, तो ये आर वन है तो मैं कहूँगा आर वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे पी इस वाले triangle में था मेरे पास, इसके सामने 90 के सामने वाली साइड थी, तो इसमें मेरे पास आ रहा है आर टू, तो मैं कहूँगा ये आर टू का स्क्वायर, और ये एच क्या था, पूरे बड़े वाले triangle में 90 डिग्री के सामने वाली साइड, तो पूरे बड़े वाले triangle की बात करेंगे। अगर पूरे बड़े वाले triangle के अंदर मैं एक ऐसा सर्कल डाल लूँ और इसका रेडियस मैं कहूँ कैपिटल आर स्मॉल आर है, तो इसका एरिया क्या होगा, ये होगा मेरे पास आर स्क्वायर, हाइपोटेनियस के कोरस्पॉन्डिंग ये रिलेशनशिप भी फॉलो होती है। तो इन रेडियस के बीच में भी ये वाली रिलेशनशिप आपकी निकल के आएगी। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? चलें क्या अब हम आगे। एक और रिलेशनशिप पूछता है एग्जाम में, मेरे पास ये दो छोटे छोटे इन सर्कल बनाए ना मैंने, ठीक है, ये यही triangle है, यही फिगर है, इसमें कंफ्यूज नहीं करना है। ये मेरा 90 डिग्री का एंगल है, बस फिगर को लेटा दिया, ठीक है, यहाँ से एक परपेंडिकुलर डाल दिया, तो ये मेरे पास आर वन होगा, ये वाली वैल्यू मेरे पास क्या होगी, आर टू होगी, ठीक है, और एक बड़े वाला सर्कल डाल दिया, उसका सेंटर कहीं रहा होगा, ये कैपिटल, ये स्मॉल आर होगी। तो मेरे पास अगर इनके सेंटर्स की दूरी पूछ ले, दो छोटे छोटे जो छोटे वाले ट्राइंगल्स में दो इन सर्कल्स बन रहे हैं, इनके सेंटर्स की दूरी ओ वन ओ टू पूछ ले, तो ये होती है मेरे पास रूट टू में जो बड़े वाले सर्कल, जो मैंने बड़े वाले triangle का सर्कल बनाया उसके रेडियस के बराबर। और ये आर क्या है मेरे पास, अंडर रूट में आर वन का whole square plus R two का होल स्क्वायर, जो पीछे भी करा उसमें रूट ले लिया बस, ठीक है। इस पर क्वेश्चन अभी तक तो नहीं आया है, लेकिन आ जाए तो आप कर पाएंगे। एक रिलेशनशिप और आती है right angled triangle में ही। अगर मेरे पास एक triangle ए बी सी दे रखा है, 90 डिग्री एंगल दे रखा है, बी सी पे मैंने कोई भी एक रैंडम पॉइंट ले लिया, क्यों ये कहीं भी हो सकता है, एक इस पे पॉइंट ले लिया मैंने, चलो पी, पी पॉइंट मैंने यहाँ पे ले लिया, ठीक है। अब मैं क्या करूँ, इन्हें ज्वाइन कर दूँ, इसे यहाँ से मिला दिया मैंने, इसे यहाँ से मिला दिया, या इसका कलर चेंज कर, इसे मैंने क्या करा, इसे यहाँ से मिला दिया और इसे मैंने यहाँ से मिला दिया। तो मेरे पास प्रॉपर्टी क्या आती है, प्रॉपर्टी कहती है अगर आप इस पी क्यू को भी यहाँ से मिला दो तो पी क्यू का स्क्वायर, ये पी क्यू मिलाया मैंने, प्लस ये ए सी है जो सबसे बड़े वाला डायगोनल, सबसे बड़े वाले triangle में ए सी का स्क्वायर, ये बराबर होता है सी पी और ए क्यू, ए क्यू का स्क्वायर प्लस सी पी का स्क्वायर, ये मेरी प्रॉपर्टी कहती है, ठीक है। याद रखेंगे, पाइथागोरस theorems से बड़े आसानी से प्रूव की जाती है, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, इस पे क्वेश्चन आया, अगर इसी प्रॉपर्टी के अंदर क्या कहे मुझे P और Q क्या दे दे, मिड पॉइंट दे दे ए बी और ए सी का, P और Q क्या दे दे, P मिड पॉइंट दे दे मुझे ए बी सी का, सॉरी Q मिड पॉइंट दे दे बी सी का और P मिड पॉइंट दे दे ए बी का, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या हो जाता है मेरे पास, उस पर्टिकुलर केस में क्योंकि ये मिड पॉइंट हो गया तो आप कहेंगे सर इस वाले पूरे triangle को अगर मैं देखूं तो मेरे पास जो ये वाली लाइन है और ये वाली लाइन है, मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करके बनाई है, तो ये दोनों लाइन पैरेलल हो जाएंगी, ठीक है। सिमिलैरिटी से हम ये चीज़ प्रूव कर पाएंगे कि ये, और हमारे पास मतलब ये वाला triangle और बड़े वाला triangle क्या आ जाएंगे, सिमिलर आ जाएंगे, तो ये वाला एंगल इसके बराबर, ये वाला एंगल इसके बराबर, ये दोनों लाइन्स आपस में पैरेलल हो जाएंगे। या फिर triangle में मैंने पढ़ाया ना आपको, अगर मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करके ये लाइन बनाऊं मैं तो ये वाली लाइन इस वाली लाइन के पैरेलल होती है और इस वाली लाइन के आधी भी होती है, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर केस में मेरे पास क्या हो जाएगा, अगर मैं बात करता हूँ ये वाली लेंथ मेरे पास ए सी है तो ये पी क्यू क्या हो जाएगी, अगर ये मिड पॉइंट को ज्वाइन करके बनाया गया है, पी क्यू हो जाएगा मेरा ए सी बाई टू। और वही चीज़ मैं जो अभी रिलेशनशिप बताया था उसमें पुट कर दूं तो मेरे पास दो चीज़ें निकल के आएंगी, फाइव ए सी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा four A Q square plus P C square, और या फिर मैं कह सकता हूँ फाइव पी क्यू स्क्वायर बराबर हो जाएगा A Q square plus square, ठीक। तो पी क्यू ये है, ये मेरा ए सी है और ये।
अगली प्रॉपर्टी मेरे पास क्या है, एक right angled triangle ही दे रखा है, इसके ऊपर भी CGL 2019 में सवाल पूछा गया था। अगर मैं यहाँ से क्या करूँ, सामने वाली साइड को यहाँ से कुछ ऐसी दो लाइन डालूं जो इसे ट्राइसेक्ट करे सामने वाली साइड को, मतलब तीन इक्वल भागों में बांट दे, मतलब ये वाली दूरी एक्स हो, ये वाली दूरी एक्स हो और ये वाली दूरी भी एक्स हो। इस पॉइंट को अगर मैं पी मान लूँ और इस पॉइंट को क्यू मान लूँ, तो कहता है जो बीच वाली लाइन है ना ए क्यू, ये इन दोनों हाइपोटेनियस के बीच वाली लाइन एट इंटू में ए क्यू स्क्वायर ये बराबर होता है फाइव इंटू में ए पी स्क्वायर। ये वाली साइड फाइव, ये वाली साइड एट ले रहा हूँ और ये वाली side three, five A P square plus three A Q A C square, ये मेरी प्रॉपर्टी, ठीक है। ये भी पाइथागोरस theorem से प्रूव की जा सकती है। अगली प्रॉपर्टी क्या है मेरे पास, एक मेरे पास मैंने सीधी ऐसी कुछ लाइन खींची, इस पे मैंने क्या बनाया, एक triangle बना लिया। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होनी भी नहीं चाहिए यार, यहाँ तक दिक्कत होगी तो कैसे काम चले। अब मैंने क्या करा है यहाँ पे, ये कुछ एंगल रहा होगा मेरे पास, मैंने मान लिया ये वाला एंगल है थीटा। अब मैंने क्या करा, इसका एक इस वाले एंगल का एंगल बाइसेक्टर बनाया, क्या बनाया, इसका एंगल बाइसेक्टर बनाया। ऐसे ही मैंने इसका एंगल बाइसेक्टर बनाया, किसका, इस वाले एंगल का, इसका एंगल बाइसेक्टर बनाया मैंने, और एक इसका एंगल बाइसेक्टर बनाया, ये जाके पॉइंट पी पे जाके मिल गया। तो कहता है अगर ये वाला एंगल थीटा होगा तो मेरा जो रिजल्ट आएगा ये वाला एंगल जो होगा ये थीटा बाय, ये प्रॉपर्टी कहती है। इसे याद रख लेंगे, बेसिक से प्रूव किया जा सकता है। एक प्रॉपर्टी क्या कहती है मेरे पास, एक लाइन है, इसके ऊपर मैंने कोई परपेंडिकुलर लाइन ऐसे खींच दी, इसके ऊपर भी मैंने एक ऐसी कुछ परपेंडिकुलर लाइन खींच दी, कितनी भी लेंथ हो सकती है मुझे क्या मतलब, ठीक। मैंने ऐसी कुछ लाइन खींची, ये 90 डिग्री है, बस मुझे इतना पता है, ये भी 90 डिग्री है, इतना पता है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इस वाली लाइन को इसके बॉटम से मिला रहा हूँ, ये वाली लाइन को इस वाली लाइन के बॉटम से मिला रहा हूँ, ठीक है। तो मेरे पास बीच में ये पॉइंट आएगा कुछ, इस पॉइंट पे अगर मैं यहाँ से ये नीचे परपेंडिकुलर डाल दूँ, इस पॉइंट पे मैंने क्या करा, यहाँ से परपेंडिकुलर डाल दिया, इस लेंथ को मैंने मान लिया x है और इस लेंथ को मैंने मान लिया y है और इस लेंथ को मैंने मान लिया z है। तो कहता है z square sorry one by z ये बराबर होगा one by x plus one upon y के। ये भी प्रूव किया जा सकता है किससे, सिमिलैरिटी लगा के आप ट्राइंगल्स के बीच में, ये बड़े वाले triangle और छोटे वाले triangle, इसमें सिमिलैरिटी लगाओगे, फिर इस बड़े वाले triangle और छोटे वाले triangle में सिमिलैरिटी लगाओगे, ये रिजल्ट आ जाएगा। ये रिजल्ट याद रख लेंगे। एक प्रॉपर्टी होती है मेरे पास, एक triangle है मेरे पास ए बी सी, इसमें कोई भी मैंने एक रैंडम पॉइंट ले लिया, कोई भी triangle हो सकता है, आइसोसेलेस, इक्विलेटरल, नॉर्मल, इसमें एक कोई भी पॉइंट ले लिया ओ। इस पॉइंट से मैंने एक परपेंडिकुलर इधर डाला, मैंने क्या करा, इस पॉइंट से एक परपेंडिकुलर इधर डाला, एक परपेंडिकुलर इधर डाला और एक परपेंडिकुलर इधर डाला, तीन परपेंडिकुलर डाल दिए, वो कोई भी रैंडम पॉइंट है। तो प्रॉपर्टी कहती है कि आप ना यहाँ से स्टार्ट करो, इस वाली साइड का स्क्वायर, कोई भी एक साइड मैंने पकड़ ली, इसे नाम दे दूं अगर मैं डी ई एफ, तो मैंने कहा ए डी का ए एफ का स्क्वायर, फिर एक छोड़ दिया, बी एफ को छोड़ दिया, बी डी का स्क्वायर, फिर मैंने डी सी को छोड़ दिया, सी ई का स्क्वायर, ये किसके बराबर होगा, बची हुई तीनों साइड्स के स्क्वायर के सम के बराबर होगा। तो एक छोड़ के एक छोड़ के एक पकड़ना है, फिर बचा हुआ एक छोड़ के एक छोड़ के एक बचेगा, इनके स्क्वायर्स का सम क्या होगा, बराबर होगा। इस पे क्वेश्चन तो काफ़ी टाइम से नहीं आया है, ठीक है, याद रहे तो अच्छा है, नहीं याद रहे तो कोई दिक्कत नहीं। अभी जितनी भी प्रॉपर्टीज मैं अब आगे कराने वाला हूँ इन पे क्वेश्चन ज़्यादा नहीं बनते हैं, एग्जाम में आ गया तो आप कर पाएँ इसलिए करा रहा हूँ, अगर याद नहीं रहता तो आप छोड़ सकते हैं, ठीक है, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसके आगे वाली प्रॉपर्टीज ट्राइंगल्स। ये होती है ceva theoram होती है हमारे पास। ये क्या कहती है कि मेरे पास अगर मैं कोई भी एक triangle बना दूं, इसमें मुझे तीन cevian बनानी है, मैंने एक cevian ये डाली, कहीं भी डाल सकता हूँ मैं, ये मैंने ऐसे डाल दी, जानबूझ के गंदा बना रहा हूँ मैं डायग्राम जिससे कि आपको लगे। एक cevian ये बना ली तो मेरे पास दो cevian आ गई ना। तो अब एक तीसरी cevian मैं ऐसी बनाऊंगा जो यहाँ से इसके जहाँ टकरा रही है दोनों cevian, इससे पास होती हुई जाए। तो मैंने ये तीन cevian बना ली। ये है मेरे पास ए, ये है मेरे पास बी, ये है मेरे पास सी, ये है डी और ये है। तो प्रॉपर्टी कहती है मेरे पास ए एफ, यहाँ से स्टार्ट करा मैंने, एक छोड़ के एक लेंगे यहाँ पे भी, ए एफ इंटू में, ये मैंने लिखा ए एफ इंटू में मल्टीप्लाई कर रहा हूँ बी डी, बी डी, इसमें मल्टीप्लाई कर रहा हूँ ये ई सी सी ई, इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन डिवाइडेड बाय, फिर मेरे पास है नीचे क्या आ जाएगा ये, फिर एक छोड़ के ये और फिर ये, इसके बराबर होगा वन के बराबर, या फिर अल्टरनेट साइड्स जो मैं निकाल रहा हूँ यहाँ पे छः साइड्स में बटा एक दो तीन चार पाँच छः, ऑल्टरनेट वाला एक एक करके लेंगे उनका मल्टीप्लिकेशन बाकी ऑल्टरनेट वाले के बराबर होगा। मतलब यहाँ पे ए एफ इंटू में बी डी इंटू में ई सी, ये बराबर होगा मेरे पास बी एफ इंटू में डी सी इंटू में, ये हमारी ceva theoram। अगला सवाल हमारे पास, एक प्रॉपर्टी क्या होती है, एक triangle अगर मुझे ए बी सी दे रखा है, ऐसे ही मैंने जो cevians अभी बनाई थी ना, बिल्कुल सेम तरीके से मैंने cevians बना दी, एक ऐसी एक ऐसी और तीसरी उसे टच करते। तो प्रॉपर्टी कहती है ए ओ, ये ए ओ है divided by O D, A O by O D, A D sorry, ये ए ओ है यहाँ से ए डी पूरा का पूरा ये लंबी A O divided by A D.
ये B O divided by B D, B E sorry, and मेरे पास C O divided by C E पूरी की पूरी, वर्टेक्स से लेके इंटरसेक्शन पॉइंट और वर्टेक्स से लेके पूरा cevian की लेंथ। अगर इन तीनों का मैं सम कर दूं, क्योंकि तीन ही बनेंगी, तो ये टू के बराबर आएगा। अब ये याद कैसे रखना है, आप इस पॉइंट को, ये cevian कुछ भी हो सकता है, तो cevian को मैं क्या मान लेता हूँ, cevian को क्या मैं centroid मान सकता हूँ, मतलब cevian को मीडियंस मान सकता हूँ, median भी तो एक तरह की cevian होती हैं। अगर मैं इन्हें मीडियंस मान लूँ, इन्हें क्या मान लूँ मैं, मीडियंस मान लूँ, बस याद रखने के लिए बता रहा हूँ मैं। अगर मैंने इन्हें मीडियंस मान लिया तो आप कहेंगे सर median क्या, median centroid पे टकराएगा, centroid टू रेशियो वन में स्प्लिट करेगा, तो मैं कहूँगा ये वाली साइड अगर टू रेशियो होगी तो ये वाली साइड वन रेशियो होगी, तो ये पूरी साइड कितनी होगी, थ्री रेशियो। तो ये पहली लेंथ क्या होगी, A O by O D, A B C D E F, तो ए ओ बाई ए डी ये क्या हो जाएगा मेरे पास टू रेशियो थ्री। ऐसे ही बी ओ बाई बी निकालूंगा, ये भी टू बाई थ्री आएगा और ये भी थर्ड वाला भी टू बाई थ्री आएगा, तो ये six by three that is two. तो आप centroid मान के कर लेना, बाकी बेसिक से इसका डेरिवेशन मैंने अपने पेड कोर्स में करा ही रखा, ठीक है। अभी उसकी जरूरत भी नहीं है डेरिवेशन याद रखने की आपको, आपको ये बस रिजल्ट आ गया तो कर पाओ इसलिए बता रहे हैं, ठीक है। इस पर क्वेश्चंस भी काफ़ी टाइम से नहीं है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ ऐसे ही मेरे पास अगर ओ डी और बाई ए डी, ठीक है, अभी नीचे वाला ले रहे हैं, अब क्या ले रहे हैं, मैं पूरा मिटा रहा हूँ ये। अगर मैं लूँ O D divided by A D, ठीक है, अगर मैं इसे centroid मान लेता हूँ O D is one ratio, A D क्या होगा, थ्री रेशियो होगा, ठीक है। ऐसे ही अगर ओ ई बाई दिस तो प्लस वन बाई थ्री और O F divided by this one by three, ये क्या हो जाएगा three by three that is one. ये रिलेशन याद रह जाएगा। चलें क्या आगे, एक होती है stewart theorem. I don't know लोगों को इससे इतना ज़्यादा प्यार क्यों है, बट समझ लो। मेरे पास क्या हो अगर कोई भी एक triangle दे रखा हो, मैंने कहा ये triangle है मेरे पास ए बी सी, ठीक है, इसकी लेंथ मेरे पास ए दे रखी है, ये वाली लेंथ मुझे सी दे रखी है और ये वाली लेंथ मुझे बी दे रखी है। मैंने यहाँ पे ऐसे ही लिखा हुआ है तो इसलिए मान लिया। अब यहाँ पे मैं कोई भी cevian ड्रॉ करूँ, मैं क्या करूँ यहाँ पे कोई भी cevian ड्रॉ करूँ, ये क्या है, तो मेरे पास इसकी लेंथ अगर मैं एक्स मान लूँ तो मेरे पास रिलेशनशिप क्या आएगी, ये पूरा सी माना है मैंने, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी जहाँ पे टकरा रहा है इस पॉइंट को डी मान लेता हूँ, ये एम मान लेता हूँ। प्रॉपर्टी कहती है मेरे पास, देखो ए से लेके या इधर मल्टीप्लाई करेंगे, ए एन स्क्वायर, दिख नहीं रहा, पिंक ले लो, ए एन स्क्वायर प्लस ये क्या है मेरे पास, बी है, ये यहाँ पर आएगा बी एम स्क्वायर, ये बराबर होगा मेरे पास, ये है मेरे पास एक्स, एक्स किधर आएगा, इधर आएगा सी पे, तो सॉरी सी कहाँ पे जाएगा, एक्स पे जाएगा, ए से बी ले रहे थे ना, ठीक है। सी कहाँ पे जाएगा, ये एक्स पे जाएगा, सी एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे ये एम और एन है तो ये मेरा सी एम और एन पे भी जाएगा, तो ये आएगा C x square plus into में एन, ये याद रख लेना, ठीक है। अब इसी में ही अगर आप क्या करें, appolonius theoram प्रूव करनी है, तो मेरे पास डी क्या हो जाएगा, इसका मिड पॉइंट हो जाएगा, तो स्पेशल केस appolonius theoram बन जाएगा, तो ये median की तरह एक्ट करेगी। ऐसे ही अगर इसे एंगल बाइसेक्टर ले लें तो मेरे पास ये incenter की तरह काम करेगा, तो उस केस में आप वो भी निकाल सकते हैं ये लेंथ। तो इसी का एक स्पेसिफिक केस मेरे पास अगर मैं देखूं appolonius theoram भी होता है। अगर appolonius theoram में क्या बताया था मैंने, अगर इस पॉइंट को नाम दे दें डी, तो ये median की तरह काम करेगा, तो ये मेरे पास नामकरण यार क्या है, ये ये ध्यान रखना, वहाँ पे अलग था सी और यहाँ पे अलग था, मैं अलग तरीके से ले रहा हूँ। तो मैंने आपको बताया यहाँ से ए से निकाल रहा हूँ मैं, तो C square plus B square ये बराबर हो जाएगा मेरे पास हाफ ए डी का स्क्वायर प्लस बी डी स्क्वायर। ये मेरी appolonius theoram थी। तो सी और बी भी हटा ही देते हैं, मैं सीधा आपको लिखता हूँ यहाँ पे ए बी और अगर मेरे पास यहीं पे ये पॉइंट क्या हो जाए, ये median है, अगर ये एंगल बाइसेक्टर हो जाए, ठीक है, तो मेरे पास ये होगा ए, इस पॉइंट को अगर मैं मान लूँ डी, तो मेरे पास क्या वैल्यू आएगी फटाफट से बताओ ए डी की लेंथ। ए डी स्क्वायर मेरा बराबर होता है इस केस में, अगर ये एंगल बाइसेक्टर है, ए बी इंटू में ए सी, जो मेरे पास साइड से रखी ये वाली और ये वाली, माइनस में बी डी इंटू, यहाँ पे मॉड्यूलस लगा सकते हो क्योंकि ये इंटरनल एंगल बाइसेक्टर है, अगर ये एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर भी ले लें तो भी हमारे पास ये पॉजिटिव रिजल्ट आएगा, तो यहाँ पे मॉड्यूलस लगा दिया हमने, तो ये मेरा आंसर होता है, ठीक है। तो रिजल्ट पॉजिटिव आना चाहिए। एक प्रॉपर्टी है हमारे पास, अगर मेरे पास एक triangle दे रखा है जिसकी सारी साइड्स क्या है, इंटीजर है, मतलब ए बी सी, ये क्या है, ए बी सी बी और ए और बी और सी सारे क्या है, पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, मतलब पूर्णांक वैल्यू, इंटीजर का मतलब वन टू थ्री, पॉइंट में वैल्यू नहीं है। तो मेरे पास क्या होता है, नंबर ऑफ ट्राइंगल्स जो हम फॉर्म कर सकते हैं वो होता है पी अगर पैरामीटर दे रखा है तो P square divided by forty eight अगर पी इवन हो, और नंबर ऑफ triangle जो हम फॉर्म कर सकते हैं वो होता है पी प्लस थ्री का whole square divided by forty eight अगर पी ओड हो। पे क्वेश्चंस काफ़ी टाइम से नहीं आया है तो याद रखना है, रखो, नहीं तो छोड़ सकते। कुछ और प्रॉपर्टीज हैं हमारे पास, cevian से रिलेटेड ये प्रॉपर्टीज बनती हैं। देखो मेरे पास क्या कहता है, अगर एक triangle है ए बी सी, मैंने क्या करा, ए बी सी ड्रॉ करा, triangle बनाया, ठीक है। मैंने इसमें क्या कर दी, एक cevian डाल दी, से डी, ये 90 डिग्री नहीं है, नॉर्मल है, ठीक। ये मैंने डी क्या है, cevian है एक, ये ए डी क्या है, cevian, और ये सामने वाली साइड को ए रेशियो बी में बांट रही है। तो हमें तो ये तो पढ़ा चुका हूँ मैं आपको कि जो ये वाला एरिया होगा पूरा का पूरा वो ए रेशियो होगा, ये वाला एरिया पूरा का पूरा क्या होगा, बी रेशियो होगा, सेम रेशियो में बटेगा। अगर रेशियो बराबर है तो मैं इसे ए के मान सकता हूँ और इस एरिया को मैं बी के मान सकता हूँ, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे क्या करूँ, एक पॉइंट ले लूँ इधर, यहाँ से मैंने एक पॉइंट पे ये मिलाया, यहाँ से एक पॉइंट पे ये मिला, इस पॉइंट को नाम दे देते हैं हम के। तो अगर मैं इस triangle को देखूंगा अब, तो इस triangle को ध्यान से देखो, क्या ये के डी सी वन की तरह काम करेगी? तो ये भी ए रेशियो बी में बटेगा, तो इसे ए एम मान सकता हूँ, इसे बी एम मान सकता हूँ, कोई दिक्कत। तो अगर मैं इस वाले triangle का एरिया और इस वाले triangle के एरिया की रेशियो की बात करूँ, ये वाले triangle का एरिया किसके बराबर होगा, पूरे बड़े वाले triangle का एरिया जो कि है मेरे पास ए के, ये छोटे वाले triangle का एरिया है ए एम। ऐसे ही अगर इस वाले triangle के एरिया की बात करूँ मैं, इस वाले triangle के एरिया की, कौन से triangle के एरिया की बात कर रहा हूँ मैं, जो दो triangle के एरियाज की बात कर रहा हूँ वो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये वाला triangle का एरिया और ये वाले triangle का, ठीक है। तो ये दूसरे वाले triangle का एरिया इस वाले triangle का एरिया की का रेशियो क्या होगा, बी के पूरे का था, बी के माइनस बी एम। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, ए कॉमन आ जाएगा, ऊपर नीचे बी कॉमन आ जाएगा, के माइनस एम, के माइनस एम, तो ये आ जाएगा ए बाई बी। तो मेरे पास ये वाले triangle और ये वाले triangle का एरिया का रेशियो भी क्या होगा, ए रेशियो बी, ठीक है, यही यहाँ पे लिखा है। क्लियर हो गया ये वाला पार्ट। इसी तरीके से एक और प्रॉपर्टी इसी theoreom पे मेरे पास बन के आती है, ज़्यादा डीप में जा रहे हैं, दो प्रॉपर्टी और हैं फिर हमारा ये triangle ख़त्म होगा।
मेरे पास एक triangle है ये, मैंने एक cevian डाल दी ऐसी ए, और यहाँ पे मैंने एक ऐसी रैंडम पॉइंट ले लिया एम, ठीक है। एम पॉइंट से मैंने क्या करा, इन दोनों को ज्वाइन कर दिया। अब मुझे क्या दे रखा है, मुझे दे रखी है ये वाली दूरी ए और ये वाली दूरी बी। ये वाली दूरी यहाँ से लेके यहाँ तक की मुझे ए दे रखी है, ये वाली दूरी यहाँ से लेके यहाँ तक की मुझे बी दे रखी है। मुझे क्या बताना है, area of A B M C, A B M C, इसका area ratio area of triangle A B C, ये पूरा का पूरा बड़े triangle है, इसका एरिया क्या होगा। डी से मत देखो, यहाँ पे टाइपिंग एरर है, ये बी एम सी होगा यहाँ पे, तो ये छोड़ दो अभी, यहाँ पे जो भी लिखा है मैं दूसरे तरीके से कराऊंगा, इस प्रूफ को छोड़ दो फिलहाल। अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ, देखो अगर मैं इस triangle को कंसिडर करूँ तो इस triangle में आप देखेंगे ये ए है, ये बी है, ये cevian की तरह काम कर रही है, तो ये वाला एरिया अगर ए के होगा तो ये वाला एरिया क्या होगा, बी के होगा, है ना। अगर मैं बात करता हूँ इस वाले triangle में, ये cevian की तरह काम करेगी, तो ये वाला एरिया मेरे पास ए रेशियो बी में बट रहा है, तो ये ए एम होगा, तो ये मेरे पास बी एम होगा, ठीक है। कोई भी एरिया मुझसे पूछे मैं बता सकता हूँ। अगर मेरे पास quadrilateral A B M C, A B M C ratio area of triangle B M C पूछे तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, आप कहेंगे सर ए के प्लस ए एम, और यहाँ पे ये मेरे पास ये बी एम सी अगर मैं निकाल रहा हूँ तो ये बी के प्लस बी एम, यहाँ पे के प्लस एम के प्लस एम दोनों में कटेगा तो बचेगा ए बाई बी। तो मेरे पास एरिया का रेशियो क्या होगा, ये ऊपर वाली पूरी फिगर और ये नीचे वाली फिगर का ये होगा ए रेशियो बी, जिस रेशियो में साइड बटी उसी रेशियो में मेरा एरिया बट जाएगा। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? और इसी तरह से अगर मैं ये area of A B M C ratio triangle A B C पूरा triangle ले लेता तो क्या होता, तो आप कहते सर ये इन दोनों का सम ही तो मेरे पास triangle ऑफ एरिया, इस triangle इस पूरी फिगर और ये नीचे वाली फिगर का सम तो पूरी फिगर के बराबर होगा, तो ये ए रेशियो बी था तो ये ए, ए प्लस बी बन जाएगा नीचे, और ऊपर क्या है ए, तो ये मेरे पास रेशियो निकल, क्लियर। अब इसी पॉइंट को एम पॉइंट को मैं आगे खिसका के कहीं और भी ले जा सकता हूँ, इसी triangle में देखना, अगर इस पॉइंट को मैं आगे खिसका दूँ, ये मेरे पास cevian थी, ये मेरे पास ए थी लेंथ, यहाँ से लेके बी लेंथ थी, तो ये ए प्लस बी लेंथ है, और यहाँ पे मैं ये वाला पॉइंट है ना बिल्कुल पीछे, इसके बिल्कुल पीछे की साइड ऐसे ले जाता, तो मेरे पास ये बी लेंथ होती तो भी मैं यहाँ पे कह सकता था ये एम पॉइंट है, ये मेरे पास क्या है, ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है, और यहाँ पे मेरे पास ये पॉइंट है एम। तो area of triangle A B C, बड़े ऊपर वाले triangle और नीचे वाले triangle area of triangle B M C का एरिया क्या हो जाएगा मेरे पास, ए बी सी triangle का एरिया किसके प्रोपोर्शनल था, ए प्लस बी के प्रोपोर्शनल था, और ये बी एम सी triangle का एरिया था बी के प्रोपोर्शनल। तो ये फिगर भी बनाई जा सकती है, ये फिगर हम क्वाड्रिलेटरल में देखते हैं जब हम क्वाड्रिलेटरल पढ़ते हैं। ऐसे ही हमारे पास ये फिगर है, ठीक है। अब इसे मैं डीप में नहीं कराऊंगा, मैं आपको सीधा बोलता हूँ। अगर मुझे रेशियो निकालना हो इस फिगर का रेशियो, इस फिगर का रेशियो, इस फिगर का कॉमन cevian आ रही है, तो ये कितना हो जाएगा, C ratio B ratio A, और पूरा अगर मैं कर दूं तो ये A ratio B ratio A plus B plus C पूरे triangle का एरिया बन। देखना इसे, कोई टाइपिंग एरर हो तो please forgive me for that, I tried my best but typing error हो जाता है, कंटेंट राइटर्स मिस्टेक कर देते हैं और एक एक चीज़ वेरीफाई करना थोड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। तो this is how we learn triangle. सारी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज पढ़ी हमने, सबको अच्छे से मैंने एक्सप्लेन कर दिया कि एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए तो आप कर पाएँ। video तीन घंटे की चली गई, लेकिन देखो एक एक चीज़ इंपॉर्टेंट थी, मैंने कोई भी चीज़ ऐसा नहीं करा कि हवा में चीज़ें करा दी आपको। अगर आपने पूरी video देखी, आप जब प्रीवियस ईयर बुक से प्रैक्टिस करेंगे आप देखेंगे हर एक प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन आपको मिलेगा एग्जाम में। लास्ट की छोड़ दो पाँच छः जो मैंने लास्ट में कराई है, मैंने बोला भी था कि यहाँ के बाद जो कराऊंगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, बट उसके अलावा एक एक चीज़ जो भी इस video में बताई गई है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और मुझे लगता है कि आपको ये सारी चीज़ समझ आ गई होंगी। इसकी पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे मैं बता दूंगा एप्लीकेशन में आपको कहाँ पे मिलेगी पीडीएफ विद एनोटेशन, ठीक है। वरना एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, मैथ्स कोर्स में आप जाएंगे, मैथ्स कोर्स में भी geometry crash course के अंदर ये वाली video अवेलेबल मिलेगी, उसके साथ में ही इसकी पीडीएफ अपलोडेड रहेगी, तो वहाँ से आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। ये video को मैं फ्री रखूँगा मैथ्स कोर्स, ठीक। साथ ही साथ कंप्लीट तैयारी के लिए आप RBE एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। पूरा मैथ्स का कोर्स मेरा मिल जाएगा जिसमें सारी चीज़ें मैंने बिल्कुल बेसिक से हाई लेवल तक करा रखी हैं। डिटेल्ड geometry का कोर्स जो चाहे चालीस घंटे का है, एक क्रैश कोर्स भी मैंने geometry का वहाँ पर डाला है जो कि लगभग अट्ठारह घंटे के आसपास होगा, जिसमें सारी प्रॉपर्टीज और उस पर कुछ बेसिक क्वेश्चन भी मैंने करवा रखे हैं। बाकी डिटेल्ड कोर्स कर लेते हैं तो geometry में कहीं से कुछ भी आ जाए आप कर लोगे, ठीक है। बाकी कंप्लीट तैयारी के लिए आप RBE एप्लीकेशन डाउनलोड करें। सारे चैप्टर्स की सारी वीडियोज अपलोड हो चुकी हैं, कुछ चैप्टर्स के क्रैश कोर्सेज भी डाले हुए हैं, ठीक है। जो भी नए एग्जाम होते हैं उनके क्वेश्चंस भी हम अच्छे तरीके से सोल्व कर लेते हैं, ठीक है। हर आ, हर एक एस्पिरेंट को जो भी कोर्स ज्वाइन करता है उसे एक टेलीग्राम ग्रुप दिया जाता है जिसमें वो बाकी एस्पिरेंट से कनेक्ट कर सकता है, उनसे अपनी बातें शेयर कर सकता है। कोई क्वेश्चन में क्वेरी आ रही है तो वहाँ पे पूछ सकता है। मैं भी अवेलेबल रहता हूँ उन ग्रुप्स के अंदर।
और जो मैथ्स कोर्स है, ठीक है, एक साल का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं या छः महीने वाला, तीन महीने वाला सब्सक्रिप्शन हो सकता है फ्यूचर में रोल आउट हो जाए तो ये शायद अवेलेबल नहीं होगा, लेकिन हाँ एक साल या छः महीने वाला आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Prices in future can vary. साथ ही साथ आपके साथ जो लेटेस्ट एग्जाम्स की जितनी भी पीडीएफ होती हैं, CGL 2018 से लेकर 2021 तक की सारी पीडीएफ चैप्टर वाइज मैंने डाली हुई हैं, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए कि आपने कोई चीज़ सीखी उसकी प्रैक्टिस भी आप कर पाओ, जो भी क्लास में हम पढ़ते हैं उसकी पीडीएफ विद एनोटेशन भी प्रोवाइड करते हैं, तो वहाँ से आप सीख सकते हैं, ठीक है। और ये जो 199 वाला कोर्स है ये बिल्कुल फ्री रहता है इस कोर्स के साथ, मैथ्स के साथ। उसके साथ साथ मेरे साथ साथ और भी टीचर्स हैं जो आपको एप्लीकेशन पे मिलेंगे, जो जीके कंप्लीट पढ़ाएंगे, ठीक है। हमारे पास सचिन सर हैं इकोनॉमिक्स के लिए, जनरल साइंस के लिए राधिका मैम है, बाकी history, geography and polity Shubham sir कराएंगे। और यहाँ पे कंप्लीट कोर्स आप जनरल साइंस का भी आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, वहाँ से आप तैयारी कर सकते हैं अपनी पूरी की पूरी। मिनिमम प्राइस रखे हुए हैं हर चीज़ के। टेलीग्राम चैनल पे सारी पी डी एफ्स होती हैं। रीजनिंग का कोर्स भी आपको RBE एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, that is for two ninety nine only. उसके बाद इंग्लिश का कोर्स भी अवेलेबल है, वो स्लाइड यहाँ पे रह गई। इंग्लिश का course is five ninety nine only for one year. And अगर आप कंबाइंड कोर्स लेना चाहते हैं, पूरी तैयारी SSC Exams की करना चाहते हैं, एक ही जगह से सारी वीडियो जो आपको पहले से मिल जाए कि आप वहाँ से देख लें, कई सारी पीडीएफ एक जगह मिल जाए आपको, कहीं भटकना ना पड़े, तो RBE एप्लीकेशन में आपको combined course that is for one triple nine, you can join this and learn, ठीक है। सिर्फ ये कोर्स नहीं है, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें जो बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए वो कराई जाती हैं, इरेलीवेंट चीज़ें नहीं कराई जाती। टारगेट आपका सिलेक्शन है, डेडिकेटेड टेलीग्राम ग्रुप्स मिलते हैं जहाँ पे मेंटर्स खुद अवेलेबल हैं जो आपकी क्वेरी को सोल्व करते हैं, ठीक है। आपको कोई दिक्कत आई, कोई भी कहीं भी आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि टीचर खुद पर्सनल लेवल पे इतने कम प्राइसेस में टीचर्स आपकी क्वेरी को सोल्व कर रहे होंगे या टीचर्स ग्रुप्स में अवेलेबल होंगे, लेकिन यहाँ पे टीचर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, ठीक है। वो कोशिश करते हैं कि आपकी कोई भी क्वेरी ना बचे, तो टेलीग्राम पे आप क्वेरी डालते हैं तो वो उनका सोल्यूशन, ठीक है। और हर क्लास की वीडियोज पीडीएफ मिल जाएगी आपको। सिर्फ ये एप्लीकेशन पे ही नहीं है, आप W W W dot R B E learning dot com पर जाके ये सारी की सारी वीडियोज कोर्सेज की वहाँ पे भी देख सकते हैं वेबसाइट के थ्रू, जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना आए। कुछ लोगों को मोबाइल में पढ़ने में दिक्कत, छोटी स्क्रीन होती है, ठीक है, लैपटॉप पे लगा लिया तो आराम से देख लोगे, या स्मार्ट टीवी है तो स्मार्ट टीवी पे लगा ली वीडियो जो स्मार्ट टीवी पे देख रहे हो, ठीक है। तो बड़ी स्क्रीन पे देखने का अलग आनंद होता है, तो अच्छा महसूस होता है, तो वो काम भी आप कर सकते हैं, वो एक्सेस भी हमने दे रखा है। तो डेट्स इट गाइज, आप लोगों से हेल्प लेता हूँ, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, बहुत कुछ सीखा होगा आपने। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day and जय हिंद।